फिर Degree of Unsaturation पर बात होगी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज हो जाती है जब हम आइसोमेरिज्म आगे पढ़ते हैं उसके लिए। अनुभूति यहां पर हुई हो, सर ये आनंद और अनुभूति कौन है? अरे नालायक, आनंद की अनुभूति का मतलब हुआ आपको अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। ना आप आनंद के चक्कर में पड़िए और ना ही आप अनुभूति के चक्कर में पड़िए। फंक्शनल ग्रुप का Nomenclature, ऐसा तरीका बताऊंगा, ऐसा ब्रह्मास्त्र जिससे सब कुछ निपट जाएगा, तकलीफ दुख समस्या नहीं होने वाली है, इतना दावा कर रहा हूं। बहुत ही सिंपली इसको समझाऊंगा। देखो Degree of Hydrogen बड़ा आसान है, एक कोई हाइड्रोजन किस कार्बन से लगा है उस पर डिपेंड करता है। अगर कोई हाइड्रोजन वन डिग्री कार्बन से लगा तो वो हाइड्रोजन भी वन डिग्री हाइड्रोजन बोला जाएगा। हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to this amazing platform physics wallah, जहां पे हम स्वागत कर रहे हैं आपका Arjuna NEET के इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको organic chemistry का पहला lecture that is IUPAC nomenclature कराने वाला हूं, वो भी वन शॉट में, एक बार में ही ये पूरी वीडियो देख लेंगे तो आपके सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बनने लग जाएंगे, कोई दुख तकलीफ समस्या नहीं आने वाली है। ठीक है, मैं इस चैप्टर को कुछ इस तरीके से पढ़ाता हूं कि आपको रूल्स रटने की जरूरत ना पड़े। जहां रिक्वायर्ड है सिर्फ वो कुछ पॉइंट्स ही होंगे जहां आपको कुछ चीजें याद करनी पड़ेंगी, लेकिन हाँ मैक्सिमम चीजें समझ करके इसमें किया जा सकता है, जैसा कि आपने पढ़ करके देखा भी हो अगर आज तक कभी इससे आपकी मुलाकात और बातचीत हुई हो। चलिए जी, आज देखते हैं हमारा जो टारगेट है that is catenation के बारे में जानेंगे, कैटेनेशन प्रॉपर्टी क्या होती है। इसके बाद हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन के बारे में बात करेंगे, फिर स्ट्रक्चरल फॉर्मूले पे बात होगी, फिर Degree of Unsaturation पर बात होगी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज हो जाती है जब हम आइसोमेरिज्म आगे पढ़ते हैं उसके लिए। ठीक है जी, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा और है बहुत आसान, है ना, बहुत ही आसान है जी। आइए अगला देख लेते हैं IUPAC rule for different functional group, यही मेन यहां से क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, चलिए, तो इसका मतलब ये चार्ट में मैंने जो डिवाइड किया है ये समझिएगा कि पूरा का पूरा चैप्टर आपका यहाँ पे ढंग से पढ़ाया जाएगा, इत्मीनान से पढ़ाया जाएगा, बुद्धि खोपड़ी ज्ञान चक्षु अपना खोल करके रखेंगे, आराम से एक्सेप्टेंस होगा आपकी खोपड़ी के लिए। ठीक है, आइए बातचीत और चर्चा का विषय बनाते हैं पहले IUPAC को। IUPAC क्या कहता है भाई? ये चमक क्या रहा है भाई हमारे टी शर्ट पे? अच्छा, कुछ ज्यादा ही प्रेस कर दिया, कोई बात नहीं। आइए देखते हैं क्या लिखा है IUPAC। IUPAC क्या होता है भैया? ये होता है क्या, देख लीजिए सर, इंडियन होता होगा। नहीं भैया, international union of pure and applied chemistry. ठीक है, तो यहां पर जो अप्लाइड केमिस्ट्री है और जो प्योर केमिस्ट्री है, थ्योरेटिकल एंड अप्लाइड, इन दोनों केमिस्ट्री के रूल्स बनाने के लिए एक बॉडी ऑर्गेनाइज मतलब बनाई गई है, that is IUPAC.
जो कि केमिस्ट्री में रूल्स डिसाइड करती है कि किसका नाम क्या होगा या कंपाउंड्स के जो बिहेवियर पैटर्न्स आते हैं उनके बारे में भी डिक्टेट करते हैं ये लोग, ठीक है। तो कुल मिला के आप ऐसे समझ लीजिए बहुत सारे Organic के कंपाउंड्स हैं। अगर बहुत सारे Organic के कंपाउंड्स हैं तो कहीं एक कंपाउंड का नाम दूसरे से ना मैच करे, इसलिए इस बॉडी ने, IUPAC ने, संस्था ने कुछ रूल्स बताए हैं जिनसे आप दुनिया के किसी भी कंपाउंड को लेकर के आए, उन दो में से किसी का एक नाम नहीं होने वाला, अलग-अलग नाम आएगा, ठीक है जी। तो अच्छी बात है ना यार, कम से कम ये तो समझो इंडिया में अगर आप मीथेन कहते हैं, यूएसए में भी वैसी चीज को मीथेन कहते हैं, आप लंदन चले जाइए वहां भी उसको मीथेन कहते हैं, तो मीथेन मीथेन ही रहेगा हर जगह। ये कैसे संभव हो पाया? जब आपके सामने IUPAC प्रस्तुत हो पाया, ठीक है जी। आइए मीथेन पर चर्चा हो रही है तो क्या आप बता सकते हैं कि मीथेन का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा? सर मुझे तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ही नहीं पता है। सुनिएगा भैया, ऐसे करके कुछ लिखते थे टेंथ लेवल पे हमने सी एच फोर नामक एक भीषण ऐसा समझिए प्रजाति देखी हुई थी, है ना। अरे नॉर्मल है भैया, बहुत आसान बात है। सी एच फोर, ठीक है जी। सी एच फोर क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। किसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है? मीथेन का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। अब प्रश्न ये, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताता क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये बताता है कि मीथेन जो कि एक गैस है, उस गैस में कौन कौन से एटम्स प्रेजेंट हैं और किस रेशियो में प्रेजेंट हैं। जैसे कि देखिए क्या लिखा है, actual number of atoms of each element present in one molecule. तो मीथेन गैस के एक मॉलिक्यूल में एक कार्बन प्रेजेंट है, चार हाइड्रोजन प्रेजेंट है। ये बात आपको तब पता चलेगी जब आपको मीथेन का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पता हो। तो यहां पे कृपया इसको रटने वटने की कोशिश मत करिएगा, ओपन खोपड़ी लेकर के बैठिए, नोट डाउन करना है तो नोट करिए, अदरवाइज भैया ध्यान से सुनते जाइए, काम आपका बनने वाला है। आइए प्रस्तुत करते हैं आपके सामने, that is catenation in carbon. Carbon के पास एक प्रॉपर्टी है, खुद को खुद से जोड़ने की इसके पास क्षमता है, उसी को कैटनेशन कहते हैं। नाइट्रोजन नाइट्रोजन के साथ थोड़ा कम जुड़ पाता है, लेकिन अगर मैं फॉस्फोरस फॉस्फोरस की बात करूं तो बहुत फॉस्फोरस एक साथ कनेक्ट हो सकते हैं, बहुत सारे सल्फर एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। सिमिलरली जो कार्बन होता है वो एक कार्बन दूसरे के कार्बन के साथ मिलकर के एक बहुत बड़ी चेन बना सकता है। टेंथ लेवल पर यह बातचीत आपने देखी होगी। तो कैटनेशन का मतलब क्या होता है? Self linking property of an element, खुद को खुद से जोड़ना। ऐसा लग रहा है जैसे मैं कुछ योग टाइप की चीज करवाने वाला हूं। खुद को खुद से जोड़ने की मत, आ, का मतलब क्या है? जैसे मान लीजिए एक कार्बन एटम है, ये कार्बन एटम खुद को चार कार्बन एटम से कनेक्ट करता है। कितनी?
चार कार्बन एटम से कनेक्ट करता है। सर चार कार्बन एटम से ही कनेक्ट क्यों करता है? क्योंकि कार्बन की जो वैलेंसी है वो चार होती है। सर ये वैलेंसी वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा मेरी खोपड़ी में जाता नहीं है, इसके बारे में आप बता सकते हैं क्या? अरे बालक, हमें पता है कि कार्बन का अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाए तो हम लिख देते हैं भैया टू फोर। क्या लिखते हैं? इस तरीके से टू फोर लिखते हैं। और अगर आपने अभी तक केमिकल बॉन्डिंग पढ़ ली है तो अब समझ में तुरंत आ गया होगा, लेकिन नहीं पढ़ी है तब भी मैं बता देता हूं। कार्बन का जो ये सेकंड सेल है, कार्बन अपने उस सेकंड सेल के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन करना चाहता है। अब आठ इलेक्ट्रॉन अगर करना है तो चार उसके पास खुद है। देखो पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे सेल में चार इलेक्ट्रॉन। अगर चार है, चार को उसको आठ करना तो उसको क्या चाहिए? चार और इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो उसके लिए चार हाइड्रोजन से गठबंधन करता है और चारों हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन कार्बन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ मिलकर के चार कोवैलेंट बॉन्ड बनाते हैं। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर मैं किसकी बात कर रहा हूं, सी एच फोर के, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा मैंने सी एच फोर पहले नहीं बनाया, वो बना देता हूं। जैसे ये सी एच फोर है, सी एच फोर में मैंने क्या बताया कि जो कार्बन है, ध्यान दीजिएगा भैया जी, ये जो कार्बन है उसके वैलेंस सेल में चार इलेक्ट्रॉन मौजूद है। हाइड्रोजन आता है इनके साथ रिश्तेदारी करने, तो हाइड्रोजन भी क्या करता है, एक एक इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करता है, और इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से इस तरीके से चार कोवैलेंट बॉन्ड नजर आएंगे इन सी एच फोर, ठीक है। तो आपको शायद बात समझ में आ गई होगी, हाँ कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, निश्चित रूप से चार बॉन्ड, कार्बन जो है चार ही बॉन्ड बनाता है। क्लियर है बात? अब बात करते हैं भैया ये क्या बात चल रही थी कि एक कार्बन चार कार्बन से कनेक्टेड है, तो ये कार्बन भी तो चार कार्बन से कनेक्टेड हो सकता है, ये कार्बन चार कार्बन से कनेक्टेड हो सकता है, इसमें कोई संदेह है ही नहीं। बोलो बालक, कोई संदेह तो नहीं है? हर कार्बन यहां चार कार्बन से कनेक्टेड है, इसका मतलब क्या हो रहा है, एक कार्बन चार कार्बन से कनेक्टेड है, अपने से अपने आप को जोड़ रहा है। सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी देखने को मिल रही है यहां पर एलिमेंट कार्बन का, इसलिए हम कहते हैं कि कार्बन जो है कैटनेशन प्रॉपर्टी शो करता है। तो कैटनेशन प्रॉपर्टी का सिंपल सा मतलब क्या हो गया, सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी। क्या हमेशा सर वो ऐसे कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड ही बनेगा? नहीं, उसके बारे में विस्तार से चर्चा कर लेते हैं, थोड़ी सी बॉन्डिंग पर चर्चा होगी। बॉन्डिंग हम दो तरीके से देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। एक है भैया सिग्मा बॉन्ड, कार्बन कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड मौजूद हो सकता है या तो पाई बॉन्ड मौजूद हो सकता है, ठीक है। सिग्मा बॉन्ड का मतलब क्या होता है, जो कार्बन कार्बन के बीच में जो सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है दैट इज सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। और उस सिग्मा बॉन्ड की बाद जो प्रेजेंट है बाकी को हम पाई बॉन्ड कहते हैं। तो इसको लिखते हैं other than sigma bond, other than sigma bond को हम पाई बॉन्ड कहते हैं। सुनते जाइएगा, जिन्होंने केमिकल बॉन्डिंग नहीं पढ़ी उनको भी समझ में आएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना। आइए देखते हैं क्या बोला है मैंने। बॉन्डिंग दो तरीके से देखने को मिलती है। जैसे मान लीजिए कि यहां पर अगर मैं चर्चा का विषय बनाऊं कि भैया कार्बन है, कार्बन के साथ एक बॉन्ड के थ्रू जुड़ा हुआ है, एक बॉन्ड के थ्रू जुड़ा है मतलब इन दोनों के बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है, एक बॉन्ड है। तो इस एक बॉन्ड को हम क्या घोषित करेंगे, हम ये कहेंगे कि जो ये आपको एक बॉन्ड दिख रहा है दैट इज सिग्मा बॉन्ड। क्या है भैया, ये कार्बन कार्बन के बीच में क्या प्रेजेंट है, सिग्मा बॉन्ड। अब अगला सुनिएगा भैया, अगली बातचीत करते हैं। कार्बन और कार्बन के बीच में अगर दो बॉन्ड मौजूद है, कार्बन और कार्बन के बीच में अगर तीन बॉन्ड मौजूद है तो कृपया ध्यान दें, कार्बन और कार्बन में अगर दो बॉन्ड है तो उसमें से कोई सा भी एक आप कहेंगे कि एक होता है सिग्मा बॉन्ड, ध्यान देंगे कृपया, एक बॉन्ड है सिग्मा बॉन्ड, और सिग्मा बॉन्ड के अलावा अदर देन सिग्मा जो भी होगा उसको हम पाई बॉन्ड घोषित करेंगे। इसको क्या कहेंगे, इसको हम पाई बॉन्ड घोषित कर देंगे। सिमिलरली अगर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, तीन बॉन्ड है, तो उसमें से कोई सा भी एक ले लो, कोई जरूरी नहीं है कि कौन सा ऊपर का नीचे का बीच का, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इनमें से कोई एक जो होगा वो सिग्मा बॉन्ड होगा, बाकी के जो दो होंगे वो दोनों को आप पाई बॉन्ड की कैटेगरी में रखेंगे। मैंने क्या बोला है, कार्बन कार्बन के बीच में एक बॉन्ड सिग्मा, उसके अलावा जितने हैं उनको हम कहते हैं पाई बॉन्ड, तो यहां पर दो पाई बॉन्ड होंगे। अभी तक आपने क्या सीखा, अभी तक आपने सीखा कि कार्बन एक कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड बना सकता है, कुछ इस तरीके से बना सकता है, या कार्बन जो है दूसरे कार्बन के साथ डबल बॉन्ड के थ्रू जुड़ सकता है, और उस डबल बॉन्ड, डबल मतलब दो ना, दो बॉन्ड में क्या होगा, एक सिग्मा तो एक पाई, ट्रिपल बॉन्ड मतलब तीन बॉन्ड, तो कार्बन कार्बन के बीच में अगर तीन बॉन्ड है तो उसमें से एक सिग्मा और भैया जी मेरे दो पाई बॉन्ड होगा। आई होप आपको यहां तक में कोई समस्या कोई परेशानी नहीं हुई होगी। अब इसी आधार पर अगली बातचीत और चर्चा का विषय बनने वाला है that is hybridisation of carbon. देखिए कुछ बालक केमिकल बॉन्डिंग नहीं पढ़ के आए हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, सिंपली हम समझने की कोशिश करेंगे। जिन्होंने पढ़ा होगा उनको तो हलवा लगने वाला है, तो उनके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। आइए देखते हैं हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन कैसे निकालना है। ऐसा समझो कि कार्बन की स्टेट्स होती हैं, स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन बोला जाता है। तो कैसे निकालते हैं सुनिएगा, आपको एक तरफ लिखना है number of sigma bonds, number of sigma bonds, और दूसरे तरफ लिखना है state of hybridisation, state of hybridisation, short form use किया है, क्या है, स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन। कृपया ध्यान से सुने, अगर एक कार्बन चार सिग्मा बॉन्ड रखता है, अगर एक कार्बन चार सिग्मा बॉन्ड के थ्रू अलग अलग या सेम एलिमेंट से जुड़ा हुआ है, तो हम कहते हैं वहां पर स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन sp3 आता है। लिखने का तरीका क्या है, एक s और p के तीन लिखते हैं, sp3, ठीक है जी। S और P क्या है, ये ऑर्बिटल्स होते हैं, s orbital and p orbital बोला जाता है, ठीक है। तो ध्यान देंगे केवल इतनी सी बात कि भैया कार्बन जो होता है उस कार्बन के पास अगर चार सिग्मा बॉन्ड लगे हुए हैं स्ट्रक्चर के अंदर, तो तुरंत बोलिए वहां पर हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, sp3।
थ्री, चार बनाने तो एक एस, पी के कितने तीन, जोड़ दो कितने चार। अरे बोल रहे बालक, बात ठीक कह रहा हूं क्या? नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड अगर मैं तीन कर दूं, सर मुझे समझ में आ गया, आप कहेंगे एक एस ले लो, पी के जो है दो ले लो, ताकि टोटल जोड़ के तीन हो जाए, एक एस पी के दो। अगर मैं कहूं स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन हमें निकालना है जहां पे कार्बन जो है सिर्फ दो सिग्मा बॉन्ड बनाता है, तो वहां पर एसपी हाइब्रिडाइजेशन होगा। निस्संदेह ये बात सच साबित हो रही होगी और आपकी खोपड़ियों को कोई दिक्कत नहीं होगी, ऐसा मैं मान लूं। सर ऐसा मत माना करिए, आपको पता नहीं है हम बुद्धू बालक हैं। यहां पर आइए, यहां पर आपको और अच्छे तरीके से समझाएंगे। अगर मैं बात करूं सी एच फोर में, सी एच फोर में एक कार्बन चार हाइड्रोजन के साथ इस तरीके की रिश्तेदारी करता है, तो बताइए ये जो कार्बन है, इस कार्बन जिसको मैं स्टार मार्क कर रहा हूं, इस पर क्या स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन आएगा? कृपया ध्यान से सुने, क्या स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन आएगा? बताइए बताइए, तब तक सोचिए भैया। हे बालक कृपया इन पर ध्यान दें। ये जो कार्बन है, मैं कहता हूं इस वाले कार्बन पर क्या स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन आएगा, यहां पर निकाल करके बता दीजिए। सिमिलरली मेरा अगला प्रश्न ये है, carbon triple bond carbon hydrogen, मुझे बताइए इस कार्बन पर क्या स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन आएगा। तो जहां पे मैंने स्टार मार्क किया है वहां पर स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन बताना है। कैसे बताएंगे? अरे भैया एक कार्बन एक दो तीन चार, चार सिग्मा बॉन्ड बना रहा है। हे बालक, अगर यहां पर चार सिग्मा बॉन्ड है, कितने हैं जी? चार, जानते हैं क्या होता है? फोर सिग्मा बॉन्ड। तो फोर सिग्मा बॉन्ड कहीं नजर आएगा तो उस कार्बन पर स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन sp3 आएगा। और आपको अभी सिर्फ इतना ही जानना है, बाकी केमिकल बॉन्डिंग के चैप्टर में आपने सीखना होता है। तो sp3 hybridisation यहां आएगा। इस कार्बन की अगर मैं बात करूं तो इस कार्बन में देखो एक सिग्मा, दो सिग्मा, और इन दोनों में से कोई एक सिग्मा होगा, इन दोनों में से कोई एक सिग्मा, तो एक दो और ये रहा तीन। तो एक कार्बन इन तीन सिग्मा बॉन्ड के थ्रू साइड एटम अपने अड़ोसी पड़ोसी लोगों से जुड़ा हुआ है। मींस that यहां कार्बन पर तीन सिग्मा बॉन्ड हैं, थ्री सिग्मा बॉन्ड्स, भैया यहां बॉन्ड्स लिखना है ना। फिर यहां पर अगर तीन सिग्मा बॉन्ड यहां है तो तीन सिग्मा बॉन्ड, नकल मारिए, यहां पर क्या लिखा है, sp2 hybridisation है। अरे बोल बालक क्या होगा, sp2 hybridisation है। अगर मैं प्रश्न उठाऊं इस कार्बन पर तो कहेंगे कार्बन हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड है, मतलब सिंगल, सिंगल बॉन्ड मतलब, अरे बोल दे भैया सिग्मा, ये सिग्मा है और इन तीनों में से कोई सा भी एक सिग्मा होगा। मान लो मैं इसको सिग्मा मानता हूं, इसको सिग्मा मानता हूं, तो ये जो स्टार मार्क्ड है वहां पर आपको दो सिग्मा बॉन्ड नजर आएंगे। जो ये आपके दो सिग्मा बॉन्ड हैं, कृपया ध्यान दें हे मनुष्य, हे मनुष्य कृपया ध्यान दें, यहां पर क्या बोलना है कि स्टार मार्क पर दो सिग्मा बॉन्ड है, और भैया जी अगर दो सिग्मा बॉन्ड है, हम नकलची स्वभाव के शख्सियत हैं, तो हम यहां पर sp Hybridisation बताने में संकोच नहीं करेंगे। तो इस स्टार मार्क पर sp है, इस स्टार मार्क पर sp2 है, इस स्टार मार्क पर sp3 है। अरे भैया कॉमन सेंस लगाओ खोपड़ी नंदन लोग, सिर्फ एक, एक लाइन बोलो, जहां कार्बन ट्रिपल बॉन्ड के थ्रू जुड़ा होगा, जहां कार्बन तीन बॉन्ड के थ्रू किसी से जुड़ा होगा वहां sp Hybridisation होगा। जहां कार्बन डबल बॉन्ड के थ्रू जुड़ा होगा उस कार्बन पर sp2 Hybridisation होगा, और जिस कार्बन पर ना डबल ना ट्रिपल सिर्फ सिंगल सिंगल, जैसी आपकी जिंदगी है फिलहाल, है ना, सिंगल सिंगल, वो कैसी होगी, आपको कहा जाएगा कि आप भी इस समय कैसे हैं, sp3 hybridised हैं। अरे बोल भाई बालक, इतनी बात ठीक है? हाँ, बालिका के लिए भी है, ऐसा नहीं है कि उनको नाराज करना मेरा उद्देश्य है यहाँ पे, है ना। आइए देखते हैं, समझते हैं आगे। क्या आपके दिमाग में इतनी बातें बस गई? अगर बस गई तो चलिए चेक करते हैं, ऐसे थोड़ी पता चलेगा तुम्हारे बास की बात हुई कि नहीं, तुम्हें ये चीजें समझ में आई कि नहीं, वो बात तो परीक्षाओं से पता चलता है। परीक्षा लेते हैं, आपकी परीक्षा ये है कि find the hybridisation of star marked carbon. देख लीजिएगा इनको ध्यान से, ध्यान से देखिए इस शख्सियत को, और ये बताइए कि जहां स्टार मार्क्ड कार्बन है वहां पर हाइब्रिडाइजेशन का आएगा। अरे बोल रहे भैया का आएगा, हम का बोलेंगे, हिना देखेंगे स्टार मार्क्ड है, अरे कार्बन ने डबल बॉन्ड बनाया, किसी के साथ बनाया अपने को फर्क नहीं पड़ता। अगर डबल बॉन्ड बनाया, आंख मूंद के बोलूं क्या sp2? Sir ऐसे मत बोला करो, कंफ्यूजन हो जाएगा, वो सिग्मा बॉन्ड वाला पढ़ा वो ज्यादा मजा आता है। आ जाओ कोई बात नहीं। इधर देखो, ये जो कार्बन है एक बॉन्ड यहां बना रहा है, एक बॉन्ड यहां, मतलब दो बॉन्ड, और इन दोनों में से एक कोई सिग्मा होगा, तो इसका मतलब इस स्टार मार्क पे तीन सिग्मा बॉन्ड नजर आ रहे हैं, और तीन सिग्मा बॉन्ड का मतलब ही होता है कि वहां पर sp2 Hybridisation होता है। अच्छा ये बात खत्म हो गई। यहां पर आइए, यहां जो स्टार मार्क्ड है थोड़ा सा छुपा के लिखा गया है, इसको थोड़ा खोल के लिखना पड़ेगा, ऐसे समझ में नहीं आएगा, इसको ओपन करके लिखना पड़ेगा। कैसे लिखेंगे, इसको मैं यहां दोबारा लिखूंगा। जहां पूछा जाए उनके सारे बॉन्ड्स को ओपन करिए। देखिए सी एच डबल बॉन्ड, यहां कार्बन है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन रहा होगा, और ये जो कार्बन है कृपया ध्यान दें, यहां हाइड्रोजन और यहां हाइड्रोजन। आगे मैं इसको और विस्तार से चर्चा करूंगा जस्ट इसी के बाद वाली पीपीटी पे, ठीक है। आइए देखते हैं, ये जो स्टार मार्क्ड है ये वाला, यहां के बारे में बताइए सर, यहां के बारे में बताइए। अरे भैया यहां एक सिग्मा है, दो कार्बन के बीच में एक सिग्मा, सर हाइड्रोजन है, अरे ऐसा लिखा जाता है। चलो इसको ओपन करके लिखूं, ओपन करके लिखूं क्या, देखो कैसे लिखना है, यहां कार्बन है और यहां हाइड्रोजन है, ऐसे होता है, ठीक है जी। तो कार्बन कार्बन के बीच में एक सिग्मा, हाँ सर ये सिग्मा एक नजर आया, गिनिए, दूसरा ये, तीसरा ये, तीन सिग्मा बॉन्ड इस कार्बन के पल्लू में बांध दिया गया। और अगर भैया तीन सिग्मा बॉन्ड है तो सर अब हम बुद्धू नहीं रहे, हम देख लेते हैं, हम नकलची स्वभाव के शख्सियत हैं, हम पता कर लेते हैं कि sp2 hybridisation इस स्टार मार्क्ड कार्बन पर आएगा। निस्संदेह आपकी बात सच साबित होती है। आइए अगला देखते हैं। अगला है कि इस स्टार मार्क्ड कार्बन पे बातचीत करनी है, तो भैया थोड़ा ध्यान से देखो कि समझ में आएगा। ये जो कार्बन है ये देखिए, एक सिग्मा बॉन्ड यहां है, एक सिग्मा बॉन्ड यहां है। अरे दो में से एक सिग्मा एक पाई होगा, अपने को गिनना क्या सिग्मा, हमें पता चला यहां पर टू सिग्मा बॉन्ड्स आएंगे। और अगर यहां दो सिग्मा बॉन्ड्स हैं तो गारंटी दे सकते हो कि एसपी हाइब्रिडाइजेशन आएगा। यस जनाब, यहां पर एसपी हाइब्रिडाइजेशन देखने को मिलेगा। I hope आपको आनंद आया हो। देखो अब कई लोग सोचेंगे कि सर यहां तो आप कह रहे थे जब तक ट्रिपल बॉन्ड नहीं आएगा तब तक एसपी मत कहना, इसीलिए तो ये पढ़ाया है कि नंबर ऑफ सिग्मा देखिए जवाब मारिए, ठीक है। तो यहां पर कार्बन पर दो सिग्मा, इसलिए हम इसको एसपी हाइब्रिडाइज्ड कार्बन कहते हैं। आइए आपके सामने प्रस्तुत करते हैं एक सवाल जो कि पूछा गया था आपके ही neet एग्जामिनेशन में 2009 में। चलिए बताइए, चलिए बताइए क्या लिखा है। The state of hybridization of C2, C3, C5, C6 of the hydrocarbon in this. देखिएगा क्या लिखा है, वन से लेकर के हमें कहां निकालना है, टू पर। टू का मतलब भैया ये, टू का मतलब भैया ये सीधा सीधा दिख रहा है, ये कार्बन ट्रिपल बॉन्ड बनाते हुए दिख रहा है। अगर कार्बन पर ट्रिपल बॉन्ड है तो इसमें से इधर एक सिग्मा होगा, इधर एक सिग्मा होगा, इन तीनों में कोई एक सिग्मा होगा, इन तीनों में कोई एक सिग्मा होगा। इसका मतलब इस कार्बन पर दो सिग्मा है। कई लोग तो डायरेक्ट बता गए होंगे कि कार्बन ने ट्रिपल बॉन्ड बना दिया, इसका मतलब एसपी हाइब्रिडाइजेशन टू पर आना तय है सर, संदेह तो है ही नहीं। अगर बात हम सी थ्री पर करें तो सी थ्री को देखिए भैया, सी थ्री को देखिए ध्यान से क्या लिखा है। कहीं पर आपको डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड दिख रहा है? नहीं सर, कोई भी डबल ट्रिपल नहीं है, मींस that यहां पर sp3 hybridisation आएगा। निश्चित रूप से यहां पर चार क्या आ रहा होगा, सिग्मा आ रहा होगा। बना के बताऊं क्या, इस वाले थ्री को यहां बना के बताऊं क्या? देखो कार्बन है जी, हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन को क्या करिए, एक बॉन्ड नीचे बना दीजिए। फिर आगे क्या करिए, सी एस थ्री ऐसे बनाते हैं, ठीक है। फिर आगे क्या है भैया, देखो एक कार्बन, फिर यहां पे पीछे की तरफ एक कार्बन, ठीक है। बाकी को मैंने भी मैं, मैं नहीं बना रहा हूं, मेरे को तो भैया अपने इस थ्री वाले से मतलब है। ये थ्री है, ये स्टार मार्क्ड हो का जो वही थ्री है। अब बताइए क्या इन्होंने चार सिग्मा बॉन्ड बनाए? हाँ बनाए हैं, इसलिए sp3 hybridisation आएगा। अगला क्या है, सी फाइव। सी फाइव देख के बताइए, डायरेक्ट जवाब दीजिए, डायरेक्ट। अरे सी फाइव को आपको दिख रहा है कार्बन ने एक डबल बॉन्ड, अगर कार्बन ने एक डबल बॉन्ड बनाया है, दो डबल बॉन्ड एक साथ बना दे तो sp, लेकिन एक बनाता है जब, तो हम डायरेक्टली कहते हैं sp2 hybridisation आएगा। नंबर ऑफ सिग्मा पाई गिनना चाहेंगे तब भी आपको गिनवा दूंगा, ऐसा नहीं है। ये देखिए थ्री वाला था, आइए फाइव वाले को गिनते हैं, फाइव वाले को गिनते हैं। फाइव वाले में क्या है, एक लाइन फिर सी, एक लाइन यहां पर एच, इस तरीके से C H, double bond carbon, यहां पे है हाइड्रोजन, और यहां पे देखिए एक लाइन इधर, एक लाइन इधर, ठीक है जी। यहां जो स्टार मार्क्ड है वो ये वाला है, ये कार्बन नंबर फाइव है जहां मैंने स्टार मार्क किया है। आप चेक कर लीजिए सिग्मा कितने, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीसरा सिग्मा, तीन सिग्मा अगर यहां पर है तो भैया जी sp2 ही तो आएगा ना जी। हाँ सर ये बात पता चल गई। अगला क्या है, C6। देखिए कार्बन पर आपको सिंपल भाषा में बोला गया कि चार हमारे पास सिग्मा है, देखिए एक दो तीन चार, तो C6 आपको जो ये सिक्स नजर आ रहा है, this six is, this six is क्या बोलें जी, ये हिया लिख देते हैं sp2 hybridisation है ना, अरे नहीं भैया sp3। आइए देखते हैं तो क्या बना, sp, sp3, sp2, sp3, कहीं लिखा है ये सब, sp, sp3, हम्म, sp, sp3 तो कहीं लिखा ही नहीं है। कछु गलत छपा है जी, कछु गलत छप गया है, ऑप्शन में गलत छाप दिया जी। अब होता क्या है ना, हमने दिया था टाइप करने को, और रात में जिस भाई साहब ने ये कार्यक्रम किया है, अब पता नहीं पौआ पी के सोए थे, इसीलिए इनको बताया था कि सही से सही से रहा करो। मजाक कर रहा हूँ, ऐसा कुछ हुआ नहीं होगा, लेकिन गलती हो जाती है। तो ये देखिए मैं एक ऑप्शन इसमें से क्रिएट कर देता हूँ, तो टू वाले का हो जाएगा एसपी, थ्री वाले का sp3 कर लेते हैं, ये sp3 वाला ऑप्शन हो जाएगा sp3, अगला sp2 और इसके बाद फिर से sp3, मींस दैट आपका सही जवाब बी ऑप्शन होने वाला है। मतलब कि यहां पर बी जवाब सही होने वाला। देख लो क्या लिखा है, sp, sp, sp3, sp2 और sp3, मतलब ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला बातचीत है हमारी saturated hydrocarbon and unsaturated hydrocarbon, tenth का पार्ट है। आइए एक बार इसको विजिट करते हैं, बस खाली विजिट करना, ज्यादा कुछ है नहीं। हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन का मतलब होता है जहां पर है हाइड्रोजन, ध्यान देना भैया, जहां पर है हाइड्रोजन एंड कार्बन उसको कहते हैं हाइड्रोकार्बन। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे CH4, क्या CH4। Saturated का मतलब है भैया जी ऐसे समझ लो कि वहां पर सिर्फ सिंगल बॉन्ड के लिए सिग्मा बॉन्ड जितने भी हैं कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड दिखेंगे, मतलब वहां पे कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड इस तरीके से दिखेगा।
सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट होंगे और वहां पर कार्बन कार्बन के बीच में सिर्फ एक बॉन्ड नजर आना चाहिए, एक से ज्यादा नहीं नजर आना चाहिए सैचुरेटेड के केस में। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं सी एच फोर लूं तो वो सी एच फोर सैचुरेटेड के अंदर आएगा, वो तो आप जानते हैं। मैं एक दूसरा ले लेता हूं, दैट इज, देखना भैया ध्यान से, दैट इज कार्बन की वैलेंसी भरनी थी, एक बॉन्ड बनाया, तीन हाइड्रोजन लगा दिए, एक बॉन्ड बनाया, तीन बना दिए। तो इसको बनाना बड़ा आसान होता है। कई लोग सोचते हैं अरे ये कैसे याद करूंगा मैं, अरे नहीं याद करना है बालक। यहाँ पे क्या है, कार्बन कार्बन के बीच में एक सिंगल बॉन्ड है। अरे जब ये अकेला इकलौता दिख जाए इसका नाम सिग्मा रख देना। और सिग्मा इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि तुम नालायक जब तक अकेले हो तब तक माँ ही तुम्हें संभाल रही है। इसके बाद जब तुम दुकेले होते हो, इसके बाद उसी माँ को अगर छोड़ते हो नालायक तुम कहलाओगे, ध्यान रखना, है ना। और मुझे सबसे घटिया लोग पूरी सृष्टि में वही नजर आते हैं जो जब बड़े हो जाते हैं, कमाने धमाने लगते हैं तो माँ बाप को छोड़ देते हैं। ये सच्चाई है। ऐसा मत सोचो कि मैं कहीं दुनिया के बाहर की बात बता रहा हूँ, इसी दुनिया की बातचीत है। आप थोड़ा जहाँ रहते हैं उसमें निगाह घुमाइएगा, आपको सच पता चल जाएगा। ठीक है जी। ऐसा कर्म कभी मत करिएगा, आपके पढ़ लिख करके कोई फायदा नहीं होगा। शिक्षा वही जो आचरण में उतरे। अक्सर मेरे पापा ये कहते थे, शिक्षा वही जो आचरण में उतरे। अगर आप सीख रहे हैं, शिक्षा ले रहे हैं, तो कृपया उसको आचरण में धारण करिए। ऐसा नहीं है कि जुबान पर आपकी अच्छी अच्छी बातें हैं और आपके जो कर्म हैं वो महाघटिया और पापी टाइप के हैं, ऐसे नहीं होने चाहिए। आगे बातचीत करते हैं। अभी फिलहाल केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूं तो उस पर बातचीत कर लेंगे, कभी इस पर भी बातचीत होगी आपसे, देखा जाएगा। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन का मतलब हाइड्रोजन एंड कार्बन रहेगा, वो बदलने वाला नहीं है। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का मतलब है कि भैया अब सिग्मा का खेल खाली नहीं है, साथ साथ यहां पर सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड भी नजर आएगा। सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड नजर आएगा। अगर बात करूं मैं सिग्मा बॉन्ड की, तो सिग्मा बॉन्ड में आप इस तरीके से बोल सकते हो, बल्कि इसे हटाओ, जानते तो हो ही भैया क्या, कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन भैया कार्बन कार्बन का ऐसे समझ लीजिए डबल बॉन्ड या कार्बन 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 का ट्रिपल बॉन्ड आएगा। ठीक है, कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड रह सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन पाई बॉन्ड का होना कंपलसरी कंडीशन है। अगर पाई बॉन्ड होगा तभी वो अनसैचुरेटेड कंपाउंड कहलाएगा। सिग्मा रहेगा ही नहीं रहेगा तब भी कोई बात नहीं, लेकिन सिग्मा के अलावा जो भैया हमने ये दूसरा वाला पढ़ा पाई बॉन्ड, उसका होना जरूरी है। मतलब कि आपके कंपाउंड में कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड या कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड का होना अति आवश्यक है, तभी वो अनसैचुरेटेड कहलाएगा। चलिए इनकी तरह ही एक एग्जांपल बनाते हैं, ऐसा ही छापेंगे पूरा का पूरा, देख लेते हैं। कार्बन कार्बन के बीच में हमने क्या करना भैया, दो हाइड्रोजन हटा दीजिए। दो हाइड्रोजन हटाने के बाद यहां बीच में एक और बॉन्ड आएगा, क्योंकि जब आप हाइड्रोजन हटाएंगे तभी तो कार्बन की वैलेंसीज खाली होंगी और तभी बीच में इस तरीके के बॉन्ड बन पाएंगे। शायद आपको समझ में नहीं आया हो तो अगली बातचीत इसी पर होने वाली है निस्संदेह, है ना। निस्संदेह अपने आप को क्या करिए, लगातार सिखाने में बिजी करिए, ठीक है जी। हाँ, यहाँ पे क्या बोलेंगे, कार्बन कार्बन के बीच में अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो इस तरीके से देखें कृपया, ये भी हो सकता है ना जी। हाँ, हमने क्या किया, ध्यान से सुनिएगा, कार्बन कार्बन के बीच में यहाँ डबल बॉन्ड देखा, हमने कहा ये कंपाउंड अनसैचुरेटेड है, और फिर हमने देखा यहाँ कार्बन और हाइड्रोजन ही है, तो इसका मतलब ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, क्योंकि कार्बन और हाइड्रोजन है। ये भी क्या है, हाइड्रोकार्बन है, लेकिन कैसा, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। आई होप आपको आनंद की अनुभूति यहां पर हुई हो। सर ये आनंद और अनुभूति कौन है? अरे नालायक, आनंद की अनुभूति का मतलब हुआ आपको अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। ना आप आनंद के चक्कर में पड़िए और ना ही आप अनुभूति के चक्कर में पड़िए। अभी सिर्फ अपने गोल, अपने मकसद, अपने टारगेट के लिए काम करिए। वैसे भी हे डियर डॉक्टर्स, आप जो जिंदगी चुनने जा रहे हैं वो जिंदगी पहले तो ये समझिए वो एग्जाम जो पास करना है एक तो वो कठिन है, फिर जब आप एमबीबीएस करते हैं तो पूरा एमबीबीएस आपको थ्रू आउट मेहनत करनी होती है। और क्यों ना करना पड़े भाई, और क्यों ना आप करें, क्योंकि आप अगर अपने आप को भगवान कहलवाना चाह रहे हो, इस सृष्टि पर पैदा हुए लोग आपकी तरफ हमेशा आशा लेकर देखते हैं, एक किरण देखते हैं आपके अंदर, एक ऊर्जा देखते हैं आपके अंदर कि आप उनके दुख जो है दुविधा परेशानी दूर कर सकते हैं, आप उनके लिए एक दूसरे भगवान बन सकते हैं। तो इसके लिए तपना तो पड़ेगा ना। वो बात जानते होंगे शायद आप। जब तक प्रभु श्री राम जो है अयोध्या में रहते थे तब तक वो सिर्फ राम कहलाते थे, और जब वो चौदह साल के वनवास के बाद लौटे तब उनको बोला गया मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम। एग्जाम्पल का मतलब ये है कि भैया तुम्हें बड़ा तभी माना जाएगा जब आप उस संघर्ष से गुजरेंगे। तो इसका मतलब कीमत उस संघर्ष की है जो अभी आप कर रहे हैं। समझ में बात आ गई? नींद प्रॉपर छह से साढ़े छह घंटे कम से कम सोया करिए। ज्ञान बांटने दो लोगों को कि पांच घंटे सोने से कार्यक्रम होगा। मैंने ऐसे भी बच्चे पढ़ाए हैं जो सात साढ़े सात घंटे रोज सोते थे, इसके बावजूद उनकी रैंक जो है थाउजेंड के अंदर neet में रही है, थाउजेंड के अंदर जो है आपके आईआईटी जेईई एडवांस के अंदर भी रही है। तो बस यही कहना चाह रहा हूं, ये रैंक लाए जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए कंसंट्रेटेड होकर के पढ़ाई करने की जरूरत है। जैसे मान लीजिए आप ये पढ़ रहे हैं तो आप इंटेक क्वालिटी अच्छी रखिए, जो मैं बातें बोलूं वो आपके दिमाग में सीधे स्ट्राइक करे। आसपास दुनिया थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया करिए जब आप अपने कानों में ईयरफोन लगाएं या हमारी बातचीत हो, ठीक है जी। हमारी फ्रीक्वेंसी आपसे मैच होनी चाहिए, ओवरलैप होनी चाहिए, रेजोनेट करनी चाहिए, तभी आपको आनंद आएगा, नहीं तो लगेगा काहे का मास्टर है यार, कुछ बता ही नहीं पा रहा है, है ना, ऐसी ख्याल आ सकते हैं, ठीक है जी। वैसे मैं आने नहीं दूंगा, लेकिन ऐसा हो सकता है कईयों के साथ। अब यार हजार में एक आध दो लोग हो सकते हैं ना जी। हाँ, जो मंद बुद्धि बालक होंगे, जो मंद बुद्धि बालक होंगे, है ना, उनको जागृत करना, उनको सिखाना हमारा आदत है, तो हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन कई लोग हैं जो मान के चल रहे हैं, अरे हमको तो पढ़ना ही नहीं है, हमको कैसे पढ़ा लोगे तुम, हैं? और वैसे फ्री में डाल रहे हो, हमको भरोसा थोड़ी है कि कहीं कंटेंट अच्छा होगा कि कैसा होगा। अरे हे बालक, पहले एक बार पूरा पढ़ के देखोगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि जिस भी पेड कोर्स में रहे होंगे उससे अच्छा था या बुरा था, जजमेंट आपको लेना है। आइए एक बार पढ़कर देखते हैं क्या लिखा है। Structural formula, स्ट्रक्चर का क्या मतलब होता है? स्ट्रक्चर का मतलब होता है एटम टू एटम कनेक्टिविटी। एक एटम दूसरे एटम से कैसे जुड़ा हुआ है। जैसे मान लीजिए मैं ऐसे लिख दूं ए बी टू टाइप का मेरे पास कोई मॉलिक्यूल है, तो ए बी टू टाइप में ए जो है बी से इस तरीके से जुड़ा हुआ है, ऐसा मॉलिक्यूल है, या ए जो है, ध्यान सुनिएगा, ए जो है बी से जुड़ा है और बी जो है बी से जुड़ा है, ऐसा है या ऐसा है, ये क्या कहलाता है? यही स्ट्रक्चर कहलाता है। समझाता हूं, यहां एटम टू एटम कनेक्टिविटी अलग है, यहां बी और बी के बीच में एक बॉन्ड है, लेकिन यहां बी और बी के बीच में बॉन्ड नहीं है। मतलब ए बी टू टाइप का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, लेकिन स्ट्रक्चरल फॉर्मूले में अंतर है, atom to atom connectivity different है। समझ में बात आ गई सर? आ गई। बाकी अंग्रेजी की आदतों जाएगी है नहीं, अंग्रेजी की आदत है सर, जाएगी नहीं। अंग्रेजी एक बार दिखा दीजिए सर, अंग्रेजी लिखी है भैया देखो, it indicates the linkage due to covalent bond between different atom in a molecule. ठीक है जी, आइए इसका विस्तार से चर्चा करेंगे। स्ट्रक्चरल फॉर्मूले को हम तीन तरीके से लिखते हैं। पहला है एक्सपेंडेड Structural Formula. एक्सपेंडेड मतलब पूरा फैल चुका है, एक्सपेंडेड Structural Formula. अगला है कंडेंस्ड, उसको थोड़ा सा कंडेंस कराया गया है, छोटा करा दिया गया है। अगली लाइन है बॉन्ड लाइन Structural Formula. ये कह रहे हैं यहां पर सिर्फ बॉन्ड को लाइन की तरह दिखाइए, बॉन्ड को लाइन की तरह दिखाइए, यहां एटम वगैरह मत बनाइए। तो ये कहते हैं कि हमारे जब फॉर्मूले के अंदर आप लिखने आइए तो कार्बन और हाइड्रोजन मत दिखाइए, सिर्फ और सिर्फ बॉन्ड लाइन बनाइए, मतलब लाइन बनाइए, रेखाएं बनाइए। अच्छा, कंडेंस्ड और क्या है समझते हैं विस्तार से, आइए देखते हैं। पहला बहुत ही बेसिक एग्जांपल लूंगा जिसको मैं बहुत देर से इसको दिखा भी चुका हूं। एक कार्बन जो है देखिए तीन हाइड्रोजन से यहां इस तरीके से जुड़ा है, ये किनारे कार्बन भी तीन हाइड्रोजन से इस तरीके से जुड़ा है, कृपया ध्यान देंगे, तीन हाइड्रोजन से इस तरीके से जुड़ा है, तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, ठीक है। इसको क्या कहते हैं आगे बातचीत करेंगे, है ना। अभी फिलहाल ये क्या एक्सपेंडेड Structural Formula, तो एक्सपेंडेड Structural Formula में सारे बॉन्ड दिखाने हैं और कार्बन और हाइड्रोजन को इस तरीके से बॉन्ड में दिखाना है, कार्बन कार्बन का भी बॉन्ड दिखाना है, ठीक है जी। इतनी बात समझ में आ गई। एक्सपेंडेड मतलब पूरी तरह से फैला दो, जैसा है सारे बॉन्ड बना दो एटम के साथ। सर समझ में आ गया। कंडेंस्ड में क्या करिए, ये वाले बॉन्ड गायब कर दीजिए, जितने बॉन्ड हैं गायब कर दीजिए, लिखने के तरीके में सीखिए कैसे। ये किनारे की तरफ क्या लिखा, सी एच एच एच, कितने एच, तीन, तो तीन एच तो कैसे लिखेंगे, एच थ्री, इसको कैसे लिखेंगे, एच थ्री, और ये किससे जुड़े हैं, कार्बन से, तो बगल में इनके पड़ोसी में कौन, कार्बन, लिख दिया सी एच थ्री। अच्छा, ये कार्बन किससे जुड़ा है, ये कार्बन किसी कार्बन से जुड़ा है, तो इसके बगल में क्या बनाइए, एक कार्बन बनाइए, कार्बन के पड़ोस में एक कार्बन बनाइए, और ये कार्बन कितने से जुड़ा है सर, तीन हाइड्रोजन से, तो इसको लिख दीजिए एच थ्री। तो जो ये C S three C S three लिखा है, this is the condensed structural formula. देख लीजिए, क्या आपको यहां तक की बात समझ में आई कि कंडेंस्ड Structural Formula क्या होता होगा? आई होप आपको आनंद आया होगा, इसमें कोई दुख दुविधा और संदेह तो है ही नहीं। आइए अगली बातचीत करते हैं। बॉन्ड लाइन Structural Formula ये कहता है कि यहां पर क्या करिए, हाइड्रोजन तो तुम गायब कर दो, और जहां कार्बन लिखा हुआ है इसमें हाइड्रोजन लिखना भी नहीं है, कार्बन भी नहीं लिखना, बल्कि कार्बन की जगह पर क्या करिए, बॉन्ड जो है ऐसे बना दीजिए, बॉन्ड बना दीजिए। समझा रहा हूं क्या कहना चाह रहे हैं वो, वहां पे समझा रहा हूं क्या कहना चाह रहे हैं। वो कह रहे हैं देखो हाइड्रोजन तो एक भी दिखाना नहीं है, तो इसको मत लिखो, इसको मत लिखो। फिर बचा क्या, कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड। जो कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड है उसमें आप ऐसे बनाइए कि कार्बन भी हटा दीजिए तो एक सिर्फ बीच में सिंगल लाइन बचेगी। तो कार्बन कार्बन के बीच में जो लाइन है वो दर्शाइए, कार्बन कार्बन के बीच में जो लाइन है सिर्फ वो दर्शाइए, that is known as bond line structural formula. अगर आपको ये दिया जाए तो आप ये सोच पाएंगे क्या? चलिए देखते हैं। अगर आपको ये दिया जाए और वो बनाना है तो आप कैसे सोचेंगे? आप कहेंगे देखो किनारे की तरफ यहां जो है एक कार्बन होगा, यहां किनारे की तरफ क्या होगा, एक कार्बन होगा। तो देखिए मैंने क्या बताया, बीच में एक लाइन है, वहां किनारे एक कार्बन है तो ये कार्बन है, इस किनारे भी एक कार्बन है तो ये कार्बन है। अब एक बात बताइए, जो यहां किनारे कार्बन है उसने एक बॉन्ड बना रखा है, लेकिन आपको पता है कि कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है? सर कार्बन तो जहां तक मुझे पता है सर चार बॉन्ड बनाता है। अगर इस कार्बन ने एक यहां बना रखा है कार्बन के साथ तो कितने बनाएगा हाइड्रोजन के साथ? सर तीन बनाएगा हाइड्रोजन के साथ, तो तीन हाइड्रोजन आकर के लगा दीजिए। ठीक, सिमिलरली ये कार्बन इस कार्बन के साथ एक बॉन्ड बना रहा है तो बाकी कितने हाइड्रोजन यहां लगाए जा सकते हैं? पता चला तीन लगाए जा सकते हैं यहां पर, तो इस तरीके से बन जाता है। अगली बातचीत देखें क्या है, आपको दिया गया एक्सपेंडेड Structural Formula, आपको इसका कंडेंस्ड एंड बॉन्ड लाइन बनाना है। आइए देखते हैं, बाकी प्रैक्टिस से आप सीख जाएंगे, बहुत दर्द मत लीजिएगा कि अरे सर इसके कुछ रूल्स होते होंगे, कोई रूल्स नहीं, ऐसे मानना है। ठीक है जी, यहां पे देखिए हमें क्या करना है, यहां पे हमें ऐसे लिखना है, किनारे की तरफ सी एच थ्री, ये देखिए ये सी एच थ्री, ये सी एच टू और ये क्या है सी एच थ्री। समझ गए क्या?
अरे सर अंग्रेजी में मत बोलिए, हिंदी में बोलिए, हिंदी में। अरे हिंदी था यार, तुम समझ नहीं पा रहे हो बालक। ये देखिए ये क्या लिखा है, ये लिखा है सी एच थ्री। ये क्या लिखा है, सी एच थ्री, एक कार्बन तीन हाइड्रोजन। ये क्या लिखा है, एक कार्बन दो हाइड्रोजन। ये क्या लिखा है, ये लिखा है एक कार्बन तीन हाइड्रोजन। बस इनको एक साथ चिपका करके लिख दीजिए। अच्छा, कोई जरूरी नहीं है कि हाइड्रोजन हमेशा इनकी तरह पीछे लिखना है, कोई जरूरी नहीं है। आप इस तरीके से लिखिए C H three C H two C H three. इसमें भी आपको यही पता चलता है कि भैया कार्बन से तीन हाइड्रोजन, कार्बन से दो हाइड्रोजन, कार्बन से तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं, तो कोई दिक्कत कोई परेशानी है ही नहीं। अब बॉन्ड लाइन की अगर मैं बात करूं तो इनमें देखो कार्बन कार्बन के कितने बॉन्ड है सर, दो बॉन्ड। कहां पे है, एक यहां है एक यहां है। तो कितने लाइनें बनानी है समझना कैसे बनाना है। देखो पहले क्या करिए, एक लाइन बना दीजिए, अब उस पर एक लाइन यहां बना दीजिए। मैं समझाता हूं क्या है, क्यों बनाया है ये। एक कार्बन जो ये वाला है उस कार्बन पे, उस कार्बन की बात करें तो ये वाला कार्बन, इस कार्बन पे कितने हाइड्रोजन होंगे, तीन। तो यहां पे भी आप चाहो तो तीन समझ सकते हो। कैसे, एक सामने बॉन्ड है तो इसका वैलेंसी कितनी बच गई, एक बॉन्ड बना हुआ है, तीन और बन सकता है। समझ गया सर। जो यहां पॉइंट है, इस पॉइंट की बात करो, इस पॉइंट क्या बताता है, कार्बन को बताता है। कार्बन ने दो बॉन्ड बनाए तो यहां पर कितने हाइड्रोजन होंगे, दो हाइड्रोजन होंगे। देख लीजिए दो हाइड्रोजन। सिमिलरली यहां पर, तो अब देखो कैसे बनाया, जब जब दो से ज्यादा कार्बन एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होंगे तो आपको ऐसे जिग जैग फैशन में बनाना है, जिग जैग फैशन में, ताकि जहां ऐसे मुड़ेगा तो वो पॉइंट जो है एक कार्बन को बता रहा होगा। सिर्फ इतनी बातें जान लो, आगे बड़ा काम आएगा। बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं सिखा रहा हूं, बहुत सिंपल बातें बता रहा हूं। देखता हूं कितने बालकों को समझ में आया है। क्वेश्चन है कि इसका आपको कंडेंस्ड, ये अगर कंडेंस्ड Structural Formula है तो बॉन्ड लाइन क्या होगा, एक्सपेंडेड Structural Formula क्या होगा, एक्सपेंडेड Structural Formula क्या होगा। कभी कभी देखो इस तरीके से भी कंडेंस लिख देते हैं, कभी कभी कार्बन कार्बन की बॉन्ड को दिखा देते हैं, कार्बन हाइड्रोजन को तब भी नहीं दिखा रहे होते हैं। इसको जैसा मैंने बताया तो ये सुपर कंडेंस कर दूं क्या, इसको और ज्यादा कंडेंस करने का तरीका होता है सी एच थ्री लिखिए, इसके बाद ये किससे जुड़ा है उसको सी एच लिख दीजिए। अब ये सी एच किससे जुड़ा है, सी एच थ्री और सी एच थ्री, तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं सी एच थ्री ट्वाइस। इसको और ज्यादा कंडेंस्ड करने का ये तरीका है। यहां पर आप एक्सपेंड करते हैं तो देखिए यहां से एक्सपेंड करने का तरीका क्या है, यहां कार्बन लीजिए, उसमें कितने बॉन्ड बनाइए, हर जगह कार्बन पे चार बॉन्ड रहेगा, तीन हाइड्रोजन लगे हैं तो एक दो लिख दे भाई, ये मान लेना भाई मैंने हाइड्रोजन बनाया, ठीक है, थोड़ा फैशन में बन गया, कोई बात नहीं। अगला क्या है, कार्बन। इस कार्बन पे कितने हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन है। नीचे की तरफ एक क्या है, सी एच थ्री, और यहां पर भी तीन हाइड्रोजन है, एक दो तीन हाइड्रोजन है। अगला जो कार्बन है उस कार्बन पर यहां पर तीन हाइड्रोजन है, उस कार्बन पर तीन हाइड्रोजन है। तो इस तरीके से इसका ये एक्सपेंडेड Structural Formula है। और ये दो कंडेंस्ड बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कंडेंस्ड कई फॉर्म से बन सकते हैं। कंडेंस्ड, अगर सुपर कंडेंस्ड की बात करें तो ये वाला है अच्छा कंडेंस्ड फॉर्म, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, कोई कंफ्यूजन मत ले लेना दिमाग में, और हमको कुछ और पढ़ाए आप यहाँ पे कुछ और लिख के लाए हैं, हे नालायक प्राणी, दोनों एक ही बातें हैं। क्या आपको ये बात समझ में आई कि कैसे लिखा गया, कैसे लिखा? सी एच थ्री बॉन्ड हटा दो, सी एच, ये सी एच थ्री कितनी बार है, दो बार, तो ऐसे लिख दिया C H three twice, simple. आइए बॉन्ड लाइन Structural Formula में क्या होता है, कार्बन कार्बन, ये देखो जितने बॉन्ड लाइन बनी हुई है कार्बन कार्बन की, वही बना लो बस। क्या करना है, इसको एक पॉइंट की तरह दिखाओ, इसको एक पॉइंट की तरह, इस पॉइंट से आप इधर जोड़ दीजिए, इधर जोड़ दीजिए, इधर जोड़ दीजिए, हो गया। इस तरीके से भी बना सकते हैं, है ना। अरे बोलो बालक। और हो सकता है कई लोग इस तरीके से बनाएं कि नीचे बनाने के बजाय वो कहें भैया मैं तो ऊपर बनाऊंगा, कोई बात नहीं, एक ही बात है, देखने में थोड़ा अच्छा लगता है देखने में, ठीक है। तो यहां पे मैंने क्या किया देखिएगा, ये जो बीच का पॉइंट है कौन सा, ये वाला, ये ये कौन सा इसमें से, ये कार्बन है। इस कार्बन से कितने सी एच थ्री लगे, एक दो तीन, तो देखिए C H three C H three C H three, जहां कार्बन खत्म हो रहा है वहां तीन हाइड्रोजन होगा, तो C H three C H three C H three. I hope आपको आनंद आया हो, बहुत आसान होता है, इसको आप खुद अपने घर पे बैठ करके इत्मीनान से प्यार से बना लीजिएगा, ये आपका होमवर्क हो जाएगा। आइए Degree of Unsaturation की बात करते हैं। Degree of Unsaturation, तो पूछा यह जाता है मॉलिक्यूल में कितना Degree of Unsaturation, मतलब कितना अनसैचुरेशन है। अनसैचुरेशन कहीं ना कहीं पाई बॉन्ड से रिलेटेड है, कहीं ना कहीं डबल या ट्रिपल बॉन्ड से रिलेटेड हमें नजर आता। तो हमें यह पता करना है कि किसी Organic कंपाउंड में कितने डबल ट्रिपल बॉन्ड्स हैं, उसी को हम कहते हैं Degree of Unsaturation. चलिए इसको प्यार से विस्तार से सिखाऊंगा, डर और समस्या मत लीजिएगा अपनी खोपड़ियों में, ठीक है जी। आइए देखते हैं, यहां पे मैं लेता हूं कार्बन, ठीक है जी, कार्बन कार्बन कार्बन, ठीक है। यहां पर मैं क्या करने वाला हूं, यहां पर मैं लगाऊंगा कितने हाइड्रोजन, बोलो बोलो। अरे किनारे की तरफ कार्बन है तो एक वैलेंसी इधर भरी हुई है तो तीन यहां भर दीजिए। ये है, यहां पर क्या करिएगा, बोलो बालक, यहां पर आप क्या करेंगे, आप सर इस तरीके से करिए, देखिए किनारे की तरफ कार्बन है, एक बॉन्ड यहां, तीन यहां लगा दीजिए। आप क्या करिए, यहां पर हाइड्रोजन, यहां पर हाइड्रोजन लगा दीजिए। I hope आपको यहां तक की बात समझ में आई हो, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मैं Numbering करूंगा, मैं कहूंगा Numbering के बजाय मैं इस तरीके से कह देता हूं, ये वाला कार्बन है जो ए है, ये कार्बन बी कार्बन है, ये कार्बन सी हो जाएगा, नहीं करना है क्योंकि सी जो है कार्बन का भी रिप्रेजेंटेशन है। तो गिनती लिखेंगे वन टू थ्री, क्या लिखेंगे? वन टू थ्री, ऐसे लिख दो। क्या है ये? कार्बन नंबर वन मान लीजिए, इसको मैं कार्बन नंबर टू घोषित कर रहा हूं जो बीच में है, और जो इस किनारे है उसको कार्बन नंबर थ्री घोषित कर रहा हूं। इसमें कोई संदेह नहीं है, एक्सपेंडेड Structural Formula मैंने बनाया, इसमें कोई दिक्कत आएगी ही नहीं। आइए अब बातचीत करते हैं कुछ। वो बातचीत क्या है कि अगर मैं, कृपया ध्यान दें, अगर मैं कार्बन नंबर, कृपया ध्यान दें, अगर मैं कार्बन नंबर टू थ्री से, कार्बन नंबर टू और थ्री से यहां से एक हाइड्रोजन हटा दूं, यहां से एक हाइड्रोजन हटा दूं तो क्या होगा? तो हमने क्या किया, कार्बन नंबर टू थ्री से, कार्बन नंबर टू थ्री से दो हाइड्रोजन हटा दिए। क्या किए? दो हाइड्रोजन हटा दिए। ये आप समझ नहीं पाएंगे, ये बहुत ज्यादा शॉर्ट फॉर्म हो जाएगा, है ना। क्या, क्या करना है, लिख, लिखो कि removal of two hydrogen from carbon number two and three. लिखिए रिमूवल ऑफ, लिखो भैया, removal of two hydrogen from carbon number two and three. अगर मैंने इसको हटा दिया तो क्या बचेगा, देखना भैया ध्यान से। ये एक कार्बन है, कौन सा? सेकंड वाला। ये कौन सा? थर्ड वाला। ये कौन सा? वन। फर्स्ट वाला ये रहा। फर्स्ट वाले पर क्या मैंने कोई छेड़छाड़ करी है? नहीं सर, कोई छेड़छाड़ नहीं हुई। अगर पहले पर कोई छेड़छाड़ नहीं हुई तो उसको एज इट इज छाप दीजिए, हूबहू छाप दीजिए। सर हूबहू किसकी बहू की बात कर रहे हैं? अरे नालायक, हूबहू का मतलब as it is, same to same, ठीक है जी। अब देखो ये दोनों हाइड्रोजन अगर मैं हटा दूं तो इस कार्बन पर क्या बचेगा? आप कहेंगे कि हाइड्रोजन एक बचेगा। अब कई लोग होंगे सर ये वाला हाइड्रोजन आपने ऊपर वाला क्यों बना दिया? हे बालक, वैसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप नाराज ना हो इसलिए बात मैं मान ले रहा हूं आपकी। तो ये हाइड्रोजन मैं यहां लगा देता हूं, ठीक। देखिए ये वाला हाइड्रोजन हटाए, ये हटा दिया, बचा क्या? यहां पर ये एक हाइड्रोजन बचा, एक हाइड्रोजन ये। क्या ये इस तरीके का बनेगा? निश्चित रूप से बनेगा, इसमें कोई डर नहीं है ना। लेकिन क्या ऐसा कोई मॉलिक्यूल एग्जिस्ट कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी यहां पर भरी नहीं है। चार बॉन्ड बनाने चाहिए, तीन बॉन्ड बनाया है, चार बॉन्ड बनाने चाहिए, तीन बॉन्ड बनाया है। और जब ऐसी सिचुएशन आए तो दोनों कार्बन के बीच में वैलेंसी भरने के लिए हमें एक पाई बॉन्ड भराना पड़ता है, एक पाई बॉन्ड बनाना पड़ता है। तो कार्बन नंबर टू और थ्री, कार्बन नंबर टू और थ्री के बीच में एक पाई बॉन्ड का जन्म इस तरीके से होता है अगर हम दो हाइड्रोजन रिमूव करते हैं from carbon number two and three, कोई दिक्कत नहीं है। अगली चीज समझेंगे ध्यान से, समझेंगे ध्यान से, रटना मत कोई भी, कई बार आपको ये रटवाया जाता है, इसलिए मैं चाहता हूं इसको ध्यान सुने। अगर मैं कार्बन नंबर वन एंड थ्री, अगर मैं कार्बन नंबर वन एंड थ्री से हाइड्रोजन हटाऊं, तो देखिए इसको मैं ब्लू से बना रहा हूं, वन एंड थ्री से अगर मैं हाइड्रोजन हटाऊं और इस सिचुएशन में टू और थ्री से ना हटाऊं, ध्यान सुनिएगा, अगला मैं ऐसा बनाने वाला हूं जहां पे मैं कार्बन नंबर टू थ्री से नहीं बल्कि कार्बन नंबर वन थ्री से हटाऊंगा। तो बताइए टू पर कोई फर्क आएगा? अरे सर टू पे क्यों फर्क आएगा जब आप वहां से हटा ही नहीं रहे हैं। तो क्या करिए, कार्बन पर दो हाइड्रोजन बचेगा। ये सर कौन सा है? ये मैंने ये वाला कार्बन बचाया जहां पे दो हाइड्रोजन आएगा, इस पर को, कोई फर्क आया नहीं जब मैंने वन एंड थ्री से हटाया।
अच्छा जी, ये बात कह रहे हो, हाँ। तो ये कार्बन है, ये कार्बन यहां है, ये कार्बन यहां है, ये कार्बन यहां है, ये दो हाइड्रोजन हट गए तो क्या बचा, एक दो। ये इस वाले पर क्या हुआ, दो हाइड्रोजन आए। इस वाले पर क्या हुआ, इस पर भी दो हाइड्रोजन बचे थे, कितने, तीन, अब बचे कितने, दो। क्या एकदम सही बनाया जा रहा है? हाँ सर एकदम सही लग रहा है। लेकिन अब समझें, कार्बन ने तीन वैलेंसी दिखाई, यहां तीन, यहां, मतलब ये कार, ये मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं कर सकता, इसलिए इन दोनों कार्बन ने आपस में एक रिश्ता बनाया, एक बॉन्ड बना दिया है। क्या आपकी खोपड़ी में यह बात गई? क्या आपकी खोपड़ी में यह बात गई कि हाँ इस तरीके से बन जाएगा? ठीक, अभी भी हमने क्या किया, दो हाइड्रोजन हटाया, यहां भी हमने क्या किया, दो हाइड्रोजन हटाया। तो हो क्या रहा है कि जब आप दो हाइड्रोजन हटाते हैं तो दो हाइड्रोजन के हटाने से या तो एक पाई बॉन्ड का जन्म होता है मॉलिक्यूल के अंदर, या तो ऐसे दो दो हाइड्रोजन के हटाने से एक रिंग का जन्म होता है। तो कहा जाता है कि दो हाइड्रोजन के हटाने से, दो हाइड्रोजन की डिफिशियंसी से कम होने पर हमें या तो एक पाई बॉन्ड नजर आता है या तो एक रिंग नजर आता है। इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब अगली बातचीत करते हैं, अगला थोड़ा सा यहीं से छोटा सा बना के समझ लेंगे। देखिएगा अगले वाले में मैं क्या करने वाला हूं, अब की बार मैं ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन रिमूव करूंगा टू थ्री से ही, तो क्या बचेगा, मैं इसको डायरेक्ट लिखूंगा, अब इसको बहुत ओपन करके लिखने की जरूरत नहीं है, मैं लिख दूंगा सी एच थ्री, क्योंकि इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा, तो इसको मैंने सी एच थ्री लिख दिया। ये कार्बन नंबर टू वाला, यहां पर देखिए कार्बन नंबर टू लिखा, ये कार्बन नंबर थ्री है, तो अभी एक कार्बन नंबर थ्री लगाया, यहां पर ये दोनों हाइड्रोजन हटाए गए तो किनारे की तरफ सिर्फ एक हाइड्रोजन बचा। पहले से क्या प्रेजेंट था, एक पाई बॉन्ड था प्रेजेंट, लेकिन अगर दो हाइड्रोजन हटाओगे तो एक नया पाई बॉन्ड भी और यहां पर आ जाएगा। तो आप क्या देखते हो कि इस स्ट्रक्चर से इस स्ट्रक्चर में आप तब आते हैं जब आप दो हाइड्रोजन हटाते हैं, या सिंपली बोलूं कि दो हाइड्रोजन के हटाने से एक पाई बॉन्ड दिखने लग जाता है मॉलिक्यूल के अंदर। ओके, अब समझिए अगली बात, अगली बात समझिए यहां पे, यहां पे अगर मैं अगर ये कहूं कि कार्बन नंबर वन ये था, कार्बन नंबर टू ये था, कार्बन नंबर थ्री यहां था, मैं कह रहा हूं वन थ्री से दोबारा हटा लीजिए, वन थ्री से हटाइएगा तो इस पर तो कोई फर्क नहीं पड़ा, तो इसको सिंपल कर देता हूं ऐसे सी एच टू लिख करके, सी एच टू लिख देता हूं, ऐसे लिख देता हूं, ताकि बड़ा बड़ा बनाने में दिक्कत होती है ना जी। हाँ, तो यहां पर क्या करिए, एक हाइड्रोजन ये हटाइए, एक हाइड्रोजन ये हटाइए, इन दोनों के हटाने से कार्बन नंबर, कृपया ध्यान दें, वन और थ्री पर, वन और थ्री पर आपको पाई बॉन्ड नजर आएगा। बोल मेरे भाई, अब एक सिंगल तो पहले से था, सिग्मा तो पहले से था, हाइड्रोजन हटाएंगे तो क्या होगा, इस तरीके से नजर आएगा, और यहां एक हाइड्रोजन और यहां एक हाइड्रोजन नजर आएगा। I hope आपको इसमें कोई दिक्कत ना हुई हो। तो यहां से यहां जाने में हमने क्या किया, दो हाइड्रोजन रिमूव किया। तो मैं आपको अब यह समझाने वाला हूं कि एक्चुअली Degree of Unsaturation क्या है। Degree of Unsaturation वो नंबर है जो ये बताता है कि इसके एल्केन फॉर्म से कितने, एल्केन एंड ओपन फॉर्म से कितने हाइड्रोजन रिमूव किए गए हैं। जैसे यहां पे आप देखिए कोई भी पाई बॉन्ड नहीं, कोई भी रिंग नहीं है, तो यहां पर कहते हैं Degree of Unsaturation जीरो है। यहां पर Degree of Unsaturation जीरो है। एक्चुअली अनसैचुरेशन क्या होता है तो आप समझ में आया होगा कि पाई बॉन्ड भी अनसैचुरेशन को रिप्रेजेंट करता है और रिंग भी अनसैचुरेशन को रिप्रेजेंट करता है। यहां पर कोई रिंग नहीं, कोई पाई बॉन्ड नहीं, इसलिए हम बोलेंगे कि यहां पर Degree of Unsaturation कितना है, बोलो भैया जीरो। यहां पर Degree of Unsaturation कितना है समझिएगा, क्योंकि हमने ध्यान सुनिएगा, दो हाइड्रोजन की कमी होना एक अनसैचुरेशन पैदा करता है। यहां पर क्या हुआ, यहां से यहां जाने में दो हाइड्रोजन कम हुए हैं, तो हम कहते हैं कि इसके यहां एक Degree of Unsaturation है। या सिंपली इसको इस तरीके से बोल दीजिए कि इसमें एक रिंग बन रहा है, तो यहां पर Degree of Unsaturation वन है। इसका मतलब Degree of Unsaturation जो है दो हाइड्रोजन की कमी को बताता है या एक रिंग के बारे में बताता है कि उस स्ट्रक्चर में एक रिंग प्रेजेंट है। सिमिलरली यहां पर भी यहां से यहां आने में दो हाइड्रोजन की कमी हुई है, तो एक Degree of Unsaturation निश्चित रूप से यहां पर पैदा हुआ होगा। तो हम कहेंगे, हम कहेंगे इस वाले के लिए Degree of Unsaturation वन है। कितने लोग मेरी बात से सहमत हैं कि इसके लिए Degree of Unsaturation वन है, क्योंकि देखिए यहां पर एक पाई बॉन्ड आ रहा है। इसको कई तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। एक तो ये कहते हैं कि एल्केन में से अगर दो हाइड्रोजन हट गया तो इसके अंदर एक अनसैचुरेशन आ गया। इसको कहने का डायरेक्ट तरीका यह है कि अगर एक पाई बॉन्ड प्रेजेंट है तो एक अनसैचुरेशन है, एक रिंग प्रेजेंट है तो एक अनसैचुरेशन है। समझ बात आ गई? यस। अब देखिए यहां से आगे जा रहे हैं तो दो और हाइड्रोजन हटाएंगे। अगर आप दो और हाइड्रोजन हटाएंगे तो इसके यहां दो पाई बॉन्ड आएगा। अगर दो पाई बॉन्ड आएगा तो Degree of Unsaturation क्या होगा? टू होगा। इसको कहने का दूसरा तरीका देखिए, इसको कहने का दूसरा तरीका देखिए, एल्केन से इस वाले एल्काइन तक आने में, इसको कहते हैं एल्केन, इसको कहते हैं एल्कीन, इसको कहते हैं एल्काइन, है ना। जहां डबल बॉन्ड वहां एल्कीन, जहां ट्रिपल बॉन्ड वहां एल्काइन। ये बात हमने टेंथ में सीखी है, दोबारा सुनिएगा। एल्केन से अगर हम एल्काइन की तरफ जाएं तो आप देखते हैं कि चार हाइड्रोजन हटे हैं, दो यहां से दो यहां, चार हाइड्रोजन हटे। चार हाइड्रोजन का हटना मतलब दो हाइड्रोजन का पेयर बनाओ तो कितने पेयर हटे? दो पेयर हटे। अगर दो पेयर हटे तो अनसैचुरेशन टू है। इस तरीके से भी देख सकते हैं, या डायरेक्ट कहिए कि यहां मॉलिक्यूल में दो पाई बॉन्ड प्रेजेंट है इसलिए अनसैचुरेशन टू होगा। यहां देखिए, यहां कहते हैं Degree of Unsaturation कैसे, देखिएगा यहां से यहां तक जाने में कितने हाइड्रोजन की कमी हुई है सर? देखिए दो यहां से निकला, दो यहां, चार, चार हाइड्रोजन की कमी हुई है और दो हाइड्रोजन की कमी को एक क्या कहते हैं? Degree of Unsaturation कहते हैं। इसलिए यहां से यहां जाने में चार हाइड्रोजन की कमी है तो Degree of Unsaturation टू होगा। इसको कहने का दूसरा तरीका बताता हूं, कहिए कि ये यहां देखो भैया ध्यान से, डायरेक्ट यहीं लैंड हूं तो आप कहेंगे कि देखो एक रिंग बन रहा है। रिंग मतलब समझ रहे हो ना, इसे क्लोज, क्लोज चेन को रिंग कहते हैं ना जी।
वो वाला रिंग नहीं जो तुम्हें पहनाना है नालायक, यहां देखियो ये ट्रायंगल में है और ये क्या कह रहा है आपसे, ये कह रहा है देखो यहां पर एक रिंग का फॉर्मेशन हुआ है। तो एक रिंग के लिए एक Degree of Unsaturation और एक पाई बॉन्ड के लिए एक Degree of Unsaturation, इसीलिए यहां पर दो नजर आ रहा है। तो यहां पर आप इस तरीके से लिख सकते हैं, degree of unsaturation is equal to number of ring, number of ring plus, बल्कि नंबर ऑफ रिंग्स लिख देता हूं आगे और काम आएगा, number of rings plus number of pi bond. तो एक्चुअली आपका ये Degree of Unsaturation का एक बढ़िया सा फॉर्मूला बनता है। कैसे आया, क्यों बोला गया, क्या रीजन था, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अगर कोई पूछे Degree of Unsaturation बताइए, तुरंत क्या करिए, उस स्ट्रक्चर में देखिए कोई रिंग प्रेजेंट है, अगर रिंग प्रेजेंट है तो एक Degree of Unsaturation, और अगर पाई बॉन्ड एक प्रेजेंट है तो कहिए कि वहां पर एक Degree of Unsaturation आएगा, तो वन प्लस वन यहां पे टू हो जाएगा। आप सब में लगा के आप चेक कर सकते हैं। तो एक्चुअली Degree of Unsaturation क्या बताता है, वो हाइड्रोजन की डिफिशियंसी बताता है, इसीलिए Degree of Unsaturation को ही एचडीआई कहते हैं। एचडीआई क्या होता है, हाइड्रोजन डिफिशियंसी इंडेक्स भी कहते हैं, और इसी को डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस कहते हैं। अच्छा, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस क्यों कहते होंगे, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंस क्यों कहते होंगे? क्योंकि देख लीजिए जब दो हाइड्रोजन की कमी की जाती है तो एक डबल बॉन्ड पैदा होता है। तो इसका मतलब एक Degree of Unsaturation, एक Degree of Unsaturation जो है वो एक रिंग के बराबर है, एक Degree of Unsaturation दो हाइड्रोजन की कमी के बराबर है, एक Degree of Unsaturation एक रिंग के बराबर होता है। तो overall formula is degree of unsaturation equal to number of rings plus number of pi bond. ठीक है, इसी को कहने का तरीका क्या है, दो हाइड्रोजन की कमी करना एक Degree of Unsaturation होता है। तो लिख सकते हो one D U is equal to deficiency of two hydrogen. लिख दूं क्या, one D U is equal to deficiency, वो रहा deficiency of two hydrogen. Definition मत लिख लेना, वो रहा डिफिशियंसी छाप लो, इतनी अंग्रेजी आती होगी। ठीक, इतनी सी बात है। आइए अब आपको कैसे अप्लाई करना है, कैसे सोचना है, इस पर आते हैं। सिर्फ इससे काम नहीं बनेगा, अभी आपको ये फॉर्मूला पता चला, अब आइए फॉर्मूला लगाते हैं। फॉर्मूले से कैसे निकालेंगे भैया, देखो फाइंड Degree of Unsaturation, कहां निकालना है, बेंजीन रिंग के अंदर। बेंजीन तो जानते होंगे, बेंजीन का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है, अगर आपको ना पता हो तो बता देता हूं, C six H six, this is benzene. तो सर यहां पर देखिए, यहां पर जहां पॉइंट है, यहां पे ये देखिए, यहां पर क्या लगा होता है, हाइड्रोजन, यहां पे क्या होता है, हाइड्रोजन, यहां क्या होता है, हाइड्रोजन। लेकिन हाइड्रोजन दिखाया नहीं जाता क्योंकि हम हमेशा बॉन्ड लाइन वाले चक्कर में बनाते हैं, सिर्फ बॉन्ड बनाते हैं और कुछ नहीं बनाते। तो this is the structure of benzene. अब इस स्ट्रक्चर ऑफ बेंजीन को डायरेक्ट देखकर क्या तुम बता सकते हो कि यहां कितने Degree of Unsaturation आएगा? आपने कहा था degree of unsaturation is equal to number of ring, आपने कहा था number of ring plus number of pi bond, number of pi bond. तो चलिए देखते हैं, बताइए यहां पर कितने पाई बॉन्ड हैं।
यहां पर कितने पाई बॉन्ड है? पाई बॉन्ड का मतलब क्या होता है? देखो जो डबल बॉन्ड है उसमें से एक सिग्मा एक पाई, तो एक पाई, दो पाई, तीन पाई, ये तीन पाई है, तीन पाई हो गया भैया, तो हो गया तीन pi bond. Number of ring कितनी? एक रिंग है। अरे भैया एक रिंग है ना, छह कार्बन की एक रिंग, तो इसको कहते हैं वन। तो Degree of Unsaturation यहां बेंजीन के लिए अगर कोई पूछे तो कहिए चार आएगा जनाब, इतनी बात तो हमें आती है। कितना आएगा? चार आएगा। अब मैं आपसे पूछूं कि एक बात बताइए, इसके लिए कितना आएगा Degree of Unsaturation? यहां पर बताइए कृपया Degree of Unsaturation क्या होगा। सिर्फ एक रिंग है, सिर्फ एक रिंग है तो हम कहेंगे Degree of Unsaturation वन आएगा, क्योंकि एक रिंग के लिए वन आता है। लेकिन अगर मैं यहीं पर एक कार्यक्रम कर दूं कि भैया देखो यहां पर मैं एक पाई बॉन्ड यहां लगाऊंगा, एक पाई बॉन्ड यहां लगाऊंगा। अब मैं पूछ रहा हूं बताओ इसके लिए Degree of Unsaturation क्या होगा। तो आप क्या करिए, पहले रिंग वाला देखो, तो रिंग के लिए एक, तो नंबर ऑफ रिंग कितना, एक प्रेजेंट है, एक चार कार्बन का, और दो पाई बॉन्ड प्रेजेंट है, तो Degree of Unsaturation यहां पर आपको तीन नजर आता है। कितना नजर आता है जी? तीन नजर आता है। तो शायद आपको यहां पे आनंद आया होगा। अगला देखते हैं, ये बताइए ये क्या है भैया? बेंजीन के अंदर अभी मैंने निकाल के आपको बताया था कि कितने रिंग्स होती हैं। सर एक रिंग होती है। तो यहां पर Degree of Unsaturation की अगर मैं बात करूं, एक मिनट भैया, यहां के Degree of Unsaturation की बात करूं तो यहां पर एक रिंग प्रेजेंट है, एक दो तीन, तीन क्या प्रेजेंट है भैया जी? तीन पाई बॉन्ड प्रेजेंट है, तो इस तरीके से इसका हो जाएगा। लेकिन अगर मैं यहां पे बात करूं तो यहां पर सिर्फ एक पाई बॉन्ड है, तो यहां पर एक आएगा। तो टोटल जोड़ करके कितना हो गया? चार एक पांच। तो यहां पर Degree of Unsaturation कितना आ जाएगा? फाइव। ठीक, बस यही चीजें निकालनी आपको आनी चाहिए। Degree of Unsaturation कितना हो जाएगा? फाइव। अगला यहां देखिए, यहां पे तो सिंपल है, बेंजीन के लिए अभी मैंने कितना बताया है सर? बेंजीन के लिए चार, यहां पे क्या होगा, इस बेंजीन के लिए भी चार, तो टोटल इसके लिए कितना हो जाएगा, जोड़ जाड़ के आपको मिल जाएगा भैया आठ। तो यहां पर Degree of Unsaturation is eight. कृपया इस बात को ध्यान दें, I hope आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत आसान आसान सा है। आइए एक और थोड़ा कराते हैं, थोड़ा अच्छा सा सवाल, ठीक है। आइए देखते हैं, मैं अपना नाम लिख देता हूं ओम। ओम लिखेंगे कैसे? ओम लिखने का ये तरीका अपना लेता हूं, चलो ठीक है। ओम लिखने का मान लीजिए मेरे पास ये तरीका है। मैं आपसे पूछता हूं, बताइएगा कि इस ओम में Degree of Unsaturation कितना है? क्या कोई रिंग है? नहीं है सर, कोई रिंग नहीं है। तो Degree of Unsaturation is equal to क्या? रिंग तो है नहीं, तो नंबर ऑफ पाई बॉन्ड कितने हैं? एक दो तीन, तीन पाई बॉन्ड है। तो इसका मतलब ओम के अंदर जो है तीन Degree of Unsaturation प्रेजेंट है, ठीक है जी। तो ये आर्ट के हिसाब से आपको Degree of Unsaturation थ्री मिलेगा। आइए अगला कर लेते हैं। अगर मैं कहूं, ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं कहूं कुछ इस तरीके से, अगर मैं कहूं कि भैया ये देखिए आपका एक स्वास्तिक टाइप की चीज है, मैं आपसे कहूं कि बताइए यहां कितना Degree of Unsaturation आएगा, क्या आप अभी Degree of Unsaturation तत्काल प्रभाव से बता सकते हैं? हाँ सर बता देंगे। एक दो तीन चार, चार पाई बॉन्ड है सर, बस चार पाई प्रेजेंट थी, चार पाई प्रेजेंट थी, लेट जाना है उस पर। क्या है? चार पाई। कैसे? एक दो तीन चार, चार डबल बॉन्ड्स नजर आए तो चार पाई बॉन्ड्स होंगे, इसलिए Degree of Unsaturation 4 होगा। I hope आपको देखना समझ में आ गया होगा। और सच बताऊं इससे ज्यादा बहुत करने की जरूरत नहीं है, कोई खास फायदा नहीं मिलने वाला। आइसोमेरिज्म में जैसे जरूरत होगी मैं खुद पढ़ाने वाला हूं, तो don't worry, वहां पे समझा दूंगा, ठीक है। और वैसे काम की बातें सारी हो चुकी हैं, लेकिन फॉर्मूले से करेंगे। अब क्या है? Degree of Unsaturation is equal to this formula. देखिए एनसी मतलब नंबर ऑफ कार्बन, एनएच मतलब number of hydrogen, NX number of halogen, NN मतलब number of nitrogen. Carbon, hydrogen, halogen, nitrogen. हमें क्या करना है, फॉर्मूला क्या बताना है, Degree of Unsaturation किसी भी मॉलिक्यूल के लिए अगर लिखना है तो देखिए वहां पर कितने कार्बन प्रेजेंट हैं, उस कार्बन में एक जोड़ दीजिए, माइनस फिर क्या करिए नंबर ऑफ हाइड्रोजन और उसमें नंबर ऑफ हेलोजन जोड़ दीजिए, हेलोजन मतलब फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, वो जोड़ दीजिए, लेकिन नाइट्रोजन के नंबर को घटा दीजिए, डिवाइड बाई टू कर दीजिए। सर अगर मान लीजिए उसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट रहा तब, सल्फर प्रेजेंट रहा तो, तो ऑक्सीजन को नहीं लिखना, जो चीज फॉर्मूले में नहीं है उसको मेरे भैया नहीं लिखना है कुछ भी, ठीक है। आइए एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाता हूं। जैसे सी सिक्स एच सिक्स ओ, अगर मैं आपसे Degree of Unsaturation पूछूं, क्या आप अपने को आपको इस योग्य समझते हैं कि इसको डायरेक्ट अप्लाई कर दें? सर कैसी बात करते हैं, हम अपने आप को योग्य ही ना समझेंगे। एनसी का मतलब नंबर ऑफ कार्बन, कितने नंबर ऑफ कार्बन है? छह कार्बन प्रेजेंट है इनके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले में, और जब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दिया हो तब आप ये चीज लगाएंगे, ठीक है। क्या होगा, नंबर ऑफ कार्बन कितने भैया? छह, तो छह छह एक सात हो गया जनाब, इतनी बात सॉल्व हो गई। माइनस माइनस कितना लिखना है, नंबर ऑफ हाइड्रोजन कितने हैं? छह, नंबर ऑफ हाइड्रोजन छह। बताओ कहीं नंबर ऑफ ऑक्सीजन लिखना है? नहीं लिखना, तो कोई बात नहीं, जो फॉर्मूले में नहीं है उस पर अपनी खोपड़ी अपना सर दर्द नहीं करना है। तो ये तीन हो जाएगा, ये सात में से तीन गया चार आएगा, देख लीजिए ये आएगा। अब इसका स्ट्रक्चर बना के बताता हूं। देखो सी सिक्स एच सिक्स लिखा है तो ये कहीं ना कहीं हमें बेंजीन के बारे में बता रहे हैं। सर आपने बेंजीन कैसे गेस किया? अरे भैया बेंजीन का इतनी बार मैंने पढ़ाया कि Degree of Unsaturation कितना होता है, चार होता है, ये तो निकाल के भी देख सकते हो और डायरेक्ट भी याद रहता है। अब देखिए अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं जो वो बने हैं तो कैसे बनाऊंगा? पहली बात तो मेरे को बेंजीन बनाना पड़ेगा। जब आप बेंजीन बनाएंगे तो बेंजीन बनाते ही ये बात कंफर्म है कि Degree of Unsaturation कितना हो चुका है, चार हो चुका है। लेकिन हमें हाइड्रोजन भी सेटिस्फाई करने हैं भाई। हाइड्रोजन कितने, एक दो तीन, चार, पांच, छठे हाइड्रोजन को कैसे लगाना सुनना। पहले आप इसको ऑक्सीजन से कनेक्ट करिए, फिर हाइड्रोजन से कनेक्ट करिए, ऑक्सीजन से कनेक्ट करिए, फिर हाइड्रोजन से कनेक्ट करिए, तो इस तरीके से बनाएंगे। ठीक है जी, बेंजीन की खोपड़ी पर OH लग जाए तो यहां पर इस तरीके से बन जाएगा। अब एक बार और सुनिएगा, दोबारा सुन लीजिए कैसे बनाया हमने कि भैया मैंने इसके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले से क्या बताया कि Degree of Unsaturation 4 आएगा। फिर मैंने देखा कि यहाँ C6 दिख रहा है, देखो हाइड्रोजन एक दो कम ज्यादा होगा उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर C6 है और वहां पर Degree of Unsaturation 4 आ रहा है तो निश्चित रूप से बेंजीन ही तुम्हारे सिलेबस के हिसाब से बनेगा, बाकी कुछ बनाना ही नहीं है, ज्यादा सोचना ही नहीं है, यही बनाना अगर 4 आता है तो। तो पहले बेंजीन बना दीजिए, फिर आप देखिए हाइड्रोजन, फिर ऑक्सीजन, हाइड्रोजन को इस तरीके से मैनेज कर लीजिए। सुनिएगा, ऑक्सीजन जो होता है वो दो वैलेंसी शो करता है, इसलिए देखिए एक बॉन्ड यहां एक यहां बना रहा है। आइए अगली बातचीत करते हैं। अगर मैं इस पे बात करूं C six H five C L पर, अगर मैं कहूं कि Degree of Unsaturation निकाल के बताइए, क्या आप बता पाएंगे? नंबर ऑफ कार्बन सर 6 है, नंबर ऑफ कार्बन 6 है तो 6 धन 1, 6 धन 1 7, धन मतलब प्लस, 5 हाइड्रोजन है, 5 हाइड्रोजन, तो नंबर ऑफ हाइड्रोजन कितने हैं? 5। फिर लिखा है नंबर ऑफ हेलोजन, एक्स का मतलब हेलोजन नोट कर लो, एक्स मतलब हेलोजन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन। तो यहां पे कहीं लिख दूं क्या मैं, कहीं अगर आपको शक हो तो मैं लिख देता हूं X is equal to fluorine, chlorine, bromine, iodine, इसको कहते हैं हेलोजन। हेलोजन, ये हेलोजन नहीं है जो शादियों में जलता है, समझे जी? हाँ, आइए देखते हैं अगला क्या है। नंबर ऑफ हाइड्रोजन कितना? 5। क्लोरीन क्या है? क्लोरीन सर एक हेलोजन है, तो क्या करना है, क्लोरीन को जोड़ना है हाइड्रोजन के साथ। क्लोरीन कितना? 1, तो 5 1 6 डिवाइड बाई 2, तो यहां पर भी Degree of Unsaturation 4 है। और देखिए Degree of Unsaturation 4 है, C6 दिख रहा है, गारंटी है बेंजीन बनाना है, गारंटी है बेंजीन बनेगा जी, कोई सी बात कर रहे हैं, यहाँ हम क्या करेंगे, बेंजीन बनाएंगे। सर आप पक्का बिहार से होंगे, हैं तो नहीं, लेकिन मान लीजिए कोई दिक्कत नहीं, वो भी गर्व की बात है, हैं तो कोई मिला के इंडिया से। ये आपका क्या नजर आ रहा है आपको, या आपको बेंजीन नजर आ रहा है, और यहां पर एक क्लोरीन है, एक क्लोरीन है, बाकी क्या है, hydrogen, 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 hydrogen. Sir एक बात बताइए, आपने पांच, ये जो 6 कार्बन है वो तो दिखाए नहीं, हे नालायक प्राणी, 6 यहां पे बनेंगे। देखो 1 2 3 4 5 6, कुछ दिखा? ये जो पॉइंट है वो 6 कार्बन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है जी। तो इस तरीके से ये बन जाएगा। अगला ये बताइए इसमें क्या आएगा, इसमें क्या आएगा? आप चाहें तो इसका स्ट्रक्चर ओपन करके डायरेक्ट बता दीजिए। जैसे आप इसको डायरेक्ट कैसे लिख सकते हो, ऐसे लिखो C H three single bond C H two, carbon carbon bond बना दो, सी एच टू और बी आर, ऐसा है। तो क्या यहां पर कोई कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है? नहीं। क्या वहां कोई रिंग है? नहीं। क्या वहां पे कोई आपको ट्रिपल बॉन्ड नजर आ रहा है? नहीं। अगर ऐसा है तो सीधा बात है कि Degree of Unsaturation क्या होगा? जीरो। ना तो रिंग है ना तो डबल बॉन्ड। या निकाल लीजिए तो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पहले पता करिए। कार्बन कितने? 1 2 3, तीन कार्बन सी थ्री, हाइड्रोजन कितने, तीन दो कितने, पांच दो सात, सात और एक ब्रोमीन हो जाएगा। अब अगर फॉर्मूले से निकालेंगे तब भी देख लीजिए Degree of Unsaturation जीरो आएगा। निकाल के चेक करिए जनाब, चेक करिए, यहां पर भी आप Degree of Unsaturation निकाल लीजिए। चलिए यहां के Degree of Unsaturation को निकाल के बता ही दीजिए, क्या ही होमवर्क दें आपको। Degree of Unsaturation is equal to क्या आएगा, नंबर ऑफ कार्बन कितना है जी, पांच, पांच धन एक जरूर हो जाएगा छह, माइनस कितना हो जाएगा, ध्यान देंगे नंबर ऑफ, यहां पर आप देखिए नंबर ऑफ हाइड्रोजन है ग्यारह, ग्यारह हाइड्रोजन, क्या ऑक्सीजन यहां फॉर्मूले में होता है क्या, नहीं है, तो उसको छोड़ दो, उसको देखने की जरूरत नहीं है, ऑक्सीजन हट गया। तो क्लोरीन क्या हेलोजन, हेलोजन को क्या करना है, जोड़ना है नंबर ऑफ हाइड्रोजन में, डिवाइड बाई टू कर दीजिए, ठीक है जी। तो ये देखिए सिक्स और ये देखिए ट्वेल्व डिवाइड बाई टू, तो six minus six is equal to zero. तो यहां पर भी आपको Degree of Unsaturation कितना आया, जीरो आया। जितना हम पढ़ रहे हैं हमें सिर्फ इतने की जरूरत है, इससे ज्यादा हमें नहीं सीखना होता, ठीक है जी। बहुत ज्यादा पढ़ा के कोई फायदा नहीं है। अब बात करते हैं Degree of Carbon की। Degree of Carbon क्या होता है, नाम है Degree of Carbon, सुनिएगा इसका मतलब क्या होता है, number of carbon atom attached to a carbon. एक मान लीजिए मेरे पास कार्बन है, वो कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है, वो नंबर क्या कहलाता है, Degree of Unsaturation कहलाता है। तो Degree of Carbon एक नंबर है, Degree of Hydrogen एक नंबर है, Degree of Unsaturation एक कोई नंबर निकल के आता है, जीरो वन समथिंग ऐसा कुछ निकल के आएगा। क्या आपको बात समझ में आ गई? Degree of Unsaturation के बारे में बात कर ली है हमने। Degree of Carbon पर बोला कि number of carbon atom attached to a carbon is known as, अरे बोल रहे भैया, बोलेंगे हम Degree of Carbon. अच्छा आपकी बात समझ में आई सर, लेकिन और कुछ बताना है तो बता दीजिए। प्राइमरी कार्बन, तो प्राइमरी को ऐसे लिखते हैं, देखो one degree, one degree carbon is known as primary carbon. बताने का तरीका समझिएगा क्या है, एक कार्बन है, वो कार्बन सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक कार्बन एक किसी दूसरे कार्बन से जुड़ा होगा तभी ये वाला कार्बन वन डिग्री कार्बन होगा, क्योंकि यहां पे क्या लिखा है, number of carbon attached to a carbon. एक कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा, एक से, इसीलिए इस कार्बन जिस पर मैं स्टार लगा रहा हूं ये एक प्राइमरी कार्बन है, वन डिग्री कार्बन है, क्योंकि ये सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हुआ है। आप चाहिए तो यहां पर हाइड्रोजन लिख करके इनकी वैलेंसी भर दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। प्रश्न क्या है, ये स्टार मार्क्ड जो कार्बन है वो क्या है, वन डिग्री है। ये वाला कार्बन भी क्या है, वन डिग्री, क्योंकि ये वाला कार्बन भी किससे जुड़ा है, एक ही कार्बन से जुड़ा है, इसलिए ये वन डिग्री कार्बन बोला जाएगा। I hope आपको आनंद आ रहा हो। सेकेंडरी कार्बन, एक ऐसा कार्बन जो दो कार्बन से जुड़ा होगा उसको हम सेकेंडरी कार्बन कहते हैं। तो इस कार्बन पर हम स्टार मार्क कर लेंगे।
इस कार्बन पर हम क्या कर लेंगे, स्टार मार्क कर लेंगे और हम कहेंगे ये जो कार्बन आपको नजर आ रहा है दैट इज सेकेंडरी कार्बन, क्योंकि ये दो कार्बन से जुड़ा हुआ है। अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं मेरे भाई, मेरे बंधु, मेरे बालक कि यहां पर आप बताइए क्या यहां कोई वन डिग्री कार्बन है, तो आप कहेंगे जरूर, जो किनारे की तरफ होते हैं वो वन डिग्री होते हैं। सी एच थ्री है तो वन डिग्री होना तय है, ठीक है जी। तो ये वन डिग्री वन डिग्री, इसे मैं स्टार बना रहा हूं ताकि स्टार से आपको समझ में आए कि ये क्या है, सेकेंडरी है। सेकेंडरी को लिखने का तरीका होता है two degree carbon, two degree carbon. अगला है टर्सरी कार्बन। टर्सरी का मतलब है three degree carbon, three degree carbon. Tertiary का मतलब थ्री डिग्री कार्बन। अच्छा जी, थ्री डिग्री कार्बन का मतलब क्या होगा, एक ऐसा कार्बन जो तीन कार्बन से कनेक्टेड हो, एक ऐसा कार्बन जो तीन कार्बन से कनेक्टेड हो उसको हम कहते हैं टर्सरी कार्बन। ये कार्बन कैसा कहलाता है, ये कार्बन कैसा कहलाता है, ये कार्बन टर्सरी कार्बन कहलाता है, ये कार्बन टर्सरी कार्बन कहलाता है। बाकी की वैलेंसीज भर दीजिए हाइड्रोजन लगा करके, हाइड्रोजन लगा के वैलेंसीज भर दीजिए, एग्जाम्पल तुरंत आपके सामने प्रस्तुत हो जाता है, ठीक है। ये कार्बन ऐसा है जहां तीन कार्बन कनेक्टेड हैं, तो इसलिए इसको कहेंगे, इस स्टार मार्क कार्बन को थ्री डिग्री कार्बन कहते हैं। आइए, क्वाटर्नरी कार्बन मतलब फोर डिग्री कार्बन। चार डिग्री का कार्बन का मतलब होता है एक कार्बन ऐसा जहां पे चार कार्बन कनेक्टेड हो। कितने? चार कार्बन कनेक्टेड हो। अरे भैया कार्बन बनाना था तो यहां पर क्या करिए, चार कार्बन बना दीजिए। देखिए ये कार्बन चार कार्बन से कनेक्टेड है, ये कार्बन अगर चार कार्बन से कनेक्टेड है तो ये जो स्टार मार्क्ड कार्बन है, ये जो स्टार मार्क्ड कार्बन है उसको हम फोर डिग्री कार्बन कहते हैं। ध्यान दे पाएंगे स्टार मार्क्ड को, बाकी की वैलेंसीज भर दीजिए, पेट उसका भर जाएगा। तो यहां पर हो जाएगा C H three, C H three, C H three और C H three. I hope आपको आनंद आया हो। एक चीज और होती है, that is super primary carbon. Super primary का मतलब उस कार्बन से कोई कार्बन नहीं जुड़ा, सिर्फ हाइड्रोजन जुड़ा है और उसका एक ही एग्जांपल मौजूद है, दैट इज सी एच फोर। यह चीज आपको सिर्फ सी एच फोर में नजर आएगी। एक ऐसा कार्बन जो किसी कार्बन से जुड़ा नहीं है, सिर्फ हाइड्रोजन से जुड़ जाए तो उस कार्बन को, तो इस स्टार मार्क्ड कार्बन को सुपर प्राइमरी कार्बन कहते हैं। इसको सुपर प्राइमरी कार्बन कहते हैं, मतलब प्राइमरी से भी पहले। सुपर प्राइमरी मतलब होता है प्राइमरी से पहले आने वाला। तो प्राइमरी में तो एक कार्बन से कनेक्टेड है, तो सुपर प्राइमरी मतलब एक भी कार्बन से कनेक्टेड नहीं है, सिर्फ इस तरीके से हाइड्रोजन से कनेक्टेड बोला जाएगा। आइए अगली बातचीत है Degree of Hydrogen पर। देखो Degree of Hydrogen बड़ा आसान है, एक कोई हाइड्रोजन किस कार्बन से लगा है उस पर डिपेंड करता है। अगर कोई हाइड्रोजन वन डिग्री कार्बन से लगा तो वो हाइड्रोजन भी वन डिग्री हाइड्रोजन बोला जाएगा। लेकिन अगर कोई हाइड्रोजन एक ऐसे कार्बन से लगा है जो टू डिग्री है तो वो हाइड्रोजन भी टू डिग्री कार्बन बोला जाएगा। अच्छा मनुष्य, ये क्या बात हुई?
Degree of unsaturation is same as the degree of carbon to which it is attached. अंग्रेजी का मतलब समझा देता हूं, इधर आओ। अगर मैं तुमसे पूछूं कि ये जो हाइड्रोजन है, ये जो हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन का Degree of Unsaturation बताइए, तो आप क्या कहिए? आप कहिए देखता हूं मैं ये, ये हाइड्रोजन किससे जुड़ा है। ये हाइड्रोजन जुड़ा है इस वाले कार्बन से। इस वाले कार्बन को हम देखें तो ये सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा है, ये कार्बन सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा है। अगर एक कार्बन, ध्यान से सुने, ये वाला कार्बन, ये वाला जो कार्बन है, अगर वो वन डिग्री कार्बन है, अगर ये कार्बन वन डिग्री कार्बन है तो ये तीन के तीनों हाइड्रोजन वन डिग्री हाइड्रोजन बोले जाएंगे, वन डिग्री हाइड्रोजन बोले जाएंगे। समझे? मतलब हाइड्रोजन के बारे में पूछा जाए तो हाइड्रोजन का डायरेक्ट नहीं निकलता, आपको पहले कार्बन के शरण में आना होगा, कार्बन से कहना होगा हे माई बाप आप अपना नाम बताइए, डिग्री बताइए। तो उन्होंने कहा मैं तो एक कार्बन से कनेक्टेड हूं, मेरा नाम वन डिग्री कार्बन है, तो हे बालक अब आपका नाम भी वन डिग्री कार्बन होगा। समझे? आ, यहां देखेंगे, यहां मैं प्रश्न करूं इन हाइड्रोजन पर, तो आप कहेंगे, आप पूछोगे हाइड्रोजन, पहले मैं आपको बताऊंगा कार्बन का। तो ये देखिए किससे जुड़े हैं, इस कार्बन से जुड़े। इस कार्बन को देखिए, ये कार्बन दो कार्बन से कनेक्टेड है, इसका मतलब ये कार्बन टू डिग्री हाइड्रोजन है। ये carbon two degree, <laughs> two degree hydrogen बोल दिया, sorry, two degree, two degree carbon है। यहां क्या बोलेंगे, टू डिग्री कार्बन। ये कार्बन अगर टू डिग्री कार्बन है तो ये जो छोटे मुन्ने बालक हैं ये टू डिग्री हाइड्रोजन बोले जाएंगे, टू डिग्री हाइड्रोजन बोले जाएंगे। आई होप आपको यहां तक की बात समझ में आ गई हो। अब बाकी आप खुद से पता कर लीजिए। बाकी मैं जितने हाइड्रोजन प्रस्तुत कर रहा हूं एक बार देख लीजिए। मैं यहां पर एक सवाल पूछूंगा कि बताइए यहां पर नंबर ऑफ वन डिग्री हाइड्रोजन कितना होगा, number of one degree hydrogen कितना, चलिए बताइए number of one degree hydrogen यहां पर कितने हैं। तो उसके लिए आपको निकालना होगा नंबर ऑफ, क्या आपको पता करना होगा नंबर ऑफ, बल्कि नंबर से क्या लेना देना अपने को, आप बता दीजिए कैसे निकालेंगे, सिर्फ हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं। चलिए बताइए। आप कहेंगे भैया number of one degree hydrogen अगर आप कह रहे हो, इसका मतलब आप कहना चाह रहे हो कि आप पहले वन डिग्री कार्बन तो पता कर लो। तो चलो स्टार मार्क्ड बनाते हैं। ये कार्बन एक कार्बन से कनेक्टेड है तो ये स्टार मार्क्ड कार्बन जो है वन डिग्री कार्बन है। ये कार्बन अगर वन डिग्री कार्बन है, अगर ये कार्बन वन डिग्री कार्बन है तो इनसे जुड़े हुए सारे हाइड्रोजन वन डिग्री हाइड्रोजन होंगे। देखिए क्या ये वन डिग्री कार्बन है? नहीं, ये टू डिग्री कार्बन है। ये टू डिग्री नहीं, ये थ्री डिग्री कार्बन है। कैसे? ये कार्बन इधर भी कनेक्टेड है, इधर भी, इधर भी कार्बन से कनेक्टेड है, तो ये थ्री डिग्री है। हमें पता करना था वन डिग्री, तो स्टार मार्क कर दिया कार्बन पे। अब देखिए तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, तीन पंद्रह, तो total number of one degree hydrogen यहां पर फिफ्टीन आएगा। तो इस तरीके से इतनी बातें आपको आनी चाहिए, ठीक है। आइए यहां पर आपको एक क्वेश्चन दे रहे हैं, इनका जवाब मैं चेक करूंगा वीडियो के नीचे। टाइम स्टैम्प लिखना है और आपको बताना है कि यहां पर कितने कितने यहां पर देखिएगा, ध्यान सुनिएगा। अगर मैं कहूं x जो है रिप्रेजेंट करता है number of one degree carbon को, y रिप्रेजेंट करता है number of number of two degree carbon को कार्बन को, एंड z रिप्रेजेंट करता है number of number of number of two degree hydrogen को, टू डिग्री हाइड्रोजन को। तो तो मुझे वैल्यू बताइए, अरे मुझे वैल्यू बताइए किसका, ध्यान से सुन लीजिए, x plus y minus z का। इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू कुछ गिनतियां आएंगी, वो गिनतियां आपको कमेंट में बताना है। सिंपल कहूं तो पहले पता कर लीजिए कितने वन डिग्री कार्बन है, कैसे, एक दो तीन, तीन वन डिग्री कार्बन है, y number of two degree carbon यही है एक, है ना, अरे एक भी नहीं है, टू डिग्री कार्बन ही इसमें नहीं प्रेजेंट है, ये कार्बन थ्री डिग्री है। नंबर ऑफ, तो ये y क्या हो जाएगा zero, y is equal to zero, z is equal to zero, क्योंकि टू डिग्री जब कार्बन ही नहीं है तो टू डिग्री हाइड्रोजन कहां से आएगा, तो बस वैल्यू x मतलब कितने, तीन आ जाएगा जब आप देखिएगा। समझ में आ गया है, आई होप आपको आनंद की अनुभूति हुई हो। अब आगे की बातचीत करते हैं, चलो भैया करते हैं बातचीत Organic कंपाउंड्स के क्लासिफिकेशन के बारे में देखते हैं। ओपन चेन कंपाउंड्स होते हैं और भैया क्या बोलते हैं उसी को एलिफेटिक कंपाउंड बोलते हैं, उसी को एसाइक्लिक कंपाउंड बोलते हैं। तो Organic कंपाउंड का पहला हिस्सा ओपन चेन का मतलब जो ओपन चेन हो, खुली हुई चेन हो, वो इस तरीके से रिंग के फॉर्म में ना हो, उसको हम कहते हैं ओपन चेन कंपाउंड्स। उसी को एलिफेटिक कहते हैं, उसी को एसाइक्लिक कहते हैं। एसाइक्लिक का मतलब जो साइक्लिक ना हो ऐसा कंपाउंड, मतलब ओपन चेन कंपाउंड कहलाएगा। सिंपल है, इसमें कोई बहुत ज्यादा गुणागणित नहीं है जी। हाँ, यहां पे आइए, दूसरा है साइक्लिक, तो एक है एसाइक्लिक, दूसरा है साइक्लिक कंपाउंड। अच्छा जी, एग्जाम्पल जानना चाहेंगे सर, थोड़ा इंटरेस्ट तो है, देख लेते हैं। ओपन चेन जैसे मान लीजिए इस तरीके से, अगर आपने रिप्रेजेंटेशन पढ़ा होगा तो आपको समझ में तुरंत आ जाएगा कि देखिए जैसे मैं इस तरीके से बना देता हूं, है ना, अभी हमने बॉन्ड लाइन सीखा था, तो चार कार्बन का मैंने ओपन चेन बनाया। अगर इसी चार कार्बन को मैं साइकिल में ला करके रख दूं, है ना, साइकिल मतलब समझते हो, यहां वाला पोर्शन, ये वाला पॉइंट इससे जोड़ दूं, ये कार्बन इससे इस कार्बन के साथ बॉन्ड बना ले, तो इस तरह साइक्लिक बनेगा। तो ये है साइक्लिक और ये है एसाइक्लिक, ध्यान रखेंगे, बस इतनी बात है। एसाइक्लिक के अंदर दो तीन दो चीजें दिखेंगी, एक तो सैचुरेटेड होगा, एक अनसैचुरेटेड। और क्या होता है इन पर चर्चा हमने कर ली है। अच्छा जी, यहां पे हमने क्या चर्चा करी थी, जैसे हमने वहां चर्चा करी थी, मान लो चार कार्बन की एक चेन है, चार कार्बन कहां है, एक दो तीन चार। यहां पे कैसे करेंगे भैया, यहां पे अगर आप चार कार्बन बना रहे हो तो कहीं पे आप क्या कर सकते हो, डबल बॉन्ड, या आप ऐसा कर सकते हो कि भैया आप क्या करिए ट्रिपल बॉन्ड बना दीजिए। हालांकि जब भी ट्रिपल बॉन्ड बनता है तो सीधा सीधा बनता है, लेकिन कोई बात नहीं, भी फिलहाल के लिए बना देते हैं, ठीक है जी। डबल या ट्रिपल बॉन्ड ये कहां पे कंसीडर होंगे, अनसैचुरेटेड में, और ये भाई साहब सैचुरेटेड में। आइए अगला बातचीत करेंगे। यहां पर देखिए साइक्लिक के अंदर भी दो पार्ट है, एक है एलिसाइक्लिक, दूसरा है एरोमेटिक। एरोमेटिक के बारे में जो बातचीत है वो general organic chemistry में ध्यान से की जाएगी, तो इस पर चर्चा हम आज नहीं करेंगे, लेकिन आज जो हमारे चर्चा का विषय है वो एलिसाइक्लिक है। एलिसाइक्लिक को ध्यान से देखें तो लिखा है एलिसाइक्लिक। एलिसाइक्लिक का मतलब समझना, एलिस से मतलब हो गया एलिफैटिक टाइप का, एलिफैटिक टाइप का, और लेकिन वो कैसा है, साइक्लिक है। एलिफैटिक टाइप का लेकिन वो साइक्लिक है। जैसे मान लीजिए ये वाला है ना, एलिफैटिक टाइप का मतलब क्या होता है, आप कहेंगे सर एलिफैटिक का मतलब तो ओपन चेन होता है। मतलब ये है कि सिंपली इसको क्या कर दिया जाए, अगर इस तरीके से रिंग के फॉर्म में प्रेजेंट करें तो इसको कहते हैं एलिसाइक्लिक। That's it. आप समझ में आएंगे, एग्जांपल देंगे और समझ में आएगा। एलिसाइक्लिक दो हिस्से में डिवाइड होता है, पहला है होमोसाइक्लिक और दूसरा होता है हेट्रोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक में देखें क्या है, होमो का मतलब होता है कहीं भी होमो शब्द दिख जाए उसका मतलब सेम होता है, सेम। होमोसाइक्लिक का मतलब समझना क्या होगा, जहां पे सारे कार्बन हाइड्रोजन ही हों उसको कहते हैं होमोसाइक्लिक। लेकिन हेट्रोसाइक्लिक का मतलब कार्बन के अलावा अगर कोई साइकिल में मिल जाए उस रिंग में, साइक्लिक का मतलब क्या है, उस रिंग में अगर कार्बन के अलावा कोई और एलिमेंट प्रेजेंट है तो उसको कहते हैं हेट्रोसाइक्लिक। और होमोसाइक्लिक का मतलब जहां पे सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन्स प्रेजेंट हों। मेनली यहां पे कार्बन पे बातचीत और चर्चा होती है। एग्जाम्पल देखना चाहें तो यहां पर मैं कह सकता हूं कि देखो भैया चार कार्बन की जो एक चेन है ये साइक्लिक वाली है ना, साइक्लिक चेन जो दिख रही है इसको हम बल्कि साइक्लिक चेन कहने के बजाय हम सिंपल सा बोलते हैं ये जो साइक्लिक कंपाउंड है यही होमोसाइक्लिक है। लेकिन इसी होमोसाइक्लिक में एक कार्बन के बजाय यहां नाइट्रोजन लगा दिया जाए तो नाइट्रोजन पर क्या प्रेजेंट है, एक हाइड्रोजन, इस तरीके से, क्योंकि वैलेंसी हमें चेक करनी होती है तो इस तरीके से नाइट्रोजन क्या करता है, तीन बॉन्ड बनाता है। तो अब क्या दिख रहा है इसमें, क्या है, कार्बन है, कार्बन है, कार्बन है, कार्बन, यहां सब कार्बन है, लेकिन यहां देखिए एक दो तीन कार्बन लेकिन एक नाइट्रोजन है। तो कार्बन के अलावा अगर कोई एटम कहां मिल जाए, अरे भैया ध्यान से सुनिएगा, रिंग में मिल जाए तो हम उसको कहते हैं हेट्रोसाइक्लिक। तो हेट्रो मतलब कार्बन से अलग कोई एलिमेंट, जैसे कि बहुत कुछ हो सकता है, जैसे आप नाइट्रोजन ले लीजिए, है ना, ऑक्सीजन ले लीजिए, सल्फर ले लीजिए, ऐसी कोई चीज हमें यहाँ पे दिखाई देती है कार्बन की जगह पर। ऐसा नहीं है कार्बन नहीं रहेगा, कार्बन तो रहेगा ही रहेगा, उसके साथ जो है इनमें से कोई कुछ हो सकता है, ठीक है। तो इसको बहुत रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, जस्ट जानना है कि इसका मतलब क्या होता है, आगे आपको ये सब डिटेल में पढ़ना होता है। आइए चर्चा का विषय बनाएंगे।
देखो ये वाला पार्ट तो हम जीओसी में सीखेंगे, ठीक है। अब अगला पार्ट है IUPAC Nomenclature. यहां से शुरू हो रहा है कि आप किसी कंपाउंड का जब नाम लिखेंगे तो वो कैसे लिखेंगे, उसका क्या तरीका है, समझिएगा। जैसे मैं आपसे पूछूं, ध्यान सुनिएगा इस लाइन को, जैसे मैं पूछूं कि आप कहां के हैं, आपका घर कहां पड़ता है, तो आप क्या बताते हैं, आपका बर्थ प्लेस बताते हैं, जहां आप पैदा हुए हैं उस गांव का नाम बताते हैं। तो वो जो गांव का नाम है उसको आप समझिए वो वर्ड रूट है। वो क्या है, वर्ड रूट है। किसके केस में, किसके केस में भैया, Organic कंपाउंड्स के केस में। तो वर्ड रूट है। पहले आपने गांव का नाम बताया, ठीक है जी, या आप समझिए आपने अपना नाम बताया। अब इसके बाद अब आपके गांव में प्रचलन है कि आपका पूरा नाम ऐसे लिखा जाएगा कि आपके इस गांव का नाम जो है आपके साथ जुड़ेगा, आपके जिले के साथ जुड़ेगा, आपके प्रदेश के साथ जुड़ेगा, आपके देश के साथ जुड़ेगा। इस तरीके से मान लीजिए एक प्रथा है, ठीक है जी। तो यहां पर कुछ ऐसा है, बीच में लिखते हैं वर्ड रूट, यहां लिखते हैं वर्ड रूट के पीछे सफिक्स लिखा जाता है। सफिक्स का एक्चुअली मतलब ही होता है कि किसी नाम के पीछे लिखा जाने वाला, that is suffix. Suffix कितने लगेंगे, दो लगेंगे। तो उस गांव में रूल है नाम के पीछे जो है क्या लगना चाहिए, दो सफिक्स लगना चाहिए। और उस गांव का रूल है कि भैया वर्ड रूट के पहले दो प्रीफिक्स लगना चाहिए, जैसे श्री श्री एक हजार आठ समथिंग टाइप, ठीक है। ऐसे ही वो कह रहे हैं दो प्रीफिक्स लगना चाहिए और दो सफिक्स लगना चाहिए। ये खोपड़ी में टिक गया, इसमें कोई बड़ी बात तो है ही नहीं। अच्छा, मतलब जैसे इसमें से आप कह सकते हैं ना, इनमें से कोई आपका एक नाम होगा, जैसे मान लीजिए आपका नाम श्याम है तो आपका नाम श्याम लिख दिया, इसके बाद आपके गांव का नाम लिखा, उसके बाद प्रचलन के हिसाब से यह है कि आप अपने पापा का नाम यहां लिखेंगे सफिक्स में। फिर आपको बताया गया कि वर्ड रूट के आगे जो ये लिखा हुआ जस्ट पहले लिखा हुआ है, वहां आपको अपने जिले का नाम लिखना है, उसके बाद आपको अपने स्टेट का नाम लिखना है। तो इस तरीके से पता चल जाएगा कि आप कहां रहते हैं। तो इस तरीके से नाम में ही घुसा दिया इसे, ठीक है जी। अच्छा, अब समझना, वर्ड रूट के जस्ट पीछे, वर्ड रूट के जस्ट पीछे जो सफिक्स है उसको कहते हैं प्राइमरी सफिक्स। वर्ड रूट से जस्ट पहले जो प्रीफिक्स है दैट इज वन डिग्री या प्राइमरी प्रीफिक्स, क्योंकि आगे लिखा है। अच्छा, नाम से दूसरे नंबर पर जो है दैट इज सेकेंडरी सफिक्स, और नाम से आगे जो लिखा है उसको कहते हैं सेकेंडरी प्रीफिक्स। स्वागत है आप सभी का, इतना ही जानना था। किसी भी, किसी भी कंपाउंड का IUPAC नाम लिखना है तो ये पांच चीजें बता दीजिए, पूरा नाम कंप्लीट हो जाएगा। अब प्रश्न ये है कि ये लोग किसके बारे में बताते हैं? सर आपकी बात तो हमें समझ में आ रही है, लेकिन ये लोग हैं क्या?
है? आपने तो लिख दिया सफिक्स प्रीफिक्स, हमारे दिमाग में कुछ आ नहीं रहा है। अरे बालक ऐसा होगा ही नहीं कि ना आए। देखिएगा ये जो वर्ड रूट है ये बताता है, ये बताता है number of carbon, number of carbon in main chain. सुनते जाइएगा, आगे सब कुछ एक्सप्लेन होगा कि मेन चेन क्या होता है। अभी बस सुनना है, नोट करना है। क्या है? Number of carbon in main chain, word root के थ्रू देख के पता चलेगा। अब है क्या कि आपके बिहेवियर, आपके पैटर्न्स आपके लिए, मान लीजिए ऐसा समझो यार, आपके घर में कोई रिश्तेदारी आई है, मान लो आपके लिए ही आई है, तो आपके बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं, तो वो आपका नाम ध्यान से पढ़ रहे हैं, पहले वो देख रहे हैं वर्ड रूट, तो आपको पता चला number of carbon in main chain. ठीक है, अब वन डिग्री सफिक्स देख करके ये पता चला कि आप जो है सैचुरेटेड हैं या अनसैचुरेटेड हैं। समझिए क्या होता है सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड। आप सैचुरेटेड हैं या अनसैचुरेटेड हैं, ये बात पता चलेगी वर्ड रूट के पीछे लिखे हुए चीज से, जस्ट पीछे। इसके बाद आता है one degree one sorry two degree suffix. Two degree suffix बताता है principal, P R I N C I P L E, principal functional group, principal functional group. समझाता हूं ये क्या है। जैसे ऐसे समझना, हर आदमी का अपना एक करेक्टर होता है और कुछ इंटेंस करेक्टर होता है जिसको देख करके आदमी जज किया जाता है कि यार ये आदमी बहुत बढ़िया है, बहुत प्यार से बोलता है। ठीक है, तो जो समझना ध्यान से, जो आपके मेन करेक्टर्स हैं वो आपको कहां लिखे हुए दिखेंगे, सेकेंडरी सफिक्स में। और एक्चुअली आप देखोगे जितना भी Organic कंपाउंड है उसके सेकेंडरी सफिक्स से हम ज्यादातर क्या करते हैं, उस मॉलिक्यूल के बिहेवियर, उनके पैटर्न के बारे में पता करते हैं। तो इसलिए लिखा जाता है प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप। समझाता हूं, वहां पे कुछ ग्रुप ऑफ एटम्स होंगे, मॉलिक्यूल में कुछ ग्रुप ऑफ एटम्स होंगे जो कि मॉलिक्यूल के फंक्शन के बारे में समझाते हैं कि मॉलिक्यूल का बिहेवियर कैसा, उसका पैटर्न कैसा। अभी सुनना है, आगे सब कुछ डिटेल में दोबारा बताऊंगा, लेकिन अभी जस्ट सुन लो, बर्दाश्त करो जो बता रहा हूं। ठीक है, अब बात आती है प्राइमरी प्रीफिक्स की। प्राइमरी प्रीफिक्स को देखकर यह पता चलता है कि कंपाउंड जो है साइक्लिक है या एसाइक्लिक है, ठीक है, मांगलिक है या नॉन मांगलिक पर्सन है, ये पता चलता है वन डिग्री प्रीफिक्स को देख करके। अच्छा, एंड टू डिग्री प्रीफिक्स को देख करके ये पता चलता है कि उसके पास कैसे दोस्त हैं, कैसे दोस्त हैं। दोस्तों का पैटर्न बिहेवियर देख करके थोड़ा अंदाजा लग जाएगा कि ये नालायक कैसा होगा। अच्छा जी, अब शादी करने आया है कोई तो सब कुछ देखेगा ना जी। हाँ, तो यहां पर लिखा है सेकेंडरी प्रीफिक्स। तो सेकेंडरी प्रीफिक्स जो होगा वो किसके बारे में बताता है, सब्स्टिट्यूएंट सब्स्टिट्यूएंट के बारे में बताता है। सब्स्टिट्यूएंट क्या होते हैं बताऊंगा। आपके, आपसे जुड़े हुए लोग, आप ही मेन आदमी हो, आप ही मेन शख्स हो, तो मेन चेन आप हो, मेन चेन आप हो, आपका, आपके साथ जुड़ा हुआ जो होगा उसको कहते हैं सब्स्टिट्यूएंट, आपका दोस्त कहते हैं। सर ये सब होगा, इसके बाद जो है हमें जो है दहेज भी मिलेगा। हे नालायक प्राणी, अभी तक इसी में जी रहे हो क्या कि दहेज लेना है? अरे भैया बुरी प्रथा है, कृपया इन सबसे दूर रहिएगा, आगे पढ़ लिख लें। लड़कियों को भी यही कह रहा हूं कि इतनी मेहनत करो कि किसी नालायक लड़के की इतनी औकात, इतनी ताकत ना हो कि तुमसे या तो आपके पिताश्री से वो दहेज मांग सके, पहली चीज। दूसरा, हे नालायक बच्चों, मतलब लड़कों को कह रहा हूं, अगर तुम अभी भी ये सब दहेज मांगने के प्रथा में आज भी विश्वास करते हैं तो भैया जी आप कितना भी पढ़ लीजिए, आपके नेचर में संस्कार उतरा ही नहीं है, शिक्षा जो है आचरण में नहीं आई है। ठीक है जी, ध्यान रखिएगा इस बात का। इतनी अच्छी चीज नहीं है जो आप समझते हैं कि अरे हम तो एक दिन में अमीर होंगे। अरे नालायक, ऐसा करियो मत कभी जीवन में। ठीक है, तो आपको क्या समझ में आया कि IUPAC Nomenclature लिखने के लिए ये पांच चीजों की जरूरत पड़ती है और ये क्या हैं इनके बारे में डिटेल्ड आइए जानकारी लेते हैं। जानकारी के तहत हमें क्या पता चलेगा, देखिएगा, नोट डाउन करें। वर्ड रूट क्या बताता है, number of carbon atom present in the main chain. उसी बात को एक थोड़ा सा और समझते हैं ना जी, इतने से काम थोड़ी ना बनेगा। आइए देखते हैं, अगर मेन चेन में एक कार्बन है, अगर मेन चेन में एक कार्बन है तो वहां पर वर्ड रूट क्या होगा, मैथ होगा। ठीक है, अगर दो होगा तो हम कहते हैं एथ होगा। अरे सर ये बता रहे थे क्या आप वर्ड रूट, ये तो मैं टेंथ से जानता हूं। हाँ नालायक प्राणी, बात यही कर रहा था मैं। ठीक है, मैथ एथ, इसके बाद आता है प्रोप, इसके बाद फोर, इसको कहते हैं ब्यूट। कई लोग सोचेंगे ये लिखा है बट, नहीं रे बाबा, ये है ब्यूट। पांच में क्या होगा, पांच में है पेंट, छह में कहते हेग्स, सात में कहते हेप्ट, हेप्ट, एट में कह देते ऑक्ट, ऑक्ट, नाइन में कहते हैं नोनेन, समझ लेना है ना, नॉन है ना। इसके बाद क्या होगा, दस, दस को कहते हैं डेक, दस को कहते हैं डेक। आप समझिए, एक आध दो और जान लीजिए, कभी किसी का दिमाग खराब हो गया तो वो ये भी पूछ सकता है कि अगर ग्यारह कार्बन हुए तो अब क्या कहेंगे, ग्यारह रुपया चढ़ावा देना पड़ा तो क्या नाम लिखेंगे, हम कहेंगे देखो भैया ग्यारह होता क्या है, ग्यारह होता है दस धन एक, तो हम लिखेंगे एक के लिए अन, एक के लिए हम क्या लिखते हैं अन, तो इसको लिखते हैं अनडेक, अनडेक क्या लिखते हैं, अरे बोलो भाई अनडेक। सर ये अन वन को बता रहा है, ये कहाँ पढ़ा था हमने, ये आपने पीरियोडिक टेबल में पढ़ा होगा जब एलिमेंट्स का नाम हम देख रहे थे one zero one two one one eight तक का, तो उसमें पढ़ते हैं। अच्छा ये बात यहां यूज कर दी आपने। इधर देखिए ट्वेल्व को हम क्या कहेंगे, ट्वेल्व को हम कहेंगे टेन प्लस, अरे बोल भाई टेन प्लस टू जिसमें तुम जाने वाले हो जल्द ही, टेन प्लस टू ना, तो हम टेन को क्या कहते हैं? डेक। और ये क्या लिखा है? टू। टू को हिंदी में क्या कहते हैं? दो। क्या कहते हैं? दो। तो यहां लिखिए दो डेक, दो डेक मतलब दो और दस जोड़ लीजिए तो हो जाएगा दो डेक। ये मेरा तरीका ऐसा नहीं कि IUPAC ने ऐसा सोचा है, ठीक है, ऐसे तुम्हारी खोपड़ी में याद रहती हैं बातें। अच्छा, तो ये बात हो गई किसकी? Number of carbon in main chain, जिसको कहते हैं वर्ड रूट। अच्छा जी, ये पता चल गया सर। अगला प्राइमरी सफिक्स, नाम के जस्ट पीछे लगने वाला क्या बताता है? It indicates the saturation और unsaturation existing in the main chain, है या नहीं है उसके बारे में पता करते हैं। देखिए इतने प्राइमरी सफिक्स आपको मिलेंगे, बहुत से आप परिचित हैं, ऐसा नहीं आपको कोई नया पढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है, सब पुरानी बातें कर रहा हूं। एन, एल्केन सुना होगा जीवन में, हाँ सर सुना है। तो जैसे देखिए एल्केन में यहां पर आपको कार्बन कार्बन की सिंगल बॉन्ड की चेन मिलेगी, ठीक है, तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे? एन लिखेंगे। अगर कार्बन कार्बन की डबल बॉन्ड दिख जाती है, कार्बन कार्बन का डबल बॉन्ड दिख जाता है मेन चेन में, तो वहां ईन लिखेंगे। अगर डाई ईन, डाई का मतलब होता है दो, ध्यान देंगे भैया, डाई का मतलब दो, ईन का मतलब होता है भैया यही डबल बॉन्ड। तो दो डबल बॉन्ड अगर कहीं नजर आते हैं, कृपया ध्यान देंगे, अगर दो डबल बॉन्ड नजर आएंगे तो तभी जाके डाई ईन शब्द यूज होगा, डाई ईन। अच्छा, ये है आइन, आइन का मतलब होता है वहां पे कहीं ना कहीं कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड जरूर होगा। अच्छा, डाई आइन, ये क्या है? डाई आइन, ठीक है, डाइन नहीं बोलेंगे सर, मेरी बहन का नाम मत लीजिए, अरे नहीं भाई मैं नहीं ले रहा हूं, बस मैं बता रहा हूं कि डाई आइन लिखा है। तो क्या कहना है ये सुनिएगा, किस तरीके से हम कहेंगे कि ट्रिपल बॉन्ड, एक ट्रिपल बॉन्ड, तो मान लीजिए एक पॉइंट यहां है, इसको कनेक्ट कर दीजिए। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि अगल बगल होना जरूरी हो, हो सकता है बीच में कोई कार्बन हो, तब भी उसको डाई आइन शब्द से ही नवाजा जाएगा, ठीक है जी। अरे समझ गए का? नहीं समझे, कोनो बात नहीं, दोबारा बता देंगे। देखिए अगर आपको दो डबल बॉन्ड दिख जाए, कोई जरूरी नहीं आसपास हो, बीच में कार्बन तीन कार्बन हो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। बस अगर आपके मॉलिक्यूल में तीन कार्बन सॉरी तीन बॉन्ड वाले दो लोग नजर आ गए, मतलब तीन जो है बॉन्ड वाले जो होंगे उसको कहते हैं ट्रिपल बॉन्ड। तो अगर वहां पर ट्रिपल बॉन्ड मौजूद है दो, तो कहते हैं डाई आइन। डाई मतलब दो, आइन। समझ गए बात? अरे बोल रहे बालक, क्या बोला मैंने? Di yne. I hope आपको यहां तक में आनंद आया होगा। कुछ भी नहीं है, बहुत आसान सा है, ठीक है। आगे और अच्छे से एक्सप्लोर करेंगे।
सेकेंडरी सफिक्स नाम के पीछे के पीछे लगना है भैया। अच्छा, सेकेंडरी सफिक्स में लिखा है it is used for the principal functional group, वो तो बताया था मैंने, ठीक है। आइए देखते हैं फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, उसका मतलब क्या होता है, ठीक है। मैंने बताया था कुछ group of atoms, group of atoms जो कि मॉलिक्यूल के फंक्शन के लिए जिम्मेदार हैं, उनके बिहेवियर के लिए जिम्मेदार हैं, ज्यादातर उसी को फंक्शनल ग्रुप बोला जाता है। तो भैया अंग्रेजी पढ़िए, group of atoms that is responsible for the most of functions of molecule is known as functional group. Example के तौर पे बताऊंगा, ऐसे ऐसा नहीं है कि भाग के कहीं हमें जाना है। आप जानते होंगे कि अगर OH जोड़ दिया जाए, ये बात हम पढ़ लेते हैं टेंथ तक, तो हम कहते हैं ये अल्कोहल है। इस अल्कोहल का मैक्सिमम रिएक्शन, मैक्सिमम इसके केमिकल प्रॉपर्टीज और इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी जैसे बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट, वो ज्यादातर डिपेंड करता है इसके ऊपर, इसके ऊपर। इसका मतलब ये जो है इस मॉलिक्यूल का फंक्शनल ग्रुप है। इस तरीके से ये जो है फंक्शनल ग्रुप है। कृपया ध्यान देंगे, इसको हम क्या कहेंगे, फंक्शनल ग्रुप। क्यों कह रहा हूं ये मैं, क्योंकि मैं ये, ये जानता हूं कि भैया जी कुछ ग्रुप में कुछ एटम्स का कुछ ग्रुप ऐसा होता है मॉलिक्यूल के अंदर जो पूरे मॉलिक्यूल के बिहेवियर का ज्यादातर हिस्सा उसी के थ्रू गवर्न होता है, उसी के थ्रू पता चलता है, ठीक है। तो इस पूरे में ये थोड़ा मॉलिक्यूल पर, मतलब ऐसा समझो कि मॉलिक्यूल के प्रॉपर्टीज पर कम असर डालते हैं, लेकिन ये सबसे ज्यादा असर डालते हैं। इसका मतलब ये जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का जो ग्रुप है, O और H का जो ग्रुप है, ये फंक्शनल ग्रुप कहलाएगा, क्योंकि ये मॉलिक्यूल के फंक्शन, उसके बिहेवियर, उसकी प्रॉपर्टीज के लिए ज्यादा जिम्मेदार हैं। समझ में बात आ गई। अब सर ऐसे कितने फंक्शनल ग्रुप हमें पढ़ने होते हैं? हमें जो है टोटल फंक्शनल ग्रुप जो पढ़ने हैं दैट इज बारह फंक्शनल ग्रुप। अब इनके नाम याद होने चाहिए, इनकी बहुत सारी चीजें हैं, वो आगे आपको धीरे धीरे मैं बताता जाऊंगा, उसको कृपया याद करने की कोशिश करें। एक बात मैं अभी से क्लियर कर देता हूं, ये बारह चीजें याद ही करनी पड़ती हैं, उसका कोई तरीका नहीं है। कैसे करेंगे, धीरे धीरे उसको आप पहले धीरे धीरे लर्न करिए, याद हो जाए तो कोशिश फिर ये करिए कि उसको लिख लिख करके याद करिए। कम से कम पांच से छह बार अगर आप इसको लिखेंगे तब आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। और एक बार लिख लेंगे और इसके बाद देखिए प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जो आगे कराऊंगा फिर आसान हो जाएगा। नो डाउट ये याद करना पड़ता है, मैं आपको भ्रम में नहीं डालना चाहता, तो जान लीजिए यहां पर। आइए देखते हैं, हमें किसी भी फंक्शनल ग्रुप का सफिक्स और प्रीफिक्स पता होना चाहिए। फंक्शनल ग्रुप का सफिक्स और प्रीफिक्स पता होना चाहिए, ये चीजें हमें क्रमशः याद करनी है। मतलब पहले कौन आएगा, दूसरा कौन आएगा, तीसरा कौन आएगा, चौथा कौन आएगा, बारहवां कौन आएगा, ये बातें याद होनी चाहिए और ये धीरे धीरे याद हो जाती है। कहीं डरिएगा मत कि सर ये क्या चीज लेकर के आ गए। आइए देखते हैं, अगर लिखा हो R C double O H, तो इसमें जो सी डबल ओ एच ग्रुप है, ये ये सी डबल ओ एच ग्रुप, इसको कहते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। इसका जनरल नाम होता है कार्बोक्सिलिक एसिड, और उसके लिए एक दूसरा सफिक्स यूज किया जाता है, दैट इज ओइक एसिड। तो मेरे साथ याद करिए अभी क्या बोला जा रहा है, अगर सी डबल ओ एच ग्रुप कहीं दिखे तो वहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड या ओइक एसिड जैसा शब्द यूज किया जाएगा जस्ट आपके वर्ड रूट के बाद। लेकिन अगर कभी मौका मिला प्रीफिक्स बनाने का तो वो प्रीफिक्स कार्बोक्सी बनेगा। तो याद क्या करना है कि R C double O H का प्रीफिक्स होता है carboxy, R C double O H का सफिक्स होता है oic acid and carboxylic acid. ये धीरे धीरे याद होगा, एक दिन में, एक दिन का काम नहीं है, प्रैक्टिस से आएगा ये, ठीक है। हाँ, डरिएगा नहीं कि आज ही याद करना जरूरी था। अगला देखना R S O three H, तो यहां पर देखना, सॉरी हाँ एस ओ थ्री एच, तो ये क्या है, सल्फोनिक एसिड। SO3H को कहते हैं सल्फोनिक एसिड और इसका प्रीफिक्स होता है सल्फो। क्या होता है, सल्फो। तो अगर SO3H मिल जाए तो कहिए सफिक्स होता है सल्फोनिक, प्रीफिक्स होता है सल्फो। इसी तरीके से ये देखो कैसे लिखा है, C double bond O, O C double bond O, ये कहलाता है भैया दी एनहाइड्राइड। क्या कहलाता है, एनहाइड्राइड। तो इसको सिंपली कभी-कभी एनहाइड्राइड यूज करेंगे और कब हम कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड यूज करेंगे मैं आगे बताऊंगा। फिलहाल आपको ये याद करना है कि ऐसी शकल के लोग दिखें तो उनको हम एनहाइड्राइड घोषित करेंगे और इनके लिए एनहाइड्राइड के लिए कोई प्रीफिक्स नहीं होता। आप आगे पढ़ेंगे तो आप खुद समझ जाएंगे क्यों नहीं होता, अभी फिलहाल जान ले। ये देखो क्या है, सी डबल ओ ओ आर, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ईस्टर, इसको नाम देते हैं ईस्टर। और ईस्टर को जब लिखते हैं सफिक्स में तो उसको कहते हैं कार्बोक्सिलेट या एल्केनोएट, कार्बोक्सिलेट या एल्केनोएट बोलते हैं। और इसके लिए देखें प्रीफिक्स दो यूज किया जाता है, एक प्रीफिक्स है कार्बोक्सी सॉरी एल्कोक्सी कार्बोनिल, दूसरा होता है एल्केनॉइल ऑक्सी। तो भैया जी ये याद करना पड़ेगा, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है, बट धीरे धीरे याद होगा, ये भी मैं बताता हूं, एक दिन में किसी को याद नहीं हुआ है आज तक, ठीक है, सबने कोशिश करी, धीरे धीरे याद हो गया। इसको जनरल नाम, जनरल जिंदगी में ईस्टर कहते हैं, ईस्टर कहते हैं, ठीक है जी। तो ये ईस्टर है सी डबल ओ ओ आर, जिसके लिए एल्केनोएट या कार्बोक्सिलेट जैसा शब्द यूज होगा सफिक्स में, लेकिन प्रीफिक्स इसके दो नजर आते हैं, एक होता है एल्कोक्सी कार्बोनिल और दूसरा होता है एल्केनोइल ऑक्सी। कब क्या यूज करना है ये सब बात की बातें, अभी फिलहाल खोपड़ियों में बात टिकनी चाहिए। अगला सुनिएगा, सी ओ एक्स लिखा हुआ है, एक्स क्या है यहां पर, एक्स क्या हो सकता है, एक्स यहां पर फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है और आयोडीन हो सकता है। इसका मतलब एक्स क्या है, हेलोजन है, है ना। अपने एक्स के चक्कर में ना पड़े क्योंकि अभी आपकी ताकत बनाने की है नहीं, ठीक है जी, पहले बनाना पड़ता है तब कोई एक्स बन पाता है। अच्छा जी, तो जो यहां पर लिखा है सी ओ एक्स, वहां पे आपको कहना है कि ये क्या है, ये ऑयल हैलाइड है या हम इसको कहते हैं कार्बोनिल हैलाइड। तो याद रखें, ये देखिए कार्बोनिल, सीओ को कहते हैं कार्बोनिल और इसको कहते हैं हैलाइड। तो ये है कार्बोनिल, ये है हैलाइड, इस तरीके से याद करें, या ऑयल हैलाइड, ये दोनों याद करना पड़ेगा। फिर इसको अगर हम प्रीफिक्स में देखें तो हम इसको हेलो कार्बोनिल, हेलो कार्बोनिल, कैसे हो आप सभी लोग, तो ये है हेलो कार्बोनिल, ठीक है जी।
अब देखो इसको सीक्वेंस में कैसे खोपड़ियों में टिकाना है, सुनिएगा मेरे साथ ध्यान से। ये भी एसिड है, ये भी एसिड है, ध्यान सुनिएगा, ये भी एसिड है, ये भी एसिड है। तो ये है मम्मी पापा। कौन से मम्मी और पापा? मान लीजिए किसी को, चलो मान लो घर में मम्मी की चलती है, मान लो कि घर में मम्मी की चलती है, ठीक है जी, घर में मम्मी की चलती है। तो देखो भैया ये जो दोनों एसिड हैं उसमें जहां कार्बन प्रेजेंट होगा वही जो सीक्वेंस में नंबर वन पर आएगा, ठीक। जहां दूसरा एसिड है वहां पे देखिएगा वो भैया क्या होगा, वो दूसरे नंबर पे आएगा। जो दूसरा एसिड है, दूसरा एसिड है और जहां कार्बन नहीं है उसको हम दूसरे नंबर पे रखेंगे। सर आपने कार्बन वाले को एकदम ऊपर क्यों रखा? ऐसे समझो यार organic chemistry की बात चल रही है और organic chemistry में सिर्फ कार्बन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कार्बन का ही पूरा खेल है, तो इसलिए हम इसको पहले नंबर पर रख रहे हैं। तो ये हमारी खोपड़ी में टिक गया। ये ऐसे कुछ इलॉजिकल लॉजिक्स सेट करेंगे, अपने आप याद हो जाएगा। अब देखो ये क्या है, ये ये तो मम्मी पापा है, ये इनके सुपुत्र हैं। ये क्या है, इनके सुपुत्र हैं। तो सुनिएगा सुपुत्र को ध्यान से। ये देखो शकल से देखने में बड़े लग रहे हैं, तो सबसे बड़ा भाई है, इससे छोटा ये है, इससे छोटा ये है। ये देखो सीओ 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 सब में कॉमन है, तो ये पार्ट इतना बड़ा है, इसका मतलब ये बड़ा भाई है, तो बड़े भाई को तीसरे नंबर पे रख दिया। छोटा इससे छोटा है ये, तो ये हो गया चौथे नंबर पे। ये भाई साहब उससे भी छोटे हैं, तो पांचवा हो गया यहां पे। क्या आपको ये सीक्वेंस खोपड़ी में टिकी? सर ये तो लग गया दिमाग में, आ गया कि भैया दो एसिड थे, एक को मैंने मम्मी पापा बना दिया और इसके बाद एक बड़ा बेटा, एक उससे छोटा, एक सबसे छोटा है। तो पांच लोग फिलहाल याद करिए, अभी फिलहाल पांच याद करिए, बिना पांच याद किए आप आगे समझ नहीं पाएंगे। कृपया इन पांच को अपनी खोपड़ियों में बसाने की कोशिश करिएगा। सर बस जाएगी, आगे आप बात करिए। आइए अगला देखते हैं। अब हमें बात कितनी करनी है, बारह की भी तो पांच ही करिए जी। आइए अगला देखते हैं। अगला है सी ओ एन एच टू, इसी तरीके से याद करना, ठीक है। सी ओ एन एच टू है, इसके बाद समझना पांच तक का वो एक परिवार खत्म हो गया, एक परिवार खत्म हो गया मतलब मरा नहीं है, उसको छोड़ दिया हमने कि भैया आप समझ में आ गया। एक दूसरा परिवार हमने शुरू किया। इस परिवार की बात करें तो समझना लिखा है सी ओ एन एच टू, इसको कहते हैं एमाइड, इसको कहते हैं एमाइड ग्रुप। सी ओ एन एच टू को कहते हैं एमाइड ग्रुप, और इसके लिए सफिक्स क्या क्या यूज हो सकते हैं, एमाइड या कार्बोएमाइड, ठीक है, एमाइड या कार्बोएमाइड, है ना। अगला प्रीफिक्स क्या है, कार्बेमोइल। देखो भैया थोड़ा अजीब सा है लेकिन इसका प्रीफिक्स हमें याद करना पड़ेगा, दैट इज कार्बेमोइल, ठीक है। अगला क्या है भैया, अगला है R C triple bond N, तो इसको कहते हैं नाइट्राइल या कार्बोनाइट्राइल या इसी को साइनो कहते हैं, ठीक है, इसका प्रीफिक्स साइनो होता है। अब इन दोनों को आपस में याद करने का तरीका समझाता हूं। देखो ये जो भाई साहब हैं इनमें से अगर ये ऑक्सीजन और ये दो हाइड्रोजन, मतलब कि यहां से अगर वाटर हटा दिया जाए, एच टू ओ मतलब क्या होता है वाटर, अगर ऊपर वाले में से वाटर हटा दिया जाए तो उसके नीचे वाला अपने आप दिख रहा होगा आपको। देखो H2 हटा दो, ऑक्सीजन हटा दो, अगर ऑक्सीजन हटाओगे, दो हाइड्रोजन हटाओगे तो कार्बन की दो वैलेंसी यहां खाली होगी, नाइट्रोजन की दो वैलेंसी खाली होगी, फिर ये दोनों आपस में डबल बॉन्ड बना देंगे। तो इस तरीके से, इस कॉन्सेप्ट से, इस तरीके से आप याद कर लीजिए। और एक्चुअली आगे चल के जब आप रिएक्शन पढ़ते हो तो ये चीज देखने को मिलती है। फिलहाल आपको ये बात याद कराने के लिए मैंने इन तरीके के रिश्तेदारियों में इनको डाला है।
पीछे तक हमने पांच पढ़ा था, ये सिक्स्थ नंबर पर आते हैं, ये सिक्स्थ नंबर पर आते हैं, ये भाई साहब सेवेंथ नंबर पर आते हैं। ये सिक्स्थ पर है और सेवेंथ पर है। इनके नाम धीरे धीरे याद करने की कोशिश करें लिख लिख करके। अब अगली चीज क्या है देखेंगे, इसको कहते हैं सी डबल ओ एच। थोड़ा इसको सुना होगा आपने निश्चित रूप से, थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं जरूर पढ़ा होगा आपने टेंथ में, ये बात आती है, है ना। सी ओ एच अगर हो तो इसको कहते हैं एल्डिहाइड, इसका नाम होता है एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड में सफिक्स लिख दिया जाता है एल, ए एल, है ना, अल लिखा जाएगा, या इसी को कहते हैं कार्बल्डिहाइड। नॉर्मल जिंदगी में इसका नाम है एल्डिहाइड, और जब सफिक्स लिखते हैं तो उसको कहते हैं कार्बो, कार्बल्डिहाइड या अल लिख दिया जाता है। एल्डिहाइड की शुरुआत ए एल से ही तो होती है। अच्छा, अगर मैं प्रीफिक्स की बात करूं तो ऑक्सो या फॉर्मिल लिखा जाता है। कब लिखना है, कैसे लिखना है, बात की बात है। इसको कहते हैं कीटोन, ये एल्डिहाइड, ये कीटोन, तो कीटोन में आता है ओन, कीटोन में ओन, और यहां लिखते हैं ऑक्सो या कीटो, ऑक्सो या कीटो कहते हैं। अच्छा जी, अगली बात देखिएगा। अच्छा, ये सेवन तक पहुंच गए थे, अब ये हो जाएगा एट, एक मिनट भैया, एट, ये हो गया जनाब नाइन। देखिएगा, अब इसको पेयर पेयर में याद किया हमने, पांच लोगों को एक साथ कर दिया। अब देखो यार, एक बड़ी फैमिली है, बड़ी फैमिली में एक परिवार की बात हो गई, दूसरे परिवार में ये दो लोग हैं, ठीक है, इसमें से कोई मियाँ बीबी होगा, इनमें से कोई मियाँ बीबी होगा मान लो, तो ये ऐसा है, इनके बच्चे नहीं हैं, ठीक है जी। आइए आगे बढ़ते हैं, क्या क्या बोलना पड़ता है तुम्हें याद कराने के लिए यार, ठीक है। अब समझिए, ये छोटे मोटे लोग, ये छोटे मोटे लोग, इनकी शक्लें बहुत छोटी हैं, है ना, ये बहुत ज्यादा चुन्नू मुन्नू लोग हैं जो घरों में हैं, ठीक है जी। ये क्या है, ओ एच, एस एच और एन एच टू, ये इसी सीक्वेंस में याद करना है, ओ एच, एस एच और एन एच टू। जब देखो ओ एच ऑक्सीजन की फैमिली में कौन आता है, सल्फर, तो थोड़ी खोपड़ी में ये बात रखनी होगी कि ओ एच के बाद आता है कौन सा भैया, सल्फर वाला। अरे यार ऐसे समझो, जब आप ऑक्सीजन फैमिली लिखते हो कैसे लिखते हो, ऑक्सीजन सल्फर सेलेनियम ऐसे लिखते हो, तो ऑक्सीजन पहले आ रहा है, सल्फर बाद में आ रहा है, तो ऐसे समझ जाओ कि ओ एच पहले आएगा, एस एच बाद में आएगा। अच्छा, एक बात जो आप रटनी पड़ेगी दैट इज कि एन एच टू सबसे लास्ट में आता है। का, का भैया का कह रहे हो, यहां एन एच टू सबसे लास्ट में आता है। हम जो पीछे देख चुके हैं वो नंबर देख करके आते हैं एक बार। आ जाओ भैया, नंबर यहां नाइन था, कीटोन का नाइन है, तो भैया जी एक बात बताएं, ये क्या है, ये एल्कोहल है, ये एल्कोहल है, ओ एच एल्कोहल होता है। अगर एल्कोहल है तो भैया जी थोड़ा कोलाहल है, यहां पर ओ एल आ जाएगा। इसको प्रीफिक्स के तौर पर हाइड्रोक्सी कहते हैं। एल्कोहल लिखते हैं ना भैया, तो ओ एल लास्ट में आता है, वही यहाँ पे सफिक्स है, प्रीफिक्स इसका हाइड्रोक्सी है। अगली बात क्या है, ये है eleventh, that is S H. S H के लिए कहते हैं थायोल और इसको कहते हैं मरकेप्टो। क्या, मरकेप्टो। और भैया देख लीजिए last but not the least, भैया इनकी इज्जत करिएगा, बहुत पूछे जाते हैं, एन एच टू एमाइन या एमाइनो यहाँ पे प्रीफिक्स के रूप में याद कर पाएंगे। कृपया इनको याद करने की कोशिश करिएगा, इनके बिना हमारा भला नहीं होने वाला। एज सिंपल एज, ठीक है, बिना इनके कुछ नहीं होगा। अब आगे बात करते हैं, हमने बात करनी है भैया प्राइमरी प्रीफिक्स की। तो cyclo word is used for alicyclic compound. जैसे कि अगर मैं बात करूं, जैसे मैंने पीछे क्या कहा था, फोर मेंबर्ड एक क्या है, ये रिंग है। अब नाम लिखना यहीं से शुरू कर देते हैं ताकि आपकी बुद्धि खुले, नहीं तो लगेगा क्या क्या रटना पड़ रहा है, दिमाग खराब हो गया सर। यहां देखिए, यहां चार कार्बन की एक चेन है, चार कार्बन की एक क्या है, चेन है। तो चार कार्बन की एक चेन है, इसका मतलब आप कहना चाह रहे हैं इसके मेन चेन में, इसके मेन चेन, क्योंकि एक ही चेन है तो उसी को मेन चेन कहते हैं, तो इसके मेन चेन में कितने कार्बन है बताइए, गिन के बताइए कितने कार्बन है। सर गिन लेते हैं, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। यहां पे चार कार्बन, अगर चार कार्बन है तो चार कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या लिखा जाता है, वर्ड रूट होता है सर ब्यूट। क्या होता है, ब्यूट होता है। अच्छा जी, इतनी बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो, क्या कार्बन नंबर वन टू के बीच में कोई पाई बॉन्ड है? कहीं पर कोई पाई बॉन्ड नजर आ रहा है? सर कहीं कोई पाई बॉन्ड नहीं है। और जब पाई बॉन्ड नहीं है, सिर्फ सिग्मा होता है तो एल्केन बोला जाता है। इसका मतलब ब्यूट के पीछे एन आएगा, ब्यूट के पीछे क्या आएगा? अरे जनाब एन आएगा। तो ब्यूटेन से क्या पता चला? अरे ब्यूटेन से यह पता चला कि चार कार्बन मौजूद है और पता चला कि यहां पर कोई डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है क्योंकि यहां पर एन लगा है। अब इतनी बात समझ में आ गई। तो पहले मैंने क्या लिखा? पहले मैंने वर्ड रूट लिखा। कृपया ध्यान दें नालायक प्राणी लोग, कृपया ध्यान दें। पहले मैंने वर्ड रूट लिखा, इसके बाद मैंने क्या लिखा भैया? वन डिग्री प्रीफिक्स लिखा है ना, नहीं वन डिग्री सफिक्स, नाम के पीछे लिखा है ना, नाम के पीछे, तो वन डिग्री इसको क्या कहते हैं? सफिक्स कहते हैं। क्या हम टू डिग्री सफिक्स लिख पाएंगे नाम के पीछे और कुछ नहीं? क्यों? क्योंकि कोई भी फंक्शनल ग्रुप नहीं है। जो मैंने बारह फंक्शनल ग्रुप पीछे पढ़ाए हैं उनमें से कोई यहां मौजूद नहीं है, इसलिए नाम के पीछे अब कुछ नहीं लगने वाला है। अच्छा, लेकिन हमने कहा कि प्राइमरी प्रीफिक्स ये बताता है कि ये साइक्लिक है। तो एक बात बताओ, क्या ये साइक्लिक है? हाँ ये साइक्लिक है। और साइक्लिक अगर कोई कंपाउंड होगा तो नाम के जस्ट पहले साइक्लो लगेगा। क्या लगेगा मेरे भैया? साइक्लो लगेगा। तो कृपया ध्यान दें, ये क्या है? ये नाम के आगे जो आ रहा है इससे हमें ये पता चल रहा है कि ये साइक्लिक है, इसका मतलब ये प्राइमरी प्रीफिक्स है, ये प्राइमरी प्रीफिक्स है। क्या यहां पर कोई सब्स्टिट्यूएंट है? क्या इस मेन चेन पर कोई और ग्रुप लगा है? सर नहीं लगा है, इसका मतलब यहां पर सेकेंडरी प्रीफिक्स नहीं आएगा, तो इसलिए इसका नाम है साइक्लोब्यूटेन। That's it. कितना आसान है। इसी तरीके से आगे भी प्रैक्टिस करेंगे, आनंद आएगा। तकलीफ, दुख, समस्या पर कृपया ना लें। आइए अगली बात करते हैं।
सेकेंडरी प्रीफिक्स, नाम के आगे एक जो लगता है साइक्लो, उसके आगे जो लगेगा उसको कहते हैं सेकेंडरी प्रीफिक्स। समझिएगा, normal substituent and junior functional group. समझाऊंगा कि जूनियर फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, वो आगे समझेंगे। अभी फिलहाल आपको जानना है नॉर्मल सब्स्टिट्यूएंट क्या क्या होते हैं, देख लेते हैं। अगर कहीं आपको ए, ऐसे आर ग्रुप मिले तो उसको कहते हैं, कहने का तरीका है उसको एल्काइल ग्रुप। क्या कहते हैं इसको? एल्काइल ग्रुप। जैसे समझाता हूं जी, जैसे मान लीजिए एक एल्केन लिखता हूं और एल्केन में से मैं एक हाइड्रोजन हटा दूं तो वो बन जाता है एल्काइल। वो क्या बन जाता है जनाब? वो बन जाता है एल्काइल। कृपया ध्यान देंगे, यहां क्या बन गया? एल्काइल। जैसे, जैसे कृपया ध्यान दें, अगर मैं कहूं तो सी एच फोर क्या होता है? सर बहुत पहले से पता है कि सी एच फोर मीथेन है। इसका नाम हम लिख सकते हैं क्या? सर हम लिख देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसका नाम मीथेन है। मीथेन में से अगर एक हाइड्रोजन हटा दिया जाए, मीथेन में से अगर एक हाइड्रोजन हटा दिया जाए तो वो क्या होगा? एक बॉन्ड बनाना पड़ेगा और ऐसे सी एच थ्री। ये कहीं एज ए सब्स्टिट्यूएंट किसी मेन चेन में जाकर लग रहा होगा, इसलिए एक बॉन्ड बनाते हैं और सी एच थ्री लिखते हैं। अब इनका नाम क्या होगा? अगर इनका नाम मीथेन है तो इनका नाम मिथाइल होगा। क्या होगा? मिथाइल होगा। मिठाई नहीं जी, मिथाइल होगा। सिमिलरली अगर मैं आपसे ये कहता कि C two H six, C two H six क्या होता है? देखिए दो कार्बन है तो दो कार्बन के लिए हम क्या लिखते हैं? एथ लिखते हैं। दो कार्बन के लिए हम एथ लिखते हैं। इनको ओपन स्ट्रक्चर करके देखिए, आपको समझ में ये आ जाएगा कि भैया छह कार्बन है तो सब कार्बन की वैलेंसीज फुलफिल्ड है बाय सिग्मा बॉन्ड, इसलिए हम कहते हैं ये ईथेन है। यहां पर एन आएगा, यहां पर ईन या आइन नहीं आएगा। तो ये ईथेन है और ईथेन में से अगर मैं हाइड्रोजन हटाऊंगा तो ये क्या बन जाएगा? सी टू एच फाइव एक बॉन्ड के साथ बन जाएगा। सी टू एच फाइव एक बॉन्ड के साथ बन जाएगा। तो इथेन को अब नाम क्या दिया जाए? अब इसको नाम इथाइल दिया जाता है। कृपया ध्यान दें, इथाइल दिया जाता है। तो इसका मतलब ये होता है आर ग्रुप इनका रिप्रेजेंटेशन करता है, इनका, इनका, समझ में आ गया। एल्काइल तो उसका एग्जांपल है मिथाइल एंड इथाइल, ऐसे प्रोपाइल, ब्यूटाइल, पेंटाइल ये हो सकता है। ठीक है, आगे और पढ़ेंगे। ये क्या है भैया? ओ आर, इसको कहते हैं एल्कॉक्सी। एल्क, एल्क लिखिए फिर ऑक्सी। जब ऑक्सीजन, एल्कॉक्सी से शब्द से समझ में क्या आ रहा है, ऑक्सी कहीं होता ना तो वहां पर ऑक्सीजन मौजूद आपको नजर आता है। यूजुअली ऑक्सी शब्द तब यूज किया जाता है जब ऑक्सीजन को इस तरीके से लिखा जाए, मतलब ऑक्सीजन के इधर भी एक बॉन्ड हो, इधर भी एक बॉन्ड हो, तो इसके लिए शब्द यूज होता है ऑक्सी, ओ एक्स वाई। ये कई जगहों पर मैं आगे यूज करूंगा और बताता चलूंगा कि क्यों और कैसे ये हम लिख रहे हैं। ठीक है, फिलहाल इतना जानना है। एल्क क्या होता है? एल्क मतलब जैसे आपका एल्केन का जो कार्बन वाला पार्ट होता है उसके लिए एल्क शब्द यूज करते हैं। तो एल्क मतलब हो गया आर, ऑक्सी हो गया ऑक्सीजन, तो ओ आर क्या हो गया? एल्कोक्सी। अगला क्या है? एक्स। अब देखो ये तो आसान है, एक्स क्या है भैया? आपका हेलोजन, तो उसके लिए शब्द लिखते हैं हेलो। क्या लिखते हैं? हेलो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं लूं, एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं लूं तो मैं लिख सकता हूं कि कहीं पर क्लोरीन है तो लिखेंगे क्लोरो। क्या लिखेंगे?
क्लोरो। अगर कहीं पर ब्रोमीन है, कहीं पर ब्रोमीन है तो लिखते हैं ब्रोमो, ब्रोमो, ठीक है जी। फ्लोरीन है तो लिखते हैं फ्लोरो। क्लियर है भाई, बात समझ में आ गई? यस। अगला देखते हैं भैया, इतनी बात समझ में आनी चाहिए। अगली चीज देखिए, यहां पर, यहां पर देखिए कुछ ज्ञान लिखा हुआ है। क्या लिखा है? टू सेम सब्स्टिट्यूएंट। अगर दो सेम सब्स्टिट्यूएंट एक ही मेन चेन पर लगे हुए हैं तो लिखा जाता है डाई। क्या लिखा जाता है? डाई लिखा जाता है। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा कि जैसे देखिए मैं ऐसे एक मेन चेन बनाता हूं, है ना, कार्बन की एक चेन बना दी, एक चेन बना दी, इसको कहते हैं मेन चेन, ठीक है। इस मेन चेन पर अगर मान लीजिए यहां पर मैं एक सी एस थ्री ग्रुप जोड़ दूं, एक सी एस थ्री ग्रुप जोड़ दूं, इसी तरीके से यहां पर भी एक सी एस थ्री ग्रुप जोड़ दूं, ठीक है। अब मेन चेन तो मैंने ब्लू से बनाई, व्हाइट से मैंने क्या बनाया, सब्स्टिट्यूएंट बनाया है। मेन चेन वो चेन होती है जहां ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन होते हैं। तो देख लीजिए एक दो तीन चार पांच छह, इसको हम क्या कहते हैं, मेन चेन। तो जो बचे हुए हैं उनको कहते हैं सब्स्टिट्यूएंट। कितने लोग बच गए? ये दो लोग। ऐसे समझो ये आप हैं और ये आपसे जुड़े हुए आपके दोस्त हैं, और आपके दोस्त क्या कहला रहे हैं, सब्स्टिट्यूएंट कहला रहे हैं। अच्छा जी, ये बात हो गई, समझना ध्यान से, समझना ध्यान से। अब क्योंकि दो सी एस थ्री है तो यहां लिखते हैं डाई मिथाइल। डाई मिथाइल लिखने से यह पता चल जाता है कि यहां दो C S three as a substituent present है। तो डाई मतलब दो, लेकिन क्या दो भैया, मिथाइल सी एस थ्री ग्रुप, क्योंकि सी एस थ्री यहां पर एज ए सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ है। तो यह बताने के लिए है कि दो सेम सब्स्टिट्यूएंट के लिए डाई, तीन सेम के लिए ट्राई, चार सेम के लिए टेट्रा लिखा जाता है। अगर यहां पर तीन सी एस थ्री लिख दिया जाए तो ट्राई, चार सी एस थ्री हो गया तो टेट्रा मिथाइल बोला जाएगा। अगली चीज नोट, कॉमा बिटवीन, ये बी स्लैश डब्ल्यू का मतलब है बिटवीन टू काउंटिंग, दो काउंटिंग के बीच में कॉमा होना जरूरी है। जैसे कि मान लीजिए कहीं पर ऐसा लिखा हो टू, तो कॉमा के साथ थ्री लिखना है, टू थ्री इस तरीके से लिखना है, ध्यान दीजिएगा, टू थ्री इस तरीके से लिखना है। जब भी काउंटिंग लिखी जाएगी तो दो गिनतियों के बीच में एक काउंट, एक क्या आएगा, कॉमा आएगा। Hyphen between counting and words. जैसे मान लीजिए कि आ, कोई शब्द लिखता हूं मैं, मान लीजिए मिथाइल लिखता हूं, और मुझे ध्यान दें कृपया, मिथाइल की पोजीशन बतानी हो, कृपया ध्यान दें। जैसे यहां पे भी क्या है, सी एस थ्री कहां लगा है वो बात हमें बतानी है, तो हम कैसे बताएंगे, देखिएगा हम क्या करते हैं, Numbering कर देते हैं। क्या करते हैं, Numbering कर देते हैं। कैसे करेंगे सुनना ध्यान से। यहां वाले कार्बन को मान लो मैं वन कहता हूं, ये टू हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा और ये सिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आप एक तरीके से लिख सकते हैं। लेकिन आगे चल के हम ये पढ़ते हैं कि ये Numbering थोड़ा गलत साबित होता है, ठीक है, गलत साबित हो। सर आपने लिखा ही क्यों था? मैं ये बताना चाह रहा हूं कि आगे रूल्स आने वाले हैं, आगे क्या आने वाले हैं, रूल्स आने वाले हैं। तो सही रूल्स के हिसाब से अभी मैं लिख देता हूं, आप इस मान लीजिएगा, चलो ठीक है कि मैं सही लिख रहा हूं। तो one two three four five six, चलो बता ही देता हूं, सुनना ध्यान से। होता क्या है, बोला यह जाता है वो Numbering सही मानी जाती है जहां पर, कृपया ध्यान दें, जहां पर आपका सब्स्टिट्यूएंट जो है मिनिमम नंबर गेन करता है मेन चेन पर। अगर आप Numbering यहां से करेंगे तो यहां पर इस सी एच थ्री के लिए टू नंबर आएगा, इस सी एच थ्री के लिए फोर नंबर आएगा। इधर से करेंगे तो भैया थ्री और फाइव आएगा। करके देखिए, इधर से देखिए वन टू थ्री तो थ्री आया, फोर फाइव। तो इधर से कर रहा था तो क्या आया थ्री और फाइव, और इधर से किया तो क्या आया टू एंड फोर। तो मिनिमम नंबर लेना है काउंटिंग के अंदर, इसका रूल आगे पढ़ना है, लेकिन थोड़ा सा गेस करा दिया। लेकिन आप बताइए यहां पर क्या लिखा जाए, हाइफन बिटवीन टू काउंटिंग, तो ऐसा लिखना होता है। देखो यहां जो टू लिखा है तो हम लिखते हैं ऐसे, देखो टू, फिर हम क्या कहेंगे फोर, तो हम लिखते हैं टू फोर, कृपया ध्यान दें, लिखते हैं टू और फोर, इनके बीच में क्या, इनके बीच में कॉमा, लेकिन गिनती के बाद हम क्या लिखेंगे, हम ऐसे लिखेंगे हाइफन, और हमें मिथाइल कितना मिला डाई, हमें मिथाइल कितना मिला डाई। तो इसके लिए जो लिखा गया है दो सी एस थ्री, उसके लिए यूज होगा टू फोर डाई मिथाइल। कोई दिक्कत नहीं अगर समझ में नहीं आया, आगे इतनी प्रैक्टिस कराऊंगा कि तुम्हें लगेगा ये सब हलवा है, लेकिन अभी एक बार क्योंकि इन शब्दों को समझाना है इसलिए यहां दिखा रहा हूं। That's it. दर्द मत लीजिए कृपया, अब तक पढ़ के समझ में आ गया होगा कि मास्टर समझा ले जाएंगे आगे, भरोसा हो गया होगा अब तक, ऐसा मान लूं। अगली हेडिंग है नेमिंग ऑफ सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो इनके कुछ रूल्स हैं और मैं आपको कभी भी वो बड़े-बड़े स्टेटमेंट लिखवा करके पागल नहीं करूंगा। आपको जिस तरीके और जिस सीक्वेंस में मैं फॉलो करा रहा हूं कृपया वही फॉलो करते रहिए, ठीक है। कहानियों में मत विश्वास करिए, नहीं तो आप IUPAC को कॉम्प्लेक्स बना देंगे। जिस तरीके से सुना रहा हूं, बता रहा हूं, कृपया वही फॉलो कर लीजिए। मैं दावा कर सकता हूं कि भैया ये सबसे ईजीएस्ट वे आपको लगने वाला है। देखिएगा, rules for the selection of main chain and numbering. हमें क्या करना है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का अगर नाम लिखना है तो हमें पहले ये पहचानना पड़ेगा कि मेन चेन कौन है, उसका सिलेक्शन करना पड़ेगा, तो उसके लिए कुछ रूल होंगे। अच्छा जी, फिर अगर मेन चेन सेलेक्ट हो गया तो उसमें Numbering करनी पड़ेगी। अब आप रिलेट कर पा रहे होंगे जो अभी Numbering करके मैंने आपको बताई थी। आइए रूल्स देखते हैं। पहला रूल है, ध्यान देंगे भैया, पहला रूल है कि मेन चेन के अंदर, मेन चेन के अंदर मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन होने चाहिए। तो rules for the selection of main chain, rules for the selection of main chain में जो प्राइमरी चीज है दैट इज, आपको पहले ये देखना है मेन चेन में क्या ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन दिख रहे हैं, तो कृपया आप उसी को मेन चेन बोलिए जहां पर ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन है। अगर मान लीजिए कि दो ऐसी चेन मिल जाती है जहां सेम नंबर ऑफ कार्बन है, तब आप आते हैं दूसरे पर, that is more number of substituent. ये सिर्फ कहानियां नहीं होंगी, सब बताई जाएंगी, ठीक है। तो सिलेक्शन करना है अगर मेन चेन का, तो प्राइमरली यही दो बातों का ख्याल रखना है आपको सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के अंदर, सिर्फ यही दो रूल है। हाँ जनाब, अभी इसके लिए मेन चेन के सिलेक्शन के लिए, लेकिन मेन चेन के Numbering के लिए इन दोनों के बाद देखो पहले सिलेक्शन करना है, पहले मेन चेन पता करना है फिर उसकी नंबरिंग करनी है, तो पहले ये दो स्टेप फिर अगले दो स्टेप देखना भैया। तो तीसरा पॉइंट होगा जो कि ज्यादा रिलेटेड है आपकी नंबरिंग के पार्ट से, जो कि रिलेटेड है आपके नंबरिंग के पार्ट से। अब इसके बाद लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट्स देखेंगे, बताऊंगा लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट्स। वैसे पीछे मैंने हिंट दिया हुआ है कि जैसे मैंने बताया था नंबरिंग कर रहा था मैं, तो एक जगह पर टू फोर आता है, एक जगह पे थ्री फाइव आता है, तो टू फोर वाला हमने सेलेक्ट किया, क्यों? क्योंकि वो लोवेस्ट सेट था, वो छोटे नंबर के सेट थे, इसलिए सेलेक्ट किया था। तो lowest set of locants, locants का मतलब यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट्स है, क्या है? सब्स्टिट्यूएंट्स है, ठीक है जी। तो इतनी बात अभी ख्याल रखें, आगे सिखा दूंगा, भरोसा रखना पड़ेगा जी, ऐसे नहीं होता, दुनिया भरोसे पर टिकी। चौथे नंबर पर आता है अल्फाबेटिकल ऑर्डर। जब ये सब फेल हो जाएं, लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट ना काम करे, तब आइए लास्ट में अल्फाबेटिकल ऑर्डर, और इस पर बेस्ड बहुत सारे सवाल आपको नजर आएंगे। इसका मतलब सर आप ये कहना चाह रहे हो कि बस इसी चार से काम बन जाएगा, हम तो बहुत बड़ी बड़ी किताबों में लाइनें भरा भरा देखते हैं, कुछ नहीं है भाई, सिर्फ ये बातों का ख्याल रखना है, कैसे करना है वो हमें सुनते जाना है। मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन मेरे साथ याद करिए, क्या मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन पहले देखेंगे, फिर इसके बाद अगर ये सेम रहा तो मोर नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट देखेंगे, किसके लिए? Selection of main chain के लिए। अगर नंबरिंग करनी है तो तीसरा पार्ट बचने वाला है, that is lowest set of locant, चौथा है अल्फाबेटिकल ऑर्डर। कैसे चलेगा आइए स्वागत करते हैं आपका उस पर। इनमें हमें क्या करना है, मेन चेन सेलेक्ट करना है, ठीक है जी, ध्यान रखिएगा, मेन चेन सेलेक्ट करना है। तो आपको मैं सेलेक्ट करके दिखाता हूं, है ना, आइए देखते हैं। देखो अगर मैं इसमें मेन चेन सेलेक्ट करूं तो मैं कैसे सोचूंगा, मैं सोचूंगा एक दो तीन चार पांच, तो ऐसा सोच सकता हूं ना भाई, यहां पे जो कार्बन है ये कार्बन नंबर वन है, ये वाला कार्बन कार्बन नंबर टू है, ये वाला कार्बन कार्बन नंबर थ्री है, ये वाला कार्बन कार्बन नंबर चार है भैया, ये वाला कार्बन कार्बन नंबर पांच है। इस तरीके से एक नंबरिंग हो सकती है। इसी का एक दूसरा मतलब यही वाला मॉलिक्यूल मैंने यहां बनाया, एक नंबरिंग ये है, एक नंबरिंग देखो यहां पे भी है। हम नंबरिंग यहां से शुरुआत कर सकते हैं, जैसे देखो वन और हम कहें टू और फिर हम कहें थ्री और फिर हम कहें चार। अब पूछा जाए कि ये वाला एक्सेप्टेबल है या ये वाला, कौन सा मेन चेन जो है सही सेलेक्ट हो रहा है। अच्छा ये नंबरिंग अभी चाहो तो मत करो, अभी एक काम करो, नंबरिंग के चक्कर में पड़ोगे तो अभी कहोगे सर पहले तो नंबरिंग नहीं करते थे ना, आप ये कहते, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सिंपल बातों में आपको भरोसा दिलाना जरूरी है। क्या कि भैया देखो अगर मैं मेन चेन इसको सेलेक्ट कर रहा हूं, मेन चेन इसको सेलेक्ट कर रहा हूं, तो इसको मैं थोड़ा कलर्ड बना दूंगा। मैं कहूंगा कि मैं यहां इसको मेन चेन मानना चाहता हूं। ये देखिए ये मेन चेन है। एक तो ये तरीका कि आप कहिए इस ये मेन चेन है, एक तरीका ये है कि आप ये कहिए कि ये मेन चेन है। अब इन दोनों में से मेन चेन कौन सा है, इन दोनों में से मेन चेन कौन सा है भैया? तो आप कहेंगे सर मेन चेन वो होगा जहां मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन होगा, पहला रूल ये कहता है। तो यहां पर देखो एक दो तीन चार पांच, यहां पांच कार्बन है मेन चेन, यहां चार कार्बन है मेन चेन। हमें समझ में आ चुका है कि भैया ये वाला जो होगा वो मेन चेन होगा।
ये वाला जो होगा वो मेन चेन होगा। तो आप कहेंगे कि ये मेन चेन सेलेक्ट हुआ, ये क्या है, मेन चेन। यहां पर आपको मेन चेन के अंदर फाइव कार्बन नजर आ रहे हैं, पांच कार्बन नजर आ रहे हैं। क्या आपको यहां तक की बात समझ में आई? मेन चेन के अंदर पांच कार्बन नजर आ रहे हैं। ये देखो भैया मेन चेन नहीं है, क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहां पर सिर्फ चार ही कार्बन आए। कृपया आप ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। तो हमने सेलेक्ट क्या किया, ये वाला सही है। अभी बस सही है या नहीं है इस पर बातचीत हो रही है, ज्यादा चर्चा का विषय कुछ मत बनाइए, कृपया अभी इतने पर ही फोकस्ड रहें। तो पहला एग्जाम्पल ए, जिसमें हमने पता कर लिया कि मेन चेन क्या होगा। एग्जाम्पल नंबर बी, आपसे एग्जाम्पल नंबर बी में पूछा गया कि देखिए मेन चेन सेलेक्ट करके देखिए बुद्धि आपकी काम कर रही है क्या। मेन चेन सेलेक्ट करके देखिए बुद्धि काम कर रही है क्या। अरे बताओ बालक कैसे लिखा जाए। अगर मैं कहूं कि देखो एक मेन चेन तो मुझे बड़ा बड़ा ये दिख रहा है, क्योंकि आप कहते हो ज्यादातर नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा होनी चाहिए। चलो भैया देख लेते हैं, एक, ठीक, ये तो एक मेन चेन है जो भाई मैंने बनाया। तो अगर मैं इसको देखो, अगर मैं इसको मेन चेन मानता हूं, अगर मैं इसको मेन चेन मानता हूं तो इसमें कितने नंबर ऑफ कार्बन है? देखो एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन मौजूद है। लेकिन अगर मैं इसको मेन चेन मानूंगा, देखो कौन से वाले को, इस वाले को, मान लो कि मैं कह देता हूं यहां से, आ, देखो ये तो एक ही बात हो जाएगी, तो एक काम करते हैं, देखो देखो कई सारी चीजें होती हैं, ऐसा नहीं केवल यही है। देखो अगर इसको बनाते हो तब एक दो तीन चार पांच, तब भी क्या हो जाएगा पांच, तब भी क्या हो जाएगा पांच। देख लीजिए, अरे बोल रहे बालक क्या मैं इसको मेन चेन मान सकता हूं? सर ये और ये तो मुझे सेम नजर आ रहे हैं। यस जनाब, तो ये भी थोड़ा पहचानना जरूरी है कि ये और ये तो एक ही बात है। चाहे आप इस तरीके से इसको मानिए तब भी आप देखेंगे कि अगर आप काउंटिंग करेंगे ना तब आप भी आपको इन दोनों के हिसाब से नाम सेम मिलेगा। क्या और कोई पॉसिबिलिटी है? अरे पॉसिबिलिटीज का भंडार है, पॉसिबिलिटीज का भंडार है। और वो पॉसिबिलिटीज का भंडार ये कहता है कि क्यों ना हम इस तरीके से गिन लें। देखो ध्यान से सुनिएगा हे नालायक प्राणियों, अगर मैं कहूं कि यार मैं इसी को मेन चेन मानना चाहता हूं, ये देखो मैं इसको मेन चेन मानना चाहता हूं, क्या मैं इसको मेन चेन मान सकता हूं? क्या मैं इसको मेन चेन मान सकता हूं? देखो क्या मैं इसको मेन चेन मान सकता हूं क्या? एक बार देख लो आप सभी लोग, कृपया आप सभी लोग देख लें, क्या ये मेन चेन हो सकता है? सर जवाब है नहीं हो सकता, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि इसको मेन चेन मानने पर तीन ही कार्बन है और ये वाला भी एक्सेप्टेबल नहीं था क्योंकि यहां चार कार्बन थे। तो ये वाला एक्सेप्टेबल है मेरे भाई, ये वाला चल रहा है, चलेगा, ये वाला चल रहा है, चलेगा। क्यों? क्योंकि पांच कार्बन हमें यहां पे मौजूद दिख रहा है, लेकिन यहां तीन ही हैं, इसलिए हम इसको रिजेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। I hope आपको यहां तक में कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी नहीं हुई होगी। ऐसे अभी सीखिए, अभी कोई जल्दबाजी नहीं है कि नहीं सर आज ही मेरे को सिखाओ मैं मानूंगा नहीं। अच्छा जी, यहां पर आइए, ए बी और सी की बात करते हैं।
सी पे देखें, मेन चेन सेलेक्ट करिए और उसका Nomenclature करने की कोशिश करिए। बताइए, बोलो बोलो भैया, यही वाला सेट आ गया क्या? मेन चेन सेलेक्ट हो चुका है, मेन चेन सेलेक्ट, देखो मेन चेन सेलेक्ट हो चुका है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर ये मेन चेन है, अगर ये मेन चेन है, अगर ये मेन चेन है, देख लें कृपया एक बार देख लें, एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन की ये मेन चेन जो मैंने यहां सिलेक्शन में पाई थी, वो मान लीजिए ये मेन चेन है। अब मेरे को एक बात बताओ, अगर मेन चेन में पांच कार्बन है तो इसके लिए वर्ड रूट क्या होगा? अगर यहां मेन चेन में पांच कार्बन है तो हम लिखते हैं पेंट, क्या लिखते हैं? पेंट लिखते हैं। और जो पांच कार्बन की मेन चेन मैंने सेलेक्ट की है, क्या यहीं यहां पर कोई डबल या ट्रिपल बॉन्ड है? सर कोई डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, तो इसलिए भैया पेंट के बाद एन लगा दीजिए, वन डिग्री सफिक्स के रूप में यहां पर एन लगेगा। डन। अब सुनिए बात को, मेन चेन हो गया, उसका नामकरण भी हो गया, अब है काउंटिंग किधर से करेंगे, गिनेंगे कहां से, चलिए गिनकर देखते हैं। देखना भैया, पहली गिनती तो यह है कि देखो यहां से भी करें तो ये वन, तो ये क्या होगा टू, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा फाइव। एक काम करते हैं, इस वाली गिनती को हटाना नहीं है किसी को, देखो यहां पे टू लिखो, यहां पे वन लिख दो। मैंने क्या किया है, इस मेन चेन के ऊपर ऊपर ये नंबर लिखे हैं। अब ये सही है गलत है अभी हमें जज करना है। अच्छा जी, कहां से सेट करेंगे, कहां से जज करेंगे? लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट से जज करेंगे। सुनिएगा ध्यान से, यहां पर देखिए कि सब्स्टिट्यूएंट्स कहां लगे। सर सब्स्टिट्यूएंट यहां कौन है? अरे बालक, ये एक सब्स्टिट्यूएंट है जहां पर आपको दो कार्बन नजर आ रहे हैं, जहां पर आपको दो कार्बन नजर आ रहे हैं, और ये एक सब्स्टिट्यूएंट है जहां पर एक कार्बन नजर आ रहा है, जहां पर एक कार्बन नजर आ रहा है। तो इस तरीके से आपको क्या समझ में आया, ध्यान से सुनिएगा ये लाइन क्या बोलने वाला हूं कि भैया लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट बनाइए। देखिएगा ध्यान से, क्या लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट बनेगा। कार्बन नंबर टू पर मिथाइल है तो वो नंबर लिख लो टू, ठीक। अब इसके बाद अगला क्या है, थ्री पर इथाइल है, कोई दिक्कत नहीं, बस नंबर लिखना है, अपने को नंबर लिखना है। हम क्या कर रहे हैं, सेट ऑफ लोकेंट्स बना रहे हैं। ये क्या है, इसको कहते हैं सेट ऑफ, रटिए मत, सुनते जाइए, आराम से समझ में आएगा, दावा है समझ में आएगा, ठीक है, लेकिन सुनना पड़ेगा, थोड़े वक्त दीजिए। देखो पहला सेट ऑफ लोकेंट ये है, दूसरा सेट ऑफ लोकेंट कैसे पॉसिबल है? जब मैंने गिनती इधर से शुरू करी थी तो दूसरे और तीसरे नंबर पर दो सब्स्टिट्यूएंट मिले थे, इसका मतलब होता है कि हमने सेट ऑफ लोकेंट यहां पर टू थ्री करके लिख दिया। लेकिन अगर मैं काउंटिंग को इस तरीके से लिखता, कृपया ध्यान देंगे ये लाइन, अगर मैं काउंटिंग इस तरीके से लिखता कि ये वाले कार्बन को वन, इस वाले कार्बन को टू, इस वाले कार्बन को थ्री, इस वाले कार्बन को फोर और इस वाले कार्बन को फाइव लिखता, अगर मैं रेड कलर से इधर से वन टू थ्री फोर फाइव लिखता तो बताओ यहां पर हे मनुष्य क्या प्रेजेंट दिखेगा आपको? Lowest set of loc sorry set of locant क्या दिखेगा? तो आप कहेंगे देखिए तीसरे पर एक प्रेजेंट है, चौथे पर एक प्रेजेंट है, तो यहां मिलेगा थ्री एंड फोर। दोबारा सुन लीजिए, हमने यहां पर दो तरीके से गिनतियां करी, एक इधर से और एक इधर से गिनतियां करी। जब मैंने गिनती इधर से की तो दूसरे और तीसरे नंबर पर हमें मिला, और जब इधर से करी तो थ्री और फोर पोजीशन पर मिला। अब हमें यह देखना है इन सेट ऑफ लोकेंट्स में, इन सेट ऑफ जो आपके सब्स्टिट्यूएंट हैं उनकी पोजीशंस में हमें यह देखना है लोवेस्ट कौन सा है, लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट। तो आपको लोवेस्ट कौन दिख रहा है? सर पहला दिख रहा है टू थ्री। कैसे पता किया वो सुन लीजिए। कहते हैं फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस देखना है। फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस का मतलब पहला नंबर यहां पे क्या है टू, यहां का पहला नंबर क्या है थ्री। तो जो पहला नंबर सबसे छोटा होगा वही लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट होगा। तो इससे एक बात तय होती है कि ये जो है लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट है। अगर ये लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट है तो इसी का चलेगा लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट। यही लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट साबित हुआ, इसका मतलब यहीं से आपका क्या होगा, नाम लिखा जाएगा, ये नाम नहीं लिखा जाएगा। मतलब नाम में थ्री फोर नहीं बल्कि टू थ्री नजर आएगा। आई होप आपको यहां तक की बात समझ में आई हो। सर ये बात तो अभी भी हमारी खोपड़ी में गई है, इसमें कोई दर्द नहीं है सर। ये पेंटेन हटा रहा हूं ताकि जगह थोड़ा बन जाए, लिखूंगा यहां पे नीचे की तरफ, ठीक है। एक बार देख लेते हैं नाम कहां पे आएगा। आ, तो इसका नाम मैं यहां लिखूंगा, देखना पेंट लिखा क्योंकि मेन चेन में पांच कार्बन है, इतने कंफर्म रहिए। एन लिख दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हमें क्या लिखना है, पेंटेन लिखने के बाद ये जो ये लिखा है दो कार्बन का, तो दो कार्बन के लिए क्या लिखते हैं सब्स्टिट्यूएंट में, क्या लिखते हैं बोलो, इथाइल। इसको क्या कहते हैं, मिथाइल। तो ये है इथाइल, ये है मिथाइल, लिख देता हूं यहां पे, इसको कहते हैं इथाइल, इथाइल, और इसको कहते हैं मिथाइल। ये रहा इथाइल और ये रहा मिथाइल। अब सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, नहीं तो तुम्हारी खोपड़ी में उतरेगी नहीं बात। अगर हमने लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट पा लिया तो हम ये कह सकते हैं ये रेड वाला तो गलत साबित हुआ, सही कौन साबित हुआ भैया, ये जो येलो कलर का नंबरिंग है ये सही साबित हुआ। अब देखिए, अब हमें ये पता है कि थ्री पोजीशन पर, देखिएगा ध्यान से, ये वाले में देखना, थर्ड पोजीशन पे इथाइल है, टू पोजीशन पर मिथाइल है। अब पहले कौन लिखा जाए, तो हम कहते हैं इथाइल जो होगा, इथाइल में ई से शुरुआत हो रही है। अब अल्फाबेटिकल ऑर्डर लगाएंगे, मिथाइल इथाइल में अल्फाबेटिकल ऑर्डर, तो इथाइल में ई से शुरुआत हो रही है, मतलब अल्फाबेटिकल ऑर्डर में आगे आएगा, मिथाइल बाद में आएगा। तो नाम लिखेंगे कैसे, इथाइल लिखेंगे, लेकिन इथाइल कौन सी पोजीशन पर, थर्ड। तो ऐसे लिखते हैं, देखो थर्ड इथाइल, क्या लिखते हैं, थ्री इथाइल। अब देखिएगा यहां गिनती और यहां पे जो आपके अल्फाबेट्स हैं उनके बीच में क्या लग रहा है, हाइफन लग रहा है, ठीक है। तो तीसरे पर इथाइल, दूसरे पर मिथाइल, तो कैसे लिखते हैं, देखो टू। अब इसके बाद फिर से क्या लिखेंगे, मिथाइल।
तो ये है इसका नाम, that is three ethyl two methyl pentane. ठीक है, आई होप आपको समझ में आया हो, आनंद आया हो। अगला देखते हैं, यहां पे करना है, यहां पे बहुत सीधी सीधी बात है, बस बुद्धि लगाइए तब होगा आपका काम, नहीं तो होता क्या है ना, बहुत ज्यादा रटते रटते हालत खराब हो जाती है। प्रैक्टिस से आपको कोई रूल वगैरह याद नहीं करना पड़ता, सीख जाते हैं आप खुद ही। देखिएगा यहाँ पे सबसे बड़ी चेन सर नजर आ रही है, देखिएगा ये वाली, ये क्या है भैया देखना, ये ये जो मैं बना रहा हूं इसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन गिन देख पा रहा था मैं, इसलिए बना रहा हूं। यहां पर ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन है, मैं इसको मेन चेन घोषित कर रहा हूं, घोषित कर दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। मेन चेन घोषित करने के बाद आप Numbering करिए। Numbering अगर आप करते हैं, कृपया ध्यान दें, तो दो तरीके से Numbering की जा सकती है। एक तो यहां लिखते हैं वन, फिर टू, फिर थ्री, यहां फोर, यहां फाइव, यहां सिक्स, यहां सेवन। एक Numbering ये है। इसके हिसाब से लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट कहां कहां पे आएगा, तो देखो लोकेंट्स हैं कहां पे, पहले वो देख लीजिए, लोकेंट्स हैं कहां पे, तो आपको दिख रहा है एक कार्बन वाला लोकेंट यहां है, दो कार्बन वाला लोकेंट यहां है। ठीक है जी, अच्छा लोकेंट की हमें पोजीशन पता चल गई, कोई दिक्कत की बात है ही नहीं। अब सुनिएगा, ध्यान सुनिएगा भैया, अगर मैं इसके लिए सेट ऑफ लोकेंट लिखूं, सेट ऑफ लोकेंट लिखूं तो क्या लिखूंगा कि तीसरे पोजीशन पर मिथाइल है, तीसरे नंबर पर मिथाइल है और पांचवें नंबर पर इथाइल है, पांचवें नंबर पर इथाइल है। एक Numbering में यह निकल कर आया कि तीसरे नंबर पर क्या है, तीसरे नंबर पर मिथाइल है और पांचवें नंबर पर इथाइल है। उधर तो लिखा ही नहीं जा सकता भैया, कोई बात नहीं, मैं इधर लिख दूंगा, कौनो दिक्कत की बात नहीं है। यहां पर हम कहेंगे ये इथाइल। क्या मैंने सही लिखा है? क्या मैंने सेट ऑफ लोकेंट इस Numbering के हिसाब से बनाया? हाँ सर, ये मेरे को समझ में आ रहा है। अगली बातचीत करते हैं। अगली चर्चा में हमें यह पता चलेगा कि भैया Numbering हम इधर से भी तो कर सकते थे, तो Numbering अगर मैं इधर से करूं तो ये one, carbon number two, three, four, five, six, seven. White colour वाले में अगर हम देखें तो यहां पर सेट ऑफ लोकेंट क्या बनाएंगे आप, क्या बनाएंगे आप सेट ऑफ लोकेंट, क्या बनाएंगे आप बताइएगा। आप कहेंगे देखिए वन टू थ्री, थ्री पोजीशन पर इथाइल है, थ्री पोजीशन पर इथाइल है और पांचवें नंबर पर यहां पर कौन सा है, पांचवें नंबर पर मिथाइल है। है यहां भी थ्री फोर है, नंबर यहां भी थ्री फोर। ये दोनों अगर सेट ऑफ लोकेंट सेम आ गए तो दोनों में से कोई सो लोवेस्ट हुआ नहीं। फिर क्या देखेंगे, फिर हम देखेंगे कि भैया जी ये थर्ड पोजीशन पर यहां पे कौन है, थर्ड पोजीशन पर यहां पर इथाइल है, E T H Y L. Third position पर यहां इथाइल है और यहां फिफ्थ पोजीशन पर कौन है, यहां फिफ्थ पोजीशन पर मिथाइल है, फिफ्थ पोजीशन पर मिथाइल है। अब प्रश्न पता है क्या है, अब प्रश्न यह है कि भैया ये ज्यादा एक्सेप्टेबल है या ये। अगर यहां पे सेट ऑफ लोकेंट से काम ना बने तो आप जाइए अल्फाबेटिकल ऑर्डर के पास। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इथाइल, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इथाइल आगे आएगा तो इथाइल को लोवेस्ट नंबर दीजिए। यहां पर इथाइल को पांचवा नंबर मिला है, इसका मतलब ये रिजेक्टेड है, ये रिजेक्टेड मटेरियल है भाई, ये कृपया ध्यान रखिएगा, ये रिजेक्टेड मटेरियल है। क्यों? नोट डाउन कर लीजिए, हिंदी में लिखिए, क्योंकि यहां पर ये एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहां पर इथाइल जो कि अल्फाबेटिकल नंबर में आगे आता है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में आगे आता है, उसको आपने ज्यादा नंबर दिया हुआ है। यहां पर इथाइल कहां पे? लोवेस्ट नंबर में, इसलिए ये क्या है, सेलेक्ट हो जाता है। तो इसका मतलब इसके हिसाब से दुनिया चलेगी, इसके हिसाब से दुनिया चलेगी। कृपया आप नोट कर लें इतनी बात। नोट करने के बाद अब पता चल गया इसके हिसाब से दुनिया चलानी है, तो चलिए चला करके देख लेते हैं। सात कार्बन मेन चेन में है, तो हम सात कार्बन के लिए हम क्या लिखते हैं, हेप्ट लिखते हैं। सात कार्बन के लिए हम हेप्ट लिखते हैं, और हमें पता है सात कार्बन जो दिख रहे हैं उनके बीच में कहीं भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, तो हम लिखेंगे एन, हेप्टेन लिखेंगे। अच्छा जी, लिख दिया। अब देखिएगा एक्सेप्टेबल क्या, तीसरे पर इथाइल, तो हम लिखेंगे थ्री इथाइल, थ्री इथाइल और पांचवें नंबर पर मिथाइल, थ्री इथाइल पांचवें नंबर पर मिथाइल। फिर इसके बाद यहां पर कुछ नहीं होगा, मतलब बीच में कोई वो नहीं है। तो पढ़ लीजिए क्या लिखा है, थ्री इथाइल फाइव पर मिथाइल हेप्टेन। अगर मैं आपको ये दे दूं तब भी आप ये तुरंत बना ले जाएंगे, ठीक है जी, बना ले जाएंगे। बना करके बाद चेक कर लीजिएगा, शायद आपको समझ में आया हो कि चारों लगाने कैसे हैं। अभी फिलहाल इसको ढंग से लिख लीजिए, एक बार इसके बारे में सोचिए, वीडियो रोक दीजिए, इसके बाद जो पढ़ा रहा हूं उस पर ध्यान दीजिए। किसी को ऐसा तो नहीं लग रहा सर ये तो घिचपिच हो गया, कोई बात नहीं, अगर घिचपिच है तो मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूंगा, डोंट वरी, डोंट वरी। देखो ठीक है, इनका भैया इनका हिस्सा इनको दे देते हैं, हम किसी के हिस्से का खाते नहीं, तो हम क्यों भैया इनका लेंगे, ठीक है जी। ये लीजिए, इन भाई साहब को हमने अलग से घेर के रख दिया है, कोई दिक्कत की बात है ही नहीं। अब देखिए ये वाला पूरा इनका ही है, पूरा ये इनका ही है, ठीक है। इसके में दो बनाने की जरूरत नहीं, क्योंकि उसके नीचे तो पता ही है यार, है ना। तो बस इतना जान लीजिए, हो गया काम, हो गया काम भैया। ये देखो ये सारा कुछ इनका है, ये भैया इनका है, ये अलग अलग है। अब मत कहना भैया कहीं, हाँ अच्छा। आइए अगली बातचीत करते हैं, दैट इज, अच्छा इनका नाम लिखना है, आओ भैया प्रैक्टिस शुरू, प्रैक्टिस शुरू। भैया कैसे गिनेंगे, देखो दिख रहा होगा आपको, नंबरिंग कहां से करेंगे, देखो यहां से करूं वन टू थ्री फोर, चार कार्बन, एक दो तीन चार पांच, ये ज्यादा अच्छा है। तो यहां से गिनूं, यहां से गिनने का फायदा क्या होगा, क्योंकि ये देखिए सी एच थ्री क्या है करीब में, तो सबसे किनारे की तरफ से गिनने में फायदा होगा। तो ये वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसा मैंने क्यों किया, ताकि हमें लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट बने। यहां सेट ऑफ लोकेंट क्या लिखोगे, अगर आप गिनती यहां से लिखोगे तो दूसरे और तीसरे नंबर पे मिलेगा, दूसरे और तीसरे। लेकिन अगर आप नंबरिंग यहां से करोगे तो देखो यहां से करोगे तो one two three, three and four मिलेगा, तो थ्री फोर तो रिजेक्टेड है ना, थ्री फोर तो नहीं लेना ना, नहीं लेना, तो इसलिए हम यही वाला सही मानेंगे। अब देखिए पांच कार्बन की चेन के लिए हम पेंट लिखते हैं, और जो आपको पांच कार्बन दिख रहे हैं उनके बीच में कहीं डबल या ट्रिपल बॉन्ड है? नहीं है। इसका मतलब हम एन लिखेंगे। क्या लिखेंगे? एन लिखेंगे। तो हम लिख देंगे पेंटेन। पेंटेन से हमने मेन चेन निपटा दिया। अब हमें क्या बताना है कि टू पर मिथाइल है, थ्री पर भी मिथाइल है, तो दो जगह मिथाइल है, तो कैसे लिखते हैं? हम लिखते हैं देखो ऐसे टू, फिर कॉमा करके थ्री, फिर हम लगाएंगे हाइफन, फिर लिखेंगे डाई मिथाइल, डाईमिथाइल। तो इस तरीके से लिख दीजिए। कभी कभी ये दिया जाता है और ये बनाना है, तो कैसे सोचना है वो देख लो। अगर यहां से वहां जाना हो तो तरीका सेम है, क्या लिखना है? पेंटेन, पेंट लिखा है, पांच कार्बन की एक चेन बना दीजिए। दोनों तरफ से सिखा रहा हूं ताकि खोपड़ी खुल जाए आपकी। पेंट मतलब पांच कार्बन, एक दो तीन चार पांच। एन का मतलब क्या है? कहीं पर डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, सब सिंगल सिंगल बॉन्ड है। अच्छा, टू और थ्री पर डाई मिथाइल है, तो यार एक तरफ से शुरुआत करो, ये अगर वन होगा तो टू ये होगा और थ्री ये होगा। क्या बना नहीं पाओगे? सर ये तो बड़ा आसान है, आसान ही होता है भाई IUPAC. हाँ आइए अगला देखते हैं। ऐसा नहीं कि आपको आसान पढ़ा रहा हूं, ऐसा ही आता है पेपर में। यहां देखिए, यहां अगर आपको बोलूं तो वही सेम तरीके से एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन की एक चेन है। अच्छा, पांच कार्बन की एक चेन, अगर मैं Numbering यहां से करता, अगर मैं Numbering यहां से करता वन टू थ्री फोर फाइव, अगर मैं Numbering यहां से करता तो हमें क्या मिलता? देखिए थ्री पर दो क्या मिल रहे हैं भैया? दो सब्स्टिट्यूएंट, तो थ्री को दो बार लिखना पड़ेगा, दो सब्स्टिट्यूएंट तो थ्री को दो बार, और चौथे नंबर पर आपको एक और मिल रहा है। तो इस तरीके से सेट ऑफ लोकेंट ये आएगा। लेकिन अगर, लेकिन अगर हम क्या करें, इसको सही लिखने का तरीका अपनाएं तो हम कहेंगे कि भैया तुम गलत लिख रहे हो। यहां मैं लिखूंगा वन, यहां लिखूंगा मैं टू, और यहां वाले को मैं लिखूंगा थ्री, यहां वाला होगा फोर और यहां वाला होगा फाइव। तो चलिए ये येलो कलर वाले से अगर देखकर लिखें तो क्या है, दूसरे नंबर पर, दूसरे नंबर पर आपको एक दिख रहा है, और तीसरे नंबर पर क्या दिख रहा है, देखो तीसरे नंबर पर दो, तो थ्री थ्री। अब इनमें से लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट कैसे देखते हैं? फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस पे देखते हैं। पहला पॉइंट जहां पर अलग अलग हो, फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस का मतलब जहां अलग अलग पहले पॉइंट पे। तो चलो पहला पॉइंट क्या है, थ्री, यहां क्या है टू, सेलेक्ट कौन हुआ, ये सेलेक्ट हुआ, ये बर्बाद साबित हुए। दैट्स इट, कितना आसान है जी। हाँ, आप तो कह रहे थे कि कठिन भी पड़ सकता है, हम तो कभी नहीं बोलते जी, बहुत आसान होता है, बहुत ही आसान आता है पेपर में। आइए देखते हैं, अगर येलो कलर वाला जो है एक्सेप्ट किया गया है तो हम कहेंगे पांच कार्बन है तो पेंट लिख दीजिए, और पांचों कार्बन में कहीं डबल या ट्रिपल नहीं है तो पेंटेन लिख दीजिए। अब देखिए दूसरे और यहां पर सब जगह मिथाइल है, C H three, C H three, C H three, जहां पे एक कार्बन वहां C H three, C H three, C H three, इसका मतलब तीन सी एच थ्री, तो हम लिखेंगे ट्राई मिथाइल। अरे बोल रहे बालक क्या लिखेंगे, ट्राई मिथाइल।
ट्राई मिथाइल। अच्छा, इनके बीच में गैप मत छोड़ना, ये सब चिपका के एक साथ रहते हैं। ट्राई मिथाइल, लेकिन अब तीनों मिथाइल कहां लगे हैं, किस पोजीशन पे लगे हैं, ये नंबरिंग बताओगे तभी तो स्ट्रक्चर बना पाओगे आगे जीवन में। अच्छा, इसका मतलब हमें बताना पड़ेगा कि दूसरे नंबर पर है, तीसरे तीसरे पर, तो ऐसे लिखते हैं, देखो टू थ्री थ्री ट्राई मिथाइल। कई लोग क्या करते हैं, टू थ्री लिख देते हैं, एक थ्री छोड़ देते हैं। अरे भैया पता कैसे चलेगा, पता कैसे चलेगा कि ट्राई लिखा है तो तीन बार गिनती लिखनी है, डाई लिखा है तो दो बार गिनती लिखनी है, टेट्रा लिखा तो चार बार उसके सामने गिनती लिख करके उसकी पोजीशन बतानी पड़ती है। तो भैया आसान है, ऐसा आता पेपर में? ये बात तो खोपड़ी में गई सर, बड़ा आसान लग रहा था। आइए, अगर ये आ गया तो ये कुछ भी नहीं है, ये अभी मैंने बता भी दिया है, देख लीजिए। यहां पर गिनती कैसे गिनेंगे, देखो one two three four five है ना, क्योंकि यहां से करोगे तो टू और थ्री आएगा, अब यहां से करोगे थ्री और फोर आएगा, लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट, तो इसलिए मैं इसको एक्सेप्टेबल मान रहा हूं। ठीक है, पांच कार्बन के लिए हम क्या लिखते हैं, पेंट। पांच कार्बन के लिए पेंट, और वहां पर कोई भी डबल या ट्रिपल नहीं है तो हम क्या लिखते हैं, एन। दूसरे पर मिथाइल, तीसरे पर इथाइल। तो नंबरिंग के हिसाब से नहीं लिखना होता, क्या लिखना होता है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ये इथाइल क्या आएगा, इथाइल आगे आएगा, तो नाम में पहले लिखेंगे इथाइल, तो इथाइल की पोजीशन क्या है, थ्री, तो लिखते हैं थ्री इथाइल। कई बार ये आप समझ जाते हैं कि गिनती को आगे लिखना, नहीं मेरे भाई, नाम में अल्फाबेटिकल ऑर्डर लगाना है, अभी गिनती में कहां अल्फाबेटिकल ऑर्डर होता है। तो थ्री इथाइल, दूसरे पर मिथाइल, तो कैसे लिखते हैं, देखो टू, फिर लिख देते हैं मिथाइल। समझ में आया क्या? अरे बोल भैया, समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। ठीक है जी, तो ये तो भी अभी हमने कैसे सॉल्व किया है, इसको भी लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट से सॉल्व किया है, क्योंकि यहां सेट ऑफ लोकेंट क्या आ रहा है, दो, और देखिए दूसरे नंबर पर आ रहा है और तीसरे नंबर पे, और अगर मैं इधर से करता तो थ्री और फोर आता। इसमें देख लीजिए, यहां पर अगर मैं बात करूं तो नंबरिंग देखो एक दो तीन चार पांच छह, छह कार्बन की एक चेन हमें नजर आ रही है। अगर मैं नंबरिंग इधर से करूंगा तो इथाइल, इथाइल को नंबर क्या मिलेगा, इथाइल को नंबर क्या मिलेगा, तीसरा मिलेगा। तो वन टू थ्री, तीसरा नंबर इसको मिलेगा। अच्छा, इसको क्या मिलेगा, इसको चौथा नंबर मिलेगा। ये सही है, बताइए थ्री फोर इस तरीके वाला सही है, या इधर से आऊं वन टू थ्री, थ्री मिथाइल को, नहीं सर, जो लोवेस्ट नंबर है कृपया वो इथाइल को प्रोवाइड कराइए। इसका मतलब मैं नंबरिंग सही कर रहा हूं, one two three four five six. तो छह कार्बन के लिए हम क्या कहते हैं, छह कार्बन के लिए हेक्स कहते हैं, और छह कार्बन के बीच में कहीं डबल ट्रिपल नहीं तो हम हेक्सेन कहते हैं। क्या कहते हैं, हेक्सेन। तीसरे नंबर पर इथाइल, चौथे नंबर पर मिथाइल। तो लिखने का तरीका क्या है कि भैया थ्री पर इथाइल है और चौथे नंबर पर मिथाइल प्रेजेंट है। अरे बोल रे बालक, समझ में आया क्या?
बोल रहे बालक बात समझ में आई क्या? जरूर समझ में आई होगी, बहुत आसान था, लल्लू सा सवाल था। एक क्वेश्चन आया वो करते हैं। Name the compound given below is this. अच्छा इसका नाम बताना है, यही तो अभी हमने थोड़ी देर पहले ही किया है, थोड़ी देर पहले ही किया। लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट से लगा लीजिए। देखिए यहां पर मेन चेन दिख रहा होगा, वन टू थ्री। हमने यहां से शुरुआत क्यों की पता है? क्योंकि तीसरे नंबर पर मिथाइल है, लेकिन यहां से गिनो एक दो तीन चार पांच, पांचवें नंबर पर क्या मिल रहा है? इथाइल मिल रहा है। हमें लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट में पहले ये देखना सबसे करीबी सब्स्टिट्यूएंट ये है, तो यहां पे थ्री दिखा, फिर फोर फाइव सिक्स सेवन एट। आठ के लिए हम क्या लिखते हैं? ऑक्टेन लिख देंगे, क्योंकि सब एल्केन जैसा पार्ट यहां पे नजर आ रहा है। ठीक है, तीसरे पर क्या है? मिथाइल, तीसरे पर मिथाइल, चौथे पर इथाइल, चौथे पर इथाइल कहीं है? चौथे पर इथाइल पहले लिखा होना चाहिए, चौथे पर इथाइल, तीसरे पर मिथाइल, ऑक्टेन, ये रहा बी ऑप्शन सही है। कितना आसान, और ये आया हुआ है 2003 neet एग्जामिनेशन में। शायद आपको आनंद आया होगा, उस समय neet होता ही नहीं था, ए आई ट्रिपल ई हुआ करता था। इतने में आनंद आया क्या? सर ये तो बड़ा आसान था, आप आसान क्वेश्चन लेके आए हो। हे नालायक, जब यही आता है तो क्या करेंगे, आसान ही आता ना जी। आइए अगला देखते हैं। यहां पर कैसे करेंगे, देखो यहां क्लोरीन क्या है, हमने बताया था क्लोरीन भी एक सब्स्टिट्यूएंट है जिसके लिए क्लोरो शब्द यूज किया जाता है। अब देखें ध्यान से, कृपया ध्यान से देखें हे नालायक प्राणियों, नॉम यहां पर Numbering कैसे करेंगे। मेन चेन दिख रहा है, एक दो तीन चार पांच छह, छह कार्बन की एक मेन चेन हमें नजर आ रही है जो सबसे बड़ी है, समझ गया सर। लेकिन अब अगर मैं Numbering करूंगा तो यहां देखो क्या आएगा, one two three four five six. यहां पर सेट ऑफ लोकेंट बनाओ, क्या आएगा, थ्री एंड फोर आएगा, थ्री एंड फोर आएगा, थ्री एंड फोर आएगा। लेकिन अगर एक दूसरा सेट ऑफ लोकेंट बनाऊं, कलर चेंज कर देते हैं ताकि आपको दिख जाए, दूसरा बनाऊं क्या, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। अब एक बात देखना, एक बात देखना भैया ध्यान से, क्या होगा, तीसरे नंबर पर क्लोरीन, तीसरे नंबर पे क्लोरीन, और यहां चौथे नंबर पर मिथाइल, मतलब दोनों में सेट ऑफ लोकेंट सेम है, दोनों में सेट ऑफ लोकेंट सेम है। अगर सेट ऑफ लोकेंट दोनों तरफ से सेम है तो किसके आधार पर जज होगा, अल्फाबेटिकल ऑर्डर पर जज होगा। और सर देखिए ये क्लोरो है, ये मिथाइल, क्लोरो को जिताइए अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, ठीक। तो बताइए क्लोरो को तीसरे नंबर पर रखेंगे तो ये वाला जीतेगा जहां थर्ड पर क्लोरो है, जहां थर्ड पर क्लोरो है और फोर पर क्या है जी, फोर पर मिथाइल है, तो ये वाला जीतेगा, जीतेगा भाई जीतेगा, ये जीतेगा। अगर इसको वहां उल्टा कर दूं, थ्री पर मिथाइल एंड फोर पर क्लोरो, तो ये हार जाएगा, ये हार जाएगा। समझना ये तीसरा क्या बता रहा है, येलो कलर वाला तीसरा बता रहा है मिथाइल को, मिथाइल को। और चौथा किसको बता रहा है, क्लोरो को, समझ ही जाओगे, लिख लेना। तो ये एक्सेप्टेबल हो गया सर, ये पता चल गया तब तो नाम लिख ही देंगे, इतना भरोसा तो रखा करो मेरे ऊपर। अच्छा अब एक बात बताइए, चलिए बताइए, यही नीचे लिखता हूं। छह कार्बन के लिए हम हेक्स लिखेंगे और यहां पर कोई डबल या ट्रिपल है नहीं तो हेक्सेन लिखेंगे, है ना। हेक्सेन लिख दिया। हेक्सेन में ये वाला एक्सेप्टेबल है जहां थ्री पर क्लोरो लिखना है, तो यहां पर हम शुरुआत करेंगे थ्री, फिर हाइफन लगाएंगे क्लोरो, थ्री क्लोरो, थ्री के क्लोरो के बाद चार पर मिथाइल है, चार पर मिथाइल है, M E T H Y L. समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। अगला देखेंगे। हे नालायक प्राणियों आप कर लेना। अब देखो ये क्लोरीन है क्लोरो, ये ब्रोमीन है ब्रोमो। बताओ भैया, हे ब्रो क्या आएगा? अरे ब्रो क्या आएगा यहां पर? यहां पर आएगा ब्रोमो, और ब्रोमो जो होगा उसी का चलेगा क्योंकि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में क्लोरो से वो आगे आएगा। अरे एबीसीडी सीखी है क्या? एबीसीडी सीखी है क्या? बी पहले आता ना जी एबीसीडी में। हाँ तो Numbering ये वाला होगा one two three four five six. नाम लिख लीजिए। छह कार्बन के लिए हम लिख देंगे डायरेक्ट, खोपड़ी में मेरी बात आ गई सर, हेक्सेन लिख दिया क्योंकि कोई डबल ट्रिपल बॉन्ड यहां पे कार्बन के बीच में नहीं था। थर्ड पर ब्रोमो, तो यहां लिखेंगे three bromo, three bromo four chloro, three, three bromo four chloro hexane. Yes, बात समझ में आ गई। यहां देखिएगा, यहां तो आसान है, क्लोरीन हमने किनारे ही लगा रखा है भाई, क्लोरीन हमने किनारे लगा रखा है, तो लोवेस्ट सेट ऑफ लोकेंट बहुत अच्छा बनेगा यहाँ पे। ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। अब तक समझ में आ गए होंगे, जो किनारे है वो यहां से शुरुआत करिए, ठीक है। अब देखिए क्या लिखेंगे, लिखेंगे छह कार्बन है तो हेक्सेन, छह कार्बन के लिए हेक्सेन गारंटी है। और समझिएगा वन टू और फाइव, क्या वन टू और फाइव, यहां पर क्या है वन टू और फाइव पर ट्राइक्लोरो है, ध्यान दीजिएगा क्या है, ट्राइक्लोरोहेक्सेन। वन टू फाइव ट्राइक्लोरोहेक्सेन से हम यही स्ट्रक्चर बना पाएंगे। अगला भैया देखते हैं अगला क्या है। अगला प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस भैया एकदम नाम वाम लिख के लाया हूं, इसको एक बार भैया कृपया घर पर बैठ के इत्मीनान से इसको जज कर लें, ठीक है जी, देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। आइए देखते हैं, प्रैक्टिस टाइम में इतना ही था। कॉम्प्लेक्स रेडिकल, ये मैं सच बताऊं तो इतना दर्द और इतनी परेशानी दे देते हैं बच्चों को। कॉम्प्लेक्स रेडिकल एक तो बहुत ज्यादा आपके पेपर में पूछा नहीं जाता, आज तक कभी पूछा नहीं किया, लेकिन अगर पूछा जाए तो मैं इसको इतना सिंप्लीफाइड वर्जन में पढ़ाऊंगा कि इससे आसान कुछ हो ही नहीं सकता। कॉम्प्लेक्स रेडिकल का मतलब समझाता हूं। रेडिकल का मतलब होता है सब्स्टिट्यूएंट, रेडिकल सब्स्टिट्यूएंट के लिए यूज किया जाता है। कॉम्प्लेक्स मतलब उसका नाम खुद ही लिखने में हालत खराब हो जाए आपकी। आइए देखते हैं क्या है ये। नहीं सर ये तो सच में बड़ा बर्बाद लग रहा है सर। अच्छा एक दो तीन चार, पांच छह सात आठ नौ, लेकिन यहां से गिनो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इसका मतलब हमें यही वाली बड़ी चेन जो होगी उसको क्या करना पड़ेगा, गिनना पड़ेगा एज अ मेन चेन। गिनते हैं हम, अगर कहें ये वन, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है, ये सेवन है, ये एट है, ये नाइन है। कोई संदेह है ही नहीं कि इसमें मेन चेन के लिए अपन क्या लिखने वाले हैं। सर यहां पर नोनेन लिखने वाले हैं, क्योंकि यहां नाइन कार्बन के बीच में कहीं डबल ट्रिपल नहीं, सारे सिंगल बॉन्ड मौजूद हैं। अब एक बात देखिए, पांचवें पर इतना खतरनाक सा सब्स्टिट्यूएंट है। सर ये खतरनाक सब्स्टिट्यूएंट क्यों बोल रही हैं? क्यों देखने में थोड़ा भीषण लग रहा है, लेकिन मैं तुम्हें बताऊं इसकी Numbering कुछ इस तरीके से करिए, कृपया ध्यान दीजिएगा। इसी को कहते हैं कॉम्प्लेक्स रेडिकल, पहले ये जान लीजिए। अरे भैया सिंपली अपन क्या कहते हैं, मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल। इसको कह पाओगे मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल? नहीं ना। इसका नाम लिखने में काउंटिंग यूज होगी, गिनतियां यूज होंगी। तो जिसके, कृपया ध्यान सुने, जिन रेडिकल या जिन सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखने में गिनतियां यूज होती हैं उनको कॉम्प्लेक्स रेडिकल कहते हैं। आइए खोपड़ी लगाइए इधर। ये जो कॉम्प्लेक्स रेडिकल है, इस कॉम्प्लेक्स रेडिकल जब मेन चेन से जुड़ा है तो जो जिस कार्बन से जुड़ा है इस कार्बन से ही तो जुड़ा है जी। हाँ, तो इस कार्बन को कार्बन नंबर वन दीजिए, इस कार्बन को कार्बन नंबर टू दीजिए, चाहे थ्री यहां दीजिए चाहे चाहे थ्री यहां, एक ही बात है। इस तरीके से दे दीजिए। क्या करना है, कॉम्प्लेक्स रेडिकल मेन चेन से जैसे जुड़ा है उसके कार्बन नंबर को वन दे दीजिए। इसकी अंग्रेजी पढ़ोगे हालत खराब हो जाएगी, सिंपली जो समझा रहा हूं सुनते जाइए। अब क्या करिए, कॉम्प्लेक्स रेडिकल को कृपया उसी तरीके से लिखिए जैसे आज तक आप लिखते आए हैं मेन चेन समझ के, ठीक है। देखना, अब समझो, इसको छोड़ दो थोड़ी देर के लिए। अब समझो कि तीन कार्बन है मेन चेन में, तीन कार्बन मेन चेन में क्या होता है भैया, मैथ एथ प्रोप। क्या आता है, प्रोप। प्रोप, ध्यान से सुनिएगा, प्रोप लिख लिया। अगर यहां पर तीनों के बीच में वन टू टू थ्री के बीच में कोई भी डबल ट्रिपल नहीं है तो हम क्या लिख देते हैं, प्रोपेन लिख देते हैं। इसको ऐसे ट्रीट करिए जैसे यही मेन चेन है, बस इतना सा काम है। हाँ सर, ये तो बड़ा आसान बात हो गई। वन पे क्या लगा है, मिथाइल। वन पे क्या है, मिथाइल। टू पे क्या लगा है, मिथाइल। तो ऐसे लिखना होता है। देखो वन, कृपया ध्यान दीजिएगा, one two one two di methyl, one two di methyl. One और टू पर क्या लगा है, दो मिथाइल, तो हम लिखेंगे वन टू डाई मिथाइल प्रोपेन। अगर ये एक खुद में क्या होता, खुद में एक बिहेवियर रख रहा होता मेन चेन की, तो हम इस तरीके से लिखते लिखते। लेकिन क्योंकि ये रेडिकल है तो क्या प्रोपेन लिख सकते हैं? नहीं रे बाबा, प्रोपेन की जगह पर हम वाई एल लगा देते हैं। याद करिए, एल्केन की जगह पर एल्काइल लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? एल्काइल। बस इतनी सी बात है, एल्काइल लगाना है, एन हटाना है, वाई एल जोड़ना है। क्यों कह रहा हूं वो? इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये भैया कोई मेन चेन नहीं, ये रेडिकल के फॉर्म में थे। तो पहले लिखिए इसको मेन चेन की तरह, फिर कन्वर्ट कर दीजिए, तो देखिए क्या आएगा।
क्या आएगा जनाब, क्या आएगा देखेंगे भैया। हम लिखेंगे यही one two one two dimethyl, one two dimethyl, इसके बाद प्रोपाइल लिखा जाएगा, that's it, propyl, one two dimethyl propyl. लेकिन एक बात बताओ, नोनेन में नौ कार्बन है, ये कहां लगा है? ये लगा है पांचवें नंबर पर, इसलिए यहां पर फाइव लिखा जाएगा। तो ये है पूरा नाम, ये है पूरा नाम जहां से आपका बनेगा पूरा काम। अब बताइए, अगर मैं ये दो दे दूंगा तो ये बना ही ले जाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो इस तरीके से शायद आपको कॉम्प्लेक्स रेडिकल का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। आइए भैया अब पढ़ते हैं, कुछ ना नाम बड़े फेमस होते हैं, वो आपको जानने हैं कि नॉर्मल चेन क्या होती है। समझिएगा, नॉर्मल चेन का मतलब है hydrocarbon which has straight chain, उसको कहते हैं नॉर्मल चेन। ठीक है जी, जैसे बताता हूं, बहुत आसान है, ये तो कुछ है ही नहीं। नॉर्मल को एन लिख करके रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है जी, जैसे लिखा एन ब्यूटेन, एन ब्यूटेन का मतलब ब्यूट का मतलब चार, एन का मतलब भैया एल्केन टाइप का। हमें क्या करना है, चार कार्बन को ऐसे बना देना। This is normal butane, this is normal butane. N pentane, पांच कार्बन को ऐसे बना देना, पांच कार्बन को ऐसे बना देना एन पेंटेन। एन हेक्सेन, छह कार्बन को इस तरीके से बनाना है, एक दो तीन चार पांच छह, सिंपल है ना। अगला देखिएगा, iso, two methyl group at the end of linear chain. ये आपकी खोपड़ी खराब कर सकती है, तो एक काम करिए, आप बस याद कर लीजिए कि यहां पर शुरुआत में ऐसे वी टाइप की चीज बनानी है, वी टाइप की चीज बनानी है, इसके बाद चेन when की शुरुआत होगी। पहले किनारे की तरफ वी बनना चाहिए, ऐसे वी बनना चाहिए। वी का मतलब क्या हुआ, एक कार्बन पर C S three C S three, तो यही कह रहा है कि two methyl group at the end of linear chain. ये जो लीनियर चेन है, ये जो नॉर्मल चेन होती है, उसके किनारे की तरफ क्या होना चाहिए, ऐसा वी जैसा कुछ होना चाहिए। ठीक है जी, एक कार्बन, किनारे वाले कार्बन पर दो मिथाइल ग्रुप, तो यहां देखिए क्या लगा दिया, मिथाइल ग्रुप। ठीक है जी, समझाता हूं समझाता हूं। आइसोब्यूटेन, इसका मतलब मेरे पास कितना है, चार कार्बन है। चार कार्बन के सामने आइसो लगा दोगे तो पहले क्या करिए, ऐसा वी टाइप का बनाइए। वी बनाने में ही तीन कार्बन खर्च हो गए, कैसे, एक कार्बन यहां, एक यहां, एक कार्बन यहां है, तो चौथा कार्बन कहां लगाइएगा, चौथा कार्बन देखिए बस ये वी वाले पॉइंट पे ऐसे जोड़ दीजिए। हमें सोचने का तरीका यही रखना है, इसके अलावा कुछ और नहीं बनाना है। ठीक, अब ऐसा मत सोचो सर बीच में एक कार्बन है उसे तीन सी एस थ्री जोड़ देंगे तब भी तो बन जाएगा, लेकिन आगे याद कैसे करोगे वो बता रहा हूं। पहले वी बनाइए फिर ये। अब देखो एक दो तीन चार, टोटल चार कार्बन, चार कार्बन है जहां पर किनारे की तरफ ऐसे लगा हुआ है, वी टाइप का बना है एक कार्बन जिस पर दो C S three minimum present है, मिनिमम टू, ज्यादा हो चलेगा लेकिन मिनिमम टू है, तो आइसोब्यूटेन बन गया। आइसोपेंटेन में क्या करना है, आइसोपेंटेन में पहले ऐसे वी बना दिया, वी बना दिया, वी बनाते ही एक बात समझ में आ गई कि तीन कार्बन तो खर्च हो गए, अब हमारे पास बचा क्या, पेंट में तो पांच होते हैं, तो तीन के बाद ये देखिएगा चार पांच, तो अभी जो आप सकल सूरत देख रहे हैं ये आइसोपेंटेन, पहले वी बनाइए, तीन कार्बन खर्च, चार पांच, खत्म हो गया। आइसोहेक्सेन, आइसोहेक्सेन में आपको पता है पहले आइसो में क्या बनाइए, वी बना दीजिए। वी बनाने बाद हेक्सेन में तो टोटल छह कार्बन है, अगर छह कार्बन है तो भैया तीन खर्च हो गए, तीन और लगा देंगे, एक दो तीन। समझ गए? बहुत आसान है ये, बहुत ही आसान है। एक आता है आइसोऑक्टेन, ये स्पेशल कंडीशन है, इसको मैं बताता हूं होता क्या था। पेट्रोलियम इंडस्ट्री में ये आइसोऑक्टेन के नाम से कंपाउंड जाना जाता था, उसका बाद में IUPAC ने नाम चेंज नहीं किया, मतलब उसका ये एडजस्टमेंट नहीं बैठाया। उसको कैसे बोला, याद रखने का क्या तरीका है वो समझाता हूं, है ना। उसको इस तरीके से नहीं बनाना है, उसको बनाने का कुछ अलग ही तरीका बताया। क्या बताया उन्होंने, कहा कि पहले वी बनाइए, उन्होंने कहा पहले वी बनाइए, आइसो लिखा, वी बनाना जरूरी है मैं मानता हूं, बना लीजिए। इसके बाद वो कहते हैं कि ऑक्टेन लिखा है तो पांच कार्बन को एक प्लस की तरह बनाइए, पांच कार्बन को एक प्लस की तरह बनाइए, ध्यान दीजिएगा, पांच कार्बन को एक प्लस की तरह बनाइए। देखिए एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन यहां, कहां पे, एक बीच में, चार किनारे, पांच कार्बन यहां हो गए, तीन कार्बन यहां हो गए। ये कहते हैं इनको आपस में कनेक्ट कर दीजिए, इसको सामने लाके मत कनेक्ट करना तो सीधा सीधा हो जाएगा, समझे। ए बना के देख लीजिए, अब आपको टोटल आठ कार्बन यहां पे नजर आएगा। हमने क्या करना है भैया, आइसो ऑक्टेन स्पेशल कंडीशन है, जहां पे वी बनाना है उसको प्लस के साथ जोड़ देना है, तो ये आइसो ऑक्टेन तैयार हो जाएगा। इसको आप कृपया इस तरीके से मत सोचिएगा कि वी बनाएंगे, वी बनाने के बाद पांच बचेगा तो पांच को स्ट्रेट बना दो, नहीं बनाना है, ये गलत साबित हो जाएंगे यहां पे आप। समझ में आ गया? जैसे ये एक थोड़ा एक इसमें कम कर देता हूं, है ना, नहीं तो फिर बाद में ये क्या है, ठीक। तो यहां तक ही पता करना होता है। सर अगर वो वाला होता जो आप कह रहे थे उसका क्या नाम है, उसका नाम आपसे पूछा ही नहीं जाएगा क्योंकि उसके लिए कुछ लिखा ही नहीं गया है, जो है वो आपको आना चाहिए, दैट्स इट। अगला क्या है, नियो। नियो का मतलब होता है प्लस बनाना, तो जो प्लस बनाना वहां सीखा था ना वो एक्चुअली नियो का रिप्रेजेंटेशन है। तो नियो में क्या मिलेगा, प्लस मिलेगा। लिखा है नियो पेंटेन, तो क्या करिए, प्लस बना दीजिए, दैट्स इट। प्लस बनाते ही समझ में आ गया कि भैया एक कार्बन बीच में, चार कार्बन किनारे, तो टोटल जोड़ के पांच, दिस इज नियोपेंटेन। एक कार्बन यहां क्या, C S three C S three C S three C S three, this is neopentane. अगर कोई कहे कि भैया नियो हेक्सेन बना दीजिए, तुरंत प्लस बनाइए पहले, प्लस बनाने के बाद बाकी सोचिए। नियो मतलब प्लस, हेक्सेन का मतलब क्या होता है, छह कार्बन। अभी तो पांच कार्बन यूज हुए तो छठा कार्बन कहीं एक जगह बढ़ा दीजिए, किसी एक पर बढ़ा, किसी एक पर बढ़ा दीजिए, चाहे यहां चाहे यहां चाहे यहां चाहे यहां, ठीक। तो नियो हेक्सेन इस तरीके से। अच्छा है तो बड़ा आसान है सर, इसमें तो कोई दर्द समस्या परेशानी हमें तो नजर नहीं आ रही है, बस ये आसान होता ही है। अब बात करते हैं सेकेंडरी ब्यूटाइल, तो समझिएगा कैसे देखते हैं। ब्यूटाइल में आप जानते हैं अगर मैं नॉर्मल ब्यूटेन बनाऊं तो ऐसा बनता है, नॉर्मल ब्यूटेन ऐसा बनाता है ना। अब देखो होगा क्या, यहां पे जो ये वाला कार्बन है, ये वाला कार्बन, ये टू डिग्री कार्बन है, या ये वाला कार्बन टू डिग्री कार्बन है। जब ये टू डिग्री कार्बन किसी मेन चेन से जुड़ा हुआ हो, जब ये टू डिग्री कार्बन किसी मेन चेन से जुड़ा हुआ हो तो ये जो है, ये जो है, ये वाला part this is known as secondary butyl, क्योंकि ये कार्बन क्या है, टू डिग्री कार्बन है, ये कार्बन टू डिग्री कार्बन है। तो मेन चेन से अगर ऐसी चीज लगी है जहां कार्बन टू डिग्री है और यहां पर एक दो तीन चार, टोटल चार कार्बन है टू डिग्री पर, तो लिखते हैं सेकेंडरी ब्यूटाइल, क्योंकि चार कार्बन है, एज अ क्या है सब्स्टिट्यूएंट, एज अ सब्स्टिट्यूएंट है तो वाई एल लगना जरूरी है। बहुत आसान है, बट एक बार जरूर ध्यान रखें, अदरवाइज दिक्कत होगी। टर्सरी ब्यूटाइल, अब ब्यूटाइल का मतलब समझ में आता है, टर्सरी ब्यूटाइल समझना क्या होता है। अगर कोई मान लीजिए ये मेन चेन है, मैं ये कहता हूं कि ये मेन चेन है, मेन चेन पर टर्सरी ब्यूटाइल कैसे बनाना देखना, ध्यान से देखिएगा भैया। एक कार्बन है, इस कार्बन पर अगर हम तीन सी एच थ्री ग्रुप लगा दें, एक कार्बन पर हम तीन सी एच थ्री ग्रुप लगा दें तो ये क्या होगा, एक दो तीन चार, चार कार्बन हो गया, तो ये क्या हो जाएगा भैया, ब्यूटाइल। और ये कार्बन ऐसा है जो थ्री डिग्री कार्बन है, इसलिए हम इसको टर्सरी ब्यूटाइल कहते हैं, इसलिए इसको टर्सरी ब्यूटाइल। तो ये कार्बन होगा थ्री डिग्री, ठीक, थ्री डिग्री कार्बन से कनेक्टेड है तो टर्सरी ब्यूटाइल, टू डिग्री से कनेक्टेड है तो सेकेंडरी ब्यूटाइल बोला जाता है। अब ये है टर्सरी पेंटाइल। टर्सरी पेंटाइल का मतलब क्या है, पहले इतना पार्ट तो बनाओ। देखो ये है मेन चेन, ध्यान से सुनिएगा, मेन चेन इसलिए बता रहा हूं ताकि आपकी खोपड़ियों में कंफ्यूजन ना पैदा हो। मेन चेन से जुड़ा होगा क्योंकि वाई एल लिखा है तो ये रेडिकल है, ठीक है जी। क्या करना है, एक कार्बन लेना है, इसमें डायरेक्ट जोड़ना है। इस कार्बन पर कितने कार्बन लगे हैं सर, तीन कार्बन लगे हैं, ऐसा आपने बताया था किसमें, टर्सरी ब्यूटाइल में। लेकिन मुझे तो टर्सरी पेंटाइल बनाना है, पेंटाइल में पांच कार्बन होता है, तो पांच कार्बन के लिए कहीं पर एक बॉन्ड ऐसा बना दीजिए। अब देखिए टोटल कितने हुए, एक दो तीन चार पांच, यहां पर टोटल पांच कार्बन है और ये कार्बन कैसा है, थ्री डिग्री है। ये कार्बन कैसा, जो मेन चेन से जुड़ा है वो थ्री डिग्री है, इसीलिए इसको हम टर्सरी पेंटाइल कहते हैं। आई होप आपको यहां तक में आनंद आया हो। ये क्वेश्चन करिए, द स्ट्रक्चर ऑफ आइसोब्यूटाइल। अब देखो, अब जिस बच्चे को आइसोब्यूटाइल ग्रुप ही नहीं पता होगा वो क्या बताएगा जी, आइसोब्यूटाइल कौन सा होगा। आपको पता है आइसोब्यूटाइल में आइसो में वी बनाना पड़ता है, तो पहले बनाइए आइसोब्यूटेन। क्या, आइसोब्यूटेन। आइसोब्यूटेन कैसे बनाएंगे, पहले वी टाइप का बनाइए, वी टाइप का बनाने के बाद तीन कार्बन यूज हुए, एक यहां बना दीजिए, तो दिस इज आइसोब्यूटेन। आइसोब्यूटाइल का मतलब है कहीं ना कहीं मेन चेन होगी, कहीं ना कहीं मेन चेन होगी, और उस मेन चेन पर क्या कनेक्टेड होगा, देखिएगा ध्यान से, यहां देखिएगा, इसको ऐसे बना देता हूं, वी बना होगा, फिर ये बना होगा, है ना, और ये वाला कार्बन इससे जुड़ा होगा मेन चेन से। तो total number of carbon in the in the radical is one two three four. देख लीजिए, एक मिनट भाई साहब, हाँ देख लीजिए यहां पर टोटल कार्बन कितने हैं, चार। टोटल कार्बन कितने हैं, चार। और अरेंजमेंट कैसा, वी बना करके आगे कनेक्ट किया है, इसका मतलब हाँ ये क्या है, आइसोब्यूटाइल ग्रुप है। और ये आपको नजर आएगा डी में, देख लीजिए डी में ऐसा ही है ना, देखो C S three, C S three, C S three, C S three किससे जुड़ा है, यहां पे सी एच होगा, यहां पे क्या होगा, सी एच टू, और वो मेन चेन से कनेक्टेड होगा। तो वो ये वाली लाइन क्या है, मतलब यहां मेन चेन है, इसके कहने का ये मतलब होता है। आइए अब पढ़ते हैं Rules for Writing Radicals. शायद अब तक का पढ़ाया हुआ सब कुछ आपको समझ में आया होगा। अब इसके बाद का देख लेते हैं, बड़े दिन बाद अब इसको रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं, चलिए देखते हैं। ना, बीच में थोड़ा बीमार हो गया था तो बदला बदला देखूंगा मैं अगले वीडियोस के पार्ट्स में, ठीक है। Rules for Writing Radicals, यहां पर सब्स्टिट्यूएंट को लिखने के कुछ रूल्स बताए गए, कुछ तरीके बताए गए हैं ना, बहुत आसान आसान से हैं, लल्लू चट टाइप की चीजें हैं। एल्केन की बात करें, अगर एल्केन जो है अगर सब्स्टिट्यूएंट के रूप में चला जाए तो होता क्या है कि हमें यहाँ एल्केन में से एक हाइड्रोजन हटाना होता है और वो बन जाता है एल्काइल। क्या बन जाता है, एल्काइल। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप देखना चाहें तो सी एच फोर क्या है, एक एल्केन है, इसके बारे में हमने पढ़ लिया। सी एच फोर एक एल्केन है जिसको कहते हैं मीथेन। तो मीथेन से अगर मैं ऐसा बना दूं सी एच थ्री, कैसा बना दूं, सी एच थ्री, तो इसके लिए शब्द यूज होता है मिथाइल। ये है मीथेन और ये है मिथाइल, ये हमने पढ़ भी लिया। इसी तरीके से अगला है एल्कीन। अगर एल्कीन में से एक हाइड्रोजन हटा दिया जाए तो इसको लिखा जाता है, देखिएगा क्या, A L, A L K E N, यहां तक लिखा, लास्ट का ई हटा करके वहां पर वाई एल ऐड करना है। एल्कीन में लास्ट का ई हटा करके वाई एल, एल्केन में एन हटाना होता है। ऐसे ही एल्काइन की बात करें, अगर एल्काइन में से एक हाइड्रोजन हटा दिया जाए तो यहां कैसे लिखा जाएगा, एल्काइन लिख लीजिए, लास्ट का ई हटाइए, वाई एल लगा दीजिए, तो इस तरीके से बन जाएगा। ठीक है जी, I hope आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं हो रही हो। अगली चीज क्या है, बेंजीन। बेंजीन क्या होता है भैया, बेंजीन है कि भैया सी सिक्स एच सिक्स, इसको क्या कहते हैं, सी सिक्स एच सिक्स, है ना, सी सिक्स एच सिक्स। लेकिन अगर सी सिक्स एच सिक्स में से, सी सिक्स एच सिक्स में से एक हाइड्रोजन हटा लिया जाए, वो बन जाए C six H five, C six H five ऐसा एज ए सब्स्टिट्यूएंट, तो इसको बोलते हैं फेनाइल। ये नाम मेरे साथ याद करिए, क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं फेनाइल। तो दोबारा सुन लीजिए, बेंजीन से बन जाता है फेनाइल जब वहां से एक हाइड्रोजन हटाते हैं तो, ठीक है। आइए, इतनी बात का जानना आपके लिए जरूरी है, कुछ चीजें और हैं। ये क्या है भैया, बेंजीन एज ए सब्स्टिट्यूएंट, मतलब बेंजीन किसी मेन चेन में जुड़ा हुआ है। ध्यान दीजिए, बेंजीन अगर किसी मेन चेन में जुड़ा हुआ है, इसका मतलब यहां पर बेंजीन क्या है, एज अ सब्स्टिट्यूएंट बिहेव करेगा। बेंजीन अगर किसी मेन चेन से जुड़ा है तो ये एज अ सब्स्टिट्यूएंट है, और सब्स्टिट्यूएंट के लिए हम क्या बोलते हैं भैया, सब्स्टिट्यूएंट के लिए एज अ बेंजीन क्या बोला जाता है, फेनाइल बोला जाता है। बस आपको रिवाइज कराने के लिए मैं यहां लिख देता हूं, इसी को कहते हैं फिनाइल, है ना। कब लगाना है ये सब आगे मैं पढ़ाने वाला हूं, उसकी चिंता छोड़ दीजिए आप। अगली चीज क्या है, बेंजीन से जुड़ा हुआ है सी एच टू ग्रुप, उसके बाद अगर वो किसी मेन चेन से कनेक्टेड है, कहीं पर वो मेन चेन से कनेक्टेड है, मतलब यहां मेन चेन है उससे अगर वो कनेक्टेड है, तो जो इतना हिस्सा है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, इसको हम एज ए सब्स्टिट्यूएंट ट्रीट करेंगे, इसको एज ए हम सब्स्टिट्यूएंट ट्रीट करेंगे और इतने पार्ट का नाम होगा बेंजाइल। क्या बोलते हैं, इतने पार्ट को बोलते हैं बेंजाइल। ध्यान दीजिएगा क्या बोलते हैं, बेंजाइल। बेंजीन से आगे सी एच टू ग्रुप अगर जुड़ा हुआ है मेन चेन से, तो इतने पार्ट को हम बोलते हैं benzyl. Direct benzene as a substituent है तो फेनाइल, ठीक है। अगली चीज देखिए, अगले में आपको क्या दिख रहा है, देखिए अंतर समझिए, यहां और यहां में अंतर क्या है। सर हमें अंतर समझ आ रहा है कि यहां पे कार्बन पर सिर्फ एक हाइड्रोजन है और यहां भी सब्स्टिट्यूशन है, यहां भी सब्स्टिट्यूशन है। अगर दो सब्स्टिट्यूशन है इस कार्बन पर तो वहां पर लिखा जाता है बेंजल। क्या लिखा जाता है, बेंजल, ठीक है जी। अगर यहां पर कार्बन पर सारे हाइड्रोजन हटा करके कोई चीज लगा दी जाए तो इस पूरे बेंजीन और इस वाले कार्बन तक के हिस्से के लिए हम यूज करते हैं बेंजो। क्या यूज करते हैं, बेंजो। तो ध्यान दीजिए, ए, जब यहां पे दो हाइड्रोजन है तो बेंजाइल, एक हाइड्रोजन है तो बेंजल, और एक भी हाइड्रोजन नहीं है, सब सब्स्टिट्यूशन हो चुका है तो बेंजो शब्द यूज किया जाता है। इतनी बेसिक बातें आपको आनी चाहिए, ठीक है। आइए अगली चर्चा का विषय बनाना है हमें नेमिंग ऑफ अनसैचुरेटेड कंपाउंड। ऐसे कंपाउंड जहां पर डबल और ट्रिपल बॉन्ड दिखते हैं उनके क्या रूल्स हैं, बड़े आसान से होते हैं। आपको जिस तरीके से मैं पढ़ाता हूं वही रूल आप फॉलो करिए, आपको कभी दुख तकलीफ समस्या आ ही नहीं सकती। मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन देखना है, लेकिन वहां पर मल्टीपल बॉन्ड देखना है। ऐसा नहीं है कि आपको मल्टीपल बॉन्ड छोड़ करके नंबर ऑफ कार्बन देखना है। जब भी नंबर ऑफ कार्बन आप देखें तो उसमें मल्टीपल बॉन्ड जरूर होना चाहिए, और मल्टीपल बॉन्ड का मतलब है कि डबल बॉन्ड हो या कम से कम उसमें ट्रिपल बॉन्ड ये मौजूद, ठीक है। मल्टीपल बॉन्ड का मतलब, मल्टीपल मतलब एक से ज्यादा, तो डबल या ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए आपके मेन चेन में, जहां पर नंबर ऑफ कार्बन भी क्या हो, ठीक ठाक हो, ज्यादा हो। लेकिन कंसीडर किसको करना है, इनको जरूर कंसीडर करना है, ऐसा नहीं इनको छोड़ के बाकी को गिन लिया तो नहीं माना जाएगा, ठीक है। अगली चीज क्या है, पहले हम इन पर ध्यान देंगे, फिर हम ध्यान देंगे नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट पर। सिंपल सी बात है, केवल एक लाइन आकर के ऐड हो गई क्या, विथ मल्टीपल बॉन्ड। बाकी पहले भी तो यही था, मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन, फिर आता था नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट, फिर आता था लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट, फिर आता था अल्फाबेटिकल ऑर्डर, यही तो आता था। लेकिन क्योंकि ये अनसैचुरेटेड कंपाउंड है तो इसके रूल में सिर्फ एक चीज ऐड हो जाएगी कि भैया मल्टीपल बॉन्ड को कंसीडर करना मत भूलिएगा, वो यही बताना चाह रहे हैं। एग्जाम्पल से ज्यादा खोपड़ी खुलती है, बातें ज्यादा समझ में आती हैं, ठीक है जी, वो देख लेते हैं जी।
इनका करने का ट्राई करेंगे हम, इनका क्या नाम होगा, है ना। मल्टीपल बॉन्ड के लिए हम यहाँ पे एक ट्रिपल बॉन्ड बना देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पे हमें क्या करना है, अभी तो एक ही चेन दिखाई दे रही है, एक दो तीन, तीन कार्बन की एक चेन है। अब बात यह नंबरिंग इधर से करें या नंबरिंग इधर से करें, तो हमें क्या करना है, हमें नंबरिंग किधर साइड से करना है, इस साइड से। क्यों? क्योंकि इस साइड से करेंगे तो यहां कार्बन पर वन मिलेगा और ये एक ऐसा कार्बन है जो डबल बॉन्ड के थ्रू अगले कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए इसको मिनिमम नंबर प्रोवाइड करना है। तो रूल क्या है, इसको मिनिमम नंबर दिलवाइए। तो ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। ऊपर से अगर मैं गिनती करूं, मान लो यहां पे करता हूं, ये वन, ये टू और ये थ्री। अगर मैं लेफ्ट से राइट जाऊंगा तो इसको वन मिलेगा, तो इसको टू मिलेगा, तो डबल बॉन्ड को सेकंड नंबर मिलेगा। अगर मैं इधर से जाऊं, इधर से आ रहा हूं नंबरिंग करने तो वन मिल रहा है। हमें क्या करना है, मिनिमम नंबर देना है। तो वही लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट की बुद्धि लगानी है कि हमारा जो इस तरीके से समझो, या तो एक तरीके से क्या करो, किया करो कि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड को एक फंक्शनल ग्रुप की तरह ट्रीट करो कि भैया अब उसको क्या करो, मिनिमम नंबर प्रोवाइड कर दो, उसका हिस्से का काम इतना है। अब देखो तीन कार्बन की एक चेन है, तो तीन कार्बन की एक चेन के लिए हम प्रोप लिखते हैं, तीन कार्बन की चेन के लिए हम प्रोप लिखते हैं। कार्बन नंबर वन पे अब समझना, यहां पे हम ये नहीं कह सकते कि यहां एल्केन है, क्योंकि हमें दिख रहा है कि यहां एल्कीन डबल बॉन्ड है, तो कैसे लिखते हैं, प्रोप लिखेंगे, फिर वन लिखेंगे, फिर ईन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ईन लिखेंगे, ई एन ई, ठीक है। तो प्रोप वन ईन। वैसे चाहो तो डायरेक्ट इसको प्रोपीन लिखो, एक ही बात है, डायरेक्ट इसको प्रोपीन लिख दो, ये एक ही बात, दोनों में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि अगर डबल बॉन्ड यहां होगा तो काउंटिंग यहां शुरू हो जाएगी, तब भी वो दोनों एक ही मॉलिक्यूल होंगे, ठीक है। तो प्रोपीन या प्रोप वन इन दोनों लिखा जा सकता है। अगली बात यहां देखते हैं, फिर यहां करें तो नंबरिंग कहां से करेंगे, यहां से वन टू थ्री फोर, चार कार्बन हो गया तो क्या कहेंगे भैया, इसको कहेंगे ब्यूट, और फिर कह देंगे चाहे वन पर इन। अच्छा यहां वन इन लगाना क्यों जरूरी है बता देता हूं। यहां वन इन लगाना इसलिए जरूरी है क्योंकि हो सकता है कि डबल बॉन्ड यहां भी हो, अगर आप वन नहीं बताएंगे तो हम ऐसा भी तो सोच सकते हैं डबल बॉन्ड बीच में भी हो सकता है, तो क्या लिखना पड़ेगा, ब्यूट टू इन। अगर यही डबल बॉन्ड जो किनारे है वो बीच में होता तो लिखते ब्यूट टू इन, और किनारे है तो लिखते हैं ब्यूट वन इन। इसलिए यहां पर ब्यूट वन लिखना जरूरी है। लेकिन यहां लिखना क्यों जरूरी नहीं है, क्योंकि चाहे इधर लिखो चाहे इधर, एक ही बात है, लेकिन यहां एक ही बात नहीं है। यहां रखोगे तो कार्बन नंबर वन पर आएगा, यहां रखोगे तो कार्बन नंबर टू पर आएगा, ठीक है जी। I hope आपको समझ में आया हो। अगली चीज देखते हैं, इनकी बात करें तो देखो दिख रहा है कि यहां पर एक मेन चेन हमें अच्छा सा, भैया ये वाला मेन चेन होगा। Numbering किधर से करें, Numbering इधर से करेंगे तो यहां पर देखिए वन आएगा, यहां पे टू, यहां पे थ्री, यहां पे फोर, यहां पे फाइव आएगा। अगर हम इधर से जाएंगे तो हमारे डबल बॉन्ड को सेकंड नंबर मिलेगा, लेकिन इधर से आइए वन टू थ्री तो थर्ड नंबर मिलेगा। हमें क्या देखना है, हमें यह देखना है कि हमारे डबल बॉन्ड को मिनिमम नंबर मिले। अब कई बार ये सोच सकते हैं कि सर सी एस थ्री को देखिए चार नंबर मिल गया, अगर आप इधर से चलते ना तो सर इसको जो है दूसरे नंबर पर मिल जाता। लेकिन मेरे भाई ध्यान रखना, जब कभी भी आप नंबरिंग करने जा रहे हैं, जब कभी भी आप Numbering करने जा रहे हैं तो मल्टीपल बॉन्ड को ज्यादा तरजीह मिलेगी with respect to substituent. With respect to substituent मतलब कि जो सी एच थ्री लगा हो, ब्रोमीन हो, क्लोरीन हो, एन ओ टू हो, इन सबसे ज्यादा प्रेफरेंस किसको देनी है? मल्टीपल बॉन्ड्स को देनी है। तो मिनिमम नंबर हमें किसको देना है भैया? प्रेफरेंस किसको देना है? मल्टीपल बॉन्ड को। तो इसको मिनिमम नंबर मिलना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, मल्टीपल बॉन्ड्स को क्या मिलना चाहिए? मिनिमम नंबर मिलना चाहिए। ठीक है, किसके रिस्पेक्ट में? मिनिमम नंबर मिलना चाहिए सब्स्टिट्यूएंट के रिस्पेक्ट में। बस इतनी सी बात बताई जा रही है। तो इसका मतलब ये मैंने सही बनाया? यस सर, आप सही बनाया। आइए देखते हैं, पांच कार्बन की एक चेन है, तो पांच कार्बन की एक चेन के लिए हम लिखते हैं पेंट। पांच कार्बन की चेन के लिए पेंट, कार्बन नंबर दो पर डबल बॉन्ड है। सर देखिए ना, तीन पर भी तो डबल बॉन्ड है। नहीं भैया, तो मिनिमम नंबर देखना है। कार्बन नंबर टू पर डबल बॉन्ड है तो हम लिखेंगे टू इन। क्या लिख देंगे? पेंट टू इन। इससे क्या बन गया? इतना नाम बन गया पेंट टू इन से। अब हमें यह बताना है कि ये तो भैया क्या है, ये एज अ सब्स्टिट्यूएंट है। ये क्या है हमारा? ये सब्स्टिट्यूएंट है। सब्स्टिट्यूएंट का नाम क्या है? सी एच थ्री मिथाइल। तो चार पर मिथाइल है तो लिखने का तरीका होगा फोर मिथाइल, क्या लिखा जाएगा? Four methyl pent two ene, तब जाकर के इसका ये नामकरण हो पाएगा। आई होप आपको बात समझ में आ गई हो। अब देखिए वो तो वही बात है, बस मैं बार-बार इसलिए लिख देता हूं आपके सामने ताकि आपको ये ऑर्डर पता हो कि किसको कहां पे किस तरीके से सेट करना है। जिस तरीके से समझा रहा हूं कृपया उसको फॉलो करते जाइए। देखिएगा यहां पर हमें यह लग सकता है कि सर हम यहां से गिनेंगे वन टू थ्री फोर फाइव तो सही रहेगा। नहीं भैया, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड को प्रेफरेंस देनी है सब्स्टिट्यूएंट पर। तो यहां पर वन है, यहां टू है, यहां थ्री है, यहां फोर है, यहां फाइव है। पांच कार्बन देखते ही खोपड़ियों में गूंजने लग जाता है पेंट। और देखिए कार्बन नंबर वन पर ही डबल बॉन्ड है तो यहां पर वन इन, तो हमें लिखना चाहिए पेंट वन इन। ठीक है जी, हमें क्या लिखना चाहिए? पेंट वन इन इतने के लिए। लेकिन देखो चार पर क्या है? दो क्लोरीन है, तो लिखेंगे कैसे? दो क्लोरीन लिखने हैं तो कैसे लिखेंगे? फोर फोर, फिर लिखेंगे di chloro, four four di chloro pent one ene, four four. देखो कार्बन नंबर चार पर दो क्लोरीन है ना, तो लिखेंगे फोर फोर, दो बार नंबर लिखना है और डाई भी लिखना है, डाई मतलब दो। अब देखो यहां पे झंझट आती है। अब लगता है कि हम मैं ट्रिपल बॉन्ड की तरफ से Numbering करूं या डबल बॉन्ड की तरफ से Numbering करूं। ऐसी सिचुएशन जब आए, जब हम Numbering करें और दोनों की Numbering सेम आए, जैसे यहां वन तो यहां, यहां पे वन तो टू थ्री फोर फाइव, कुल मिला के यहां से शुरुआत करेंगे तो ट्रिपल बॉन्ड को वन आएगा, यहां शुरुआत करेंगे तो डबल बॉन्ड को वन नंबर मिलेगा। अब किसको देंगे, तो उस सिचुएशन में आपको ईन को देना है, क्योंकि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में देखिए ईन आगे आएगा with respect to yne, ene आगे आएगा विद रिस्पेक्ट टू आइन। अगर ध्यान से सुन लीजिए, अगर आपके सेट ऑफ लोकेंट सेम आते हैं, मतलब इधर से गिन रहे हैं तब भी यहां से गिनेंगे तो वन, और यहां पर आएगा क्या वन टू थ्री फोर, तो वन फोर आ रहा है, देखिए वन फोर, और इधर से भी गिनिए तो भी वन फोर। तो जब दोनों तरफ से सेम आए तब प्रेफर करिए डबल बॉन्ड की तरफ से। ध्यान रखिएगा डबल बॉन्ड की तरफ से गिनना है वन टू थ्री फोर फाइव, तब इस तरीके से गिनना है, है ना। तो पांच कार्बन देखते ही खोपड़ियों में मैंने सुना था पेंट आता है, तो पेंट कर दिया। वन पर ईन, नाम लिखते वक्त भी ऐसे लिखना है, pent one ene, pent one ene, और फोर पर आइन प्रेजेंट है, ठीक है, वन ईन फोर पर आइन प्रेजेंट। अब बताता हूं कि सर आपने यहां ई क्यों नहीं लिखा, ई क्यों नहीं लिखा सर आपने, आपने गलती कर दी। नहीं, एक्चुअली जब डबल ट्रिपल दोनों प्रेजेंट होते हैं, आपको पढ़ाया था मैंने इनाइन लिखते हैं, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, जब पढ़ाया था मैंने क्या बोला था, क्या बोला था भैया, इनाइन पढ़ाया था ना, तो ईन और आइन दोनों लिखना है, लेकिन ईन जब एक साथ आते हैं तो सिर्फ ई एन लिखना है और वाई एन ई लिखना है, यहां पर ई नहीं लिखना है। तो इस तरीके से ये नाम बनता है। अच्छा यहां पर आइए, दोनों में ट्रिपल बॉन्ड है, तब क्या करिएगा दोनों में, अरे सर ये तो आसान दे दिया आपने, हम क्या करेंगे देखिए वन टू थ्री फोर, चाहे इधर से गिनिए चाहे उधर से, चार कार्बन है तो ब्यूट लिख दिया, चार कार्बन ब्यूट लिख दिया। हमारे पास ट्रिपल बॉन्ड दो दिख रहे हैं, अगर दो ट्रिपल बॉन्ड है तो क्या लिखते हैं बताइए, हम लिखेंगे यहां पर देखिए ब्यूट, फिर लिखेंगे वन, फिर लिखेंगे थ्री, इसके बाद लिखेंगे डाई आइन। क्या लिखेंगे, डाई आइन, डाई इन नहीं, क्या लिखेंगे, डाई आइन लिखेंगे। देखिए समझ में आया क्या, आपकी खोपड़ियों ने ये बातें बर्दाश्त करी, क्या लिखा है मैंने। मैं कहना ये चाह रहा हूं कि कार्बन नंबर वन पर ट्रिपल बॉन्ड है, कार्बन नंबर थ्री पर ट्रिपल बॉन्ड है, कितने हैं, दो, समझ में आ गया, तो इसलिए ब्यूट वन थ्री डाई आइन बन जाएगा। अब मुझे एक चीज बताइए, अगर आपको ये समझ में आ गया है, एक क्वेश्चन पूछता हूं, देखते हैं कितनों को समझ में आया। आइए भैया इधर देखें, कृपया इधर देखने की कोशिश करें, कृपया इधर देखने की कोशिश करें जनाब। देखें एक ट्रिपल बॉन्ड ऐसे बनाया और एक डबल बॉन्ड। अगर मैं एक काम करूं, यहां पर एक लाइन खींच दूं इस तरीके से, अब बताइए Numbering किधर से होगी। सर Numbering तो हर बार डबल बॉन्ड की तरफ से होती है।
अरे ये चीज तब लगानी है जब सेट ऑफ लोकेंट सेम आए, जब नंबरिंग सेम आए। जैसे इधर से करेंगे तो, अ, ट्रिपल बॉन्ड पे वन, इधर से करेंगे तो डबल बॉन्ड पे वन, लेकिन यहां ऐसा नहीं हो रहा है। यहां पे करोगे, देखो इस साइड से करोगे तो यहां पर वन, यहां पर टू, यहां पर थ्री, यहां पर फोर, यहां पर फाइव, यहां पर सिक्स। तो क्या आ रहा है देख लीजिए ध्यान से, बहुत लॉजिकल चीज है ये। क्या आएगा देख लीजिए, डबल बॉन्ड पर नंबर है टू, ट्रिपल बॉन्ड पर है फाइव, ट्रिपल बॉन्ड पर फाइव, तो टू और फाइव आ रहा है। लेकिन अगर मैं नंबरिंग इस तरीके से करता, इधर वन, इधर टू, इधर थ्री, इधर फोर, यहां फाइव, ये सिक्स, तो इस तरफ से चलने पर हमें क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है, और क्या मिल रहा है, फोर मिल रहा है, वन और फोर, वन और फोर मिल रहा है। तो बता दीजिए मुझे कि कौन सा एक्सेप्टेबल है, इनमें से लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट कौन सा है। तो हमने सिखाया था पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंस, यहां वन लिखा है, यहां टू लिखा है, इसलिए ये वाला एक्सेप्टेबल है, इसलिए नीचे वाला कैंसल आउट होगा, नीचे वाला एक्सेप्टेबल नहीं है। ठीक है, समझ में बात आ गई। तब इस तरीके से आपको देखना है। अब नंबर हो गया तो भैया नाम तो लिख ही दोगे। क्वेश्चन सामने रख देता हूं भैया, क्या है, एआईपीएमटी का क्वेश्चन है जी, कर लेंगे क्या सर? डबल बॉन्ड दिख रहा है, अरे जी डबल बॉन्ड दिख रहा है, मतलब नंबरिंग हिया से करना पड़ेगा। वन टू थ्री, अब किस तरफ जाएंगे नंबर ज्यादा मिले, four five six, four five six, number तो ठीक मिल रहा है, हर तरफ छह कार्बन है, लेकिन इधर जाने से सब्स्टिट्यूएंट नंबर ज्यादा मिलेगा, तो थ्री, तो यहां पर फोर, यहां पर फाइव, यहां पर सिक्स। सुन लीजिए, अगर हम इधर जाएंगे तो देखिए दो सब्स्टिट्यूएंट है, एक ये एक ये। अगर हम इधर आते तो सिर्फ यही एक सब्स्टिट्यूएंट मिलता। अब छह कार्बन की एक चेन है, छह कार्बन की एक चेन है, तो हमें क्या मिलना चाहिए, हेक्स मिलना चाहिए। हेक्स हेक्स हेक्स, इन तीनों में से सही है, बी तो एकदम गलत है क्योंकि हेप्ट लिखा है। अच्छा जी, अब छह कार्बन की चेन, वन पर क्या मिल रहा है, डबल बॉन्ड, हेक्स वन इन, इनमें भी है, इनमें भी, अच्छा इनमें भी है, ओके जी। तीसरे पर क्या है, प्रोपाइल ग्रुप है, देख लीजिए ये क्या है, प्रोपाइल ग्रुप है। चौथे पर क्या है भैया, देख लीजिए इथाइल ग्रुप है। तो four ethyl three propyl, four ethyl three propyl hex one ene means that third option is correct. I hope आपको ये चीज आ चुकी होगी। अब बताइए इसका नामकरण, ये तो शायद मैंने करा ही दिया था, कोई बात नहीं, एक बार और बता देता हूँ। एक्चुअली मुझे थोड़ा ऊट पटांग सी चीज इसमें दिखी थी तो मुझे लगा एक बार आपके सामने प्रस्तुत कर दूंगा। तीन चार पाँच छह, नंबरिंग ऐसे ही करेंगे है ना, क्योंकि हमें क्या दिख-, देखना है, डबल बॉन्ड को प्रेफर करते हुए नंबरिंग करनी है, तो इस तरफ से कर दिया। छह कार्बन है तो हेक्स तो लिखेंगे, देखो हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे हेक्स, ठीक, कार्बन नंबर वन पे डबल बॉन्ड है तो इसलिए वन ईन लिख देंगे, और लेकिन यहां पर पांच पर आइन लिखेंगे। अब आप जब मिलाओगे तो इससे मिलता जुलता कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। मतलब मास्टर आपने गलत पढ़ा दिया, नहीं, एक्चुअली क्या किया है इन्होंने, इन्होंने जो वन फाइव की नंबरिंग है उसको आगे लिख दिया है। तो देखिए यहां पे इन्होंने लिख दिया वन फाइव, फिर लिखा हेक्स, फिर लिखा ईन और इसके बाद लिखा आइन। तो कभी-कभी इसी चीज को ऐसे भी लिखा जा सकता है आपके पेपर में, ठीक है जी। लेकिन देखिए नंबर से पता चल रहा है कि वन किसके लिए, डबल बॉन्ड, फाइव किसके लिए, ट्रिपल बॉन्ड के लिए, तो ये चल जाएगा, ठीक है जी। बहुत ज्यादा एक्सेप्टेबल नहीं है लेकिन ठीक ठीक एक्सेप्टेबल हम ये बात कह सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से लिखा जाएगा फिर, है ना, फिर आपका ये ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन। आइए अगला देखते हैं। हाँ, होमोलॉगस सीरीज क्या होती है, समझाता हूं। होमोलॉगस सीरीज क्या, एक ऐसी सीरीज जहां पर दो लोगों के बीच में, मतलब उस सीरीज के कई मेंबर होंगे। अब भाई ये समझिए एक, एक तरीके का खानदान है, क्या है खानदान, एक परिवार है। उस परिवार में कोई छोटा सदस्य है तो कोई उससे बड़ा है, कोई उससे बड़ा है, कोई उससे बड़ा है, कोई उससे बड़ा है। किस मामले में बड़ा है? वो बड़ा है मॉलिक्यूलर वेट के मामले में। लेकिन दो लोगों के मॉलिक्यूलर वेट में जब अंतर देखा जाता है तो वहां पर चौदह एटॉमिक मास यूनिट का अंतर आता है, एएमयू का अंतर आता है। सर कुछ समझ में नहीं आया, ऐसे समझ में नहीं आता है, आप जानते ही हैं, आप लिख विख के पढ़ाया करिए, ऐसे मजा नहीं आता है। आइए देखते हैं, समझाता हूं। एल्केन की बिरादरी का सबसे छोटा सदस्य है सी एच फोर। इसमें एक सी एच टू ऐड करिए, क्या ऐड करिए, सी एच टू। एक कार्बन ऐड करिए, दो हाइड्रोजन, तो क्या बन जाएगा ये, एक कार्बन दो हाइड्रोजन, तो हो गया C two H six, C two H six. यहां पर भी सी एच टू ऐड करिए तो हो जाएगा सी थ्री एच एट। तो ये एक फैमिली ऐसे बनती जाएगी, सी एच टू ऐड करते जाइए, एक पूरी फैमिली बनती जाती है, बनती जाती है क्या, हाँ, और सारे के सारे लोग एल्केन ही रहते हैं। सर ये बात तो समझ में आ रही है, इसका मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब बस यही है कि ये पूरी फैमिली को हम होमोलॉगस सीरीज कहते हैं। एक ऐसी सीरीज जहां दो मॉलिक्यूल के बीच में सी एच टू का अंतर होता है, उनको हम होमोलॉगस सीरीज कहते हैं। आइए सबसे छोटा शख्स उठाइए एल्कीन का। एल्कीन का सबसे छोटा सदस्य है C two H four. C two H four सबसे छोटा सदस्य है, इसमें सी एच टू ऐड कर दीजिए तो ये हो जाएगा सी थ्री एच सिक्स। इसमें सी एच टू ऐड कर दीजिए तो हो जाएगा सी फोर एच एट। समझ बात आ गई? तो ये जो फैमिली दिख रही है आपको, ये तीन लोगों का जो एक सेट दिख रहा है, इसी को होमोलॉगस सीरीज कहते हैं। सिमिलरली हम एल्काइन भी बना सकते हैं। क्या एल्काइन भी बना सकते हैं? एल्काइन का सबसे छोटा सदस्य सी टू एच टू होता है, इसमें सी एच टू ऐड कर दें, क्या ऐड कर दें सी एच टू, तो क्या होगा देख लीजिएगा, ये हो जाएगा सी थ्री एच फोर। अगले में फिर से लिखो तो सी फोर एच सिक्स। तो इस तरीके से अभी जो फैमिलीज बनती हुई नजर आ रही हैं, ये क्या है, होमोलॉगस सीरीज बन रही हैं।
सर आप ये लिख कैसे ले जाते हो? इनका जनरल फॉर्मूला आपको आना चाहिए। एल्केन का जो जनरल फॉर्मूला है that is C N H two N plus two. क्या बोला मैंने? C N H two N plus two. Alkene की अगर मैं बात करूं तो इसका जो जनरल फॉर्मूला है that is C N H two N. इसका जनरल फॉर्मूला अगर मैं लिखूं तो लिखूंगा C N H two N minus two. चलिए पुट करके देख लेते हैं, ये बातें आपको आनी चाहिए। देखें, देखिए भैया, देखिए ये जो हमारा एल्केन है उसमें अगर मैं कार्बन के बाद देखो यहां पे क्या लिखा है, एन। एन एक नंबर है। नंबर क्या है भैया? जैसे एन क्या हो सकता है, एन जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, ऐसा कुछ एन हो सकता है। तो अगर मैं जीरो नहीं जी, वन, वन रखिए मिनिमम तो वन होगा, एल्केन के केस में वन होगा, जीरो तो रखेंगे तो कुछ बनेगा ही नहीं, ठीक है जी। तो चलिए वन रखिए, यहां पर वन रखिए तो क्या हो जाएगा, देखिए सी हो जाएगा सिर्फ वन, यहां पे कार्बन लिख दिया, अब हाइड्रोजन में टू एन प्लस टू है तो एन की जगह पर अगर हम वन रखेंगे तो फोर आएगा। इसी तरीके से यहां टू रखेंगे तो ये आएगा, एन की जगह पर थ्री रखेंगे तो ये आएगा। एल्कीन में क्या करिए, यहां पर देखिए वन रखे कोई फायदा नहीं क्योंकि एल्कीन में कम से कम दो कार्बन होने चाहिए, तो यहां पर दो रखेंगे तो ये आएगा। फिर देखिए इस तरीके से अगर मैं तीन रखूंगा तो ये आएगा, चार रखूंगा तो ये आएगा। यहां पर देखिए यहां पर दो रखूंगा तो ये आएगा, तीन रखूंगा तो ये आएगा, चार रखूंगा तो ये आएगा। अच्छा जी, जो आपने अभी बताया उसको सर आप क्या कह रहे थे, उसको कहते हैं जनरल फॉर्मूला। इसको क्या कहते हैं भैया? इसको कहते हैं जनरल फॉर्मूला। लिख देता हूं मैं, ये आना जरूरी है, कभी कभी पेपर में पूछ लिया जाता है। क्या पूछा जाता है बताता हूं। पूछा ये जाता है कि होमोलॉगस सीरीज का क्या जनरल फॉर्मूला सेम होगा? यस, पूरे सीरीज के लिए एक ही फॉर्मूला है, केवल इसमें एन की वैल्यू ही तो बदलनी है। तो कहिए कि होमोलॉगस सीरीज में अपना एक क्या होता है, जनरल फॉर्मूला होता है, और हर में CH2 का गैप है, यहां से यहां CH2 का गैप है, इसमें भी CH2 का गैप है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। ऐसा ही एक चीज पढ़ते हैं दैट इज एल्कोहल. क्या पढ़ते हैं हम? एल्कोहल पढ़ते हैं। एल्कोहल क्या है? एक फंक्शनल ग्रुप है जिसको हम OH लिख करके समझते हैं, हमने देखा था अभी थोड़ी देर पहले, ठीक है। सबसे छोटा alcohol that is CH3OH, CH3OH, ठीक है जी, क्या CH3OH। अब अगर मैं इसमें CH2 ऐड करूं तो CH3 में CH2 ऐड करूं तो क्या बन जाएगा, ये बन जाता है C2H5OH। हमने क्या ऐड करना भैया, CH2 ऐड करना है। CH2 ऐड करोगे क्या हो जाएगा, C3H7OH। इस तरीके से पूरी एक सीरीज बन जाती है। लेकिन देखिएगा हमेशा एक चीज कंफर्म रहिए, खोपड़ी में रखिए कि एक अगर आप होम, आप होमोलॉगस सीरीज देख रहे हैं तो उसमें हमेशा एक फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए। ऐसा नहीं कि यहां OH और यहां कुछ और लिख दो, नहीं, फंक्शनल ग्रुप फिक्स होना चाहिए, फंक्शनल ग्रुप नहीं बदलना चाहिए। तो एल्कोहल का अगर फंक्शनल ग्रुप क्या होगा, OH होगा, तो हर जगह OH OH का होना जरूरी है। इतनी सी बात है, शायद समझ में आया होगा। अब ये अंग्रेजी पढ़िए, a sequence of compound with the same functional group, with the same functional group, समझ में आया? With the same functional group. अगर एल्केन की बात करें तो सिर्फ एल्केन, एल्कीन की बात करें तो सिर्फ एल्कीन, एल्काइन की बात करें तो सिर्फ एल्काइन की ही फैमिली होमोलोगस में आएगी, ठीक है जी। और इसी तरह से अल्कोहल की तो अल्कोहल की, या एसिड है तो एसिड की, ठीक है। अगला क्या है? Similar chemical properties in which members of series can be branched या अनब्रांच्ड और differ by molecular formula of CH2। CH2 के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले का अंतर होना चाहिए। और CH2 का अगर मैं मॉलिक्यूलर मास देखूं तो कार्बन के लिए हम 12 लिखते हैं और दो हाइड्रोजन के लिए दो लिखते हैं, तो 2 यहां पे 2 प्लस ट्वेल्व कितना, 14 AMU का अंतर होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मान लीजिए कि निकाल ही लेते हैं, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालिए। CH3OH का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा? CH3OH का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा, कार्बन के लिए हमने लिख दिया 12, हाइड्रोजन कितने हैं भैया, 4 हाइड्रोजन, तो एक हाइड्रोजन के लिए एक होता है तो 4 के लिए 4 हो जाएगा, और ऑक्सीजन के लिए कितना होता है, 16 होता है। तो अगर आप ये सब जोड़ देंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, ये 20 और ये हो जाएगा 32, कितना, 32, कितना है, 32। अगर हमें एक बात पता चल गई कि 32 AMU जो है से शुरुआत हो रही है, तो अगले वाले में कितना जोड़ दीजिए, 14 जोड़ दीजिए। तो इस वाले का पता है हमें पहले से, हम बस डायरेक्ट चाहे तो निकाल लो या डायरेक्ट बोल दो कि भैया देखो 32 में कितना जोड़ना है, 14 जोड़ना है। हम 14 क्यों जोड़ रहे हैं, क्योंकि इससे यहां आने में हमने CH2 group को ऐड किया हुआ था। अब एक बात और बताता हूं, ये जो आपको एक सीरीज में दिखते हैं लोग, इनके प्रॉपर्टीज कमोवेश सेम होते हैं, सेम कमोवेश सेम होते हैं, मतलब सिमिलर टाइप के बिहेवियर, एग्जैक्टली सेम होंगे। कैसे सेम हो सकते हैं यार, क्या पॉसिबल है? नहीं। क्यों? क्योंकि मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के बदलने से, मॉलिक्यूलर वेट के बदलने से केमिकल बिहेवियर बदल जाता है। इसीलिए हम कहते हैं कि भैया देखो, क्योंकि यहाँ फंक्शनल ग्रुप सेम है इसलिए इनका सिमिलर बिहेवियर तो है लेकिन सेम बिहेवियर नहीं है, एग्जैक्टली आइडेंटिकल बिहेवियर नहीं है, हाँ सिमिलर जरूर है। समझ में आ गई बात? ओके, आइए अगली बातचीत करते हैं भैया। ये क्वेश्चन आपके सामने है, हालांकि ये मैंने बता दिया है, आप देख सकते हैं। बताइए ये क्वेश्चन आप करके मेरे को जवाब आप बताएंगे किसमें, कमेंट में, ठीक है। आइए अगला देखते हैं, फंक्शनल ग्रुप का Nomenclature. ऐसा तरीका बताऊंगा, ऐसा ब्रह्मास्त्र जिससे सब कुछ निपट जाएगा, तकलीफ दुख समस्या नहीं होने वाली है, इतना दावा कर रहा हूं। बहुत ही सिंपली इसको समझाऊंगा। आप ऐसे समझो, एक आ, मैं तुम्हें एक कहानी के माध्यम से समझाऊंगा। मैंने कुछ बोला था, मैंने ये बोला था कि भैया देखो C double O H सी डबल ओ एच और एस ओ थ्री एच, दो क्या हैं, ये एसिड्स हैं। इनको कहते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड और इनको कहते हैं सल्फोनिक एसिड। फिर मैंने ये कहा था कि जो ये आपका कार्बोक्सिलिक एसिड है, यहां पर कार्बन प्रेजेंट है, देख लीजिए क्या प्रेजेंट है, कार्बन प्रेजेंट है। और हम बात कर रहे होते हैं organic chemistry में, इसलिए इसको क्या कह देते हैं, कार्बन नंबर वन, सॉरी ये क्या होता है, preference order of functional group में सबसे ऊपर विराजमान होता है। याद करिए सबसे ऊपर। तो यहां पर समझिए कि ये माता जी की घर में बड़ी इज्जत है, है ना, और ये पिताजी की इज्जत है, बस माताजी के थोड़ा बाद है, बस इतनी सी बात है, ठीक है जी। माताजी की इज्जत सबसे ज्यादा है और माताजी जो हैं उनको थोड़ा नो डाउट यूजुअली हम ना मम्मी लोगों से ज्यादा कनेक्ट होते हैं। तो है क्या, जो 12 फंक्शनल ग्रुप टोटल होते हैं उसमें से 7 फंक्शनल ग्रुप ऐसे हैं, इनके 7 लोग टोटल ऐसे हैं जो मैं समझ लीजिए कि मम्मी के, मतलब ऐसा समझो कि सी डबल ओ एच अगर माता जी हैं तो उनके साथ 6 और ऐसे लोग हैं जो किससे प्यार करते हैं, माता जी से प्यार करते हैं। तो इनके कैटेगरी में एक्चुअली 7 लोग आते हैं और पापा की कैटेगरी में टोटल पापा को मिला के 5 लोग आते हैं, तो दो हिस्सा हो जाता है प्रेम की जब बात की जाती है। तो 12 टोटल फंक्शनल ग्रुप हैं, 12 में से 5 जो है पिताजी के साथ है, मतलब एस ओ थ्री एच को गिन करके हैं, और यहां पे 7 हैं। अच्छा जी, अब है क्या, माता जी कहती हैं देखो मैं यूजुअली प्रेम उन्हीं को करूंगी जो मेरी जैसा दिखेगा, जिसकी शकल मुझसे मिलती जुलती होगी। तो माता जी की शकल में क्या दिखाई दे रहा है, एक ऐसा फंक्शनल ग्रुप दिखाई दे रहा है जो कार्बन बेस्ड है, जहां पर कार्बन है, क्या प्रेजेंट है, कार्बन प्रेजेंट है। तो माता जी ने अपने अपने यहां उन बच्चों को लिया जिनकी शकलें जो हैं उनसे मिलती जुलती थी। पिताजी ने कहा देखो भाई, वैसे भी यहां हमारे पास तो कोई कार्बन है नहीं, कोई कार्बन है नहीं, तो वैसे हम भी पहले से इनसे अलग तो हैं ही हैं, तो हम उनको प्रेफरेंस देंगे जिनके पास कार्बन नहीं होंगे, जैसे O H, S H, N H two group. क्या इन लोगों को मैं प्रेफरेंस दूंगा जहां पर कार्बन नहीं होंगे, ऐसा पिताजी ने बोला। लेकिन जब ये सब बहसबाजी चल रही थी मम्मी पापा के बीच में, तो जो कीटोन था वो रसोड़े में गया हुआ था। तो आपने वो डायलॉग सुना हुआ होगा कि रसोड़े में कौन था, तो वहां पर एक्चुअली कीटोन था। तो जब कीटोन गया था और यहां पर क्या हुआ, लोग डिवाइड हो गए पहले ही। ये पूरी फैमिली थी, 12 फंक्शनल ग्रुप की एक फैमिली थी, जहां एक थोड़ा झगड़ा मचा और मम्मी ने अपनी तरफ और 6 लोगों को बुला लिया, खुद और 6 लोग और, तो टोटल 7 लोग मम्मी के साइड हो गए और इनकी शकल सूरत में कार्बन नजर आता है। लेकिन जब हम कीटोन देखते हैं तो कीटोन के खोपड़ी पे भी कार्बन नजर आता है। लेकिन जब वो देखता है, देखना समझना क्या कहना चाह रहा हूं, मान लो मैं कीटोन हूं और मैं आ रहा हूं रसोड़े से बाहर, तो यहां पर हमें दिखा 7 आदमी खड़े हैं और इधर पापा की साइड सिर्फ 4 आदमी खड़े हैं। तो कीटोन ने सोचा कुछ तो गेम चल रहा है, चलो जिधर कम नंबर है उधर मैं चल लेता हूं। तो जिधर चार थे उधर ही कीटोन चला गया, तो उधर पांच हो जाते हैं। तो ध्यान बस ये रखना है कि इन कैटेगरी में कीटोन भी आता है, सी डबल बॉन्ड ओ ऐसा लिख करके कीटोन भी इनकी कैटेगरी में आता है, कीटोन इनकी कैटेगरी में नहीं आता। जस्ट इतनी सी बात है। रसोड़े में कौन था? कीटोन था। इस कहानी से आप जीवन भर नहीं भूलेंगे और विश्वास मानिए बहुत बड़ी बड़ी लाइनें याद करनी अब आपको नहीं पड़ेंगी। जैसा आपने कहीं अगर पढ़ा होगा ठीक ठाक तरीके से लेवल का, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि वहां बहुत रटवाने की कोशिश हो रही थी। अब देख लीजिए विद इन सेकंड आप मामले को समझ जाएंगे, रूल सिंपल हो जाएगा। देखिएगा कैसे, सात फंक्शनल ग्रुप एक तरफ, पांच फंक्शनल ग्रुप एक तरफ। कौन कौन से लोग हैं देख लीजिए, ये सात फंक्शनल ग्रुप हैं जहां पर आपको क्या दिखेगा, हर जगह कार्बन दिखेगा। यहां पर हर जगह कार्बन दिखेगा, देख लीजिए यहां पर हर जगह कार्बन है, कार्बन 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 कार्बन, यहां देखिए कार्बन कार्बन कार्बन, ठीक है। तो ये हो गए। यहां की बात करें तो ये देख लीजिए चार तो ऐसे हो गए जहां पर कार्बन है ही नहीं, और कीटोन तो घूम करके रसोड़े में से आया तो वो भी इधर खड़ा हो गया। तो देख लीजिए कीटोन यहां नजर आता, कीटोन इस साइड नजर नहीं आता है। इतनी बात समझ में आ गई? यस। अब बता देता हूं कि इनकी Numbering कैसे करनी है। पहली बात ध्यान रखें, मेन चेन जब भी कंसीडर करें तो उनमें फंक्शनल ग्रुप का होना जरूरी है, क्योंकि यही राजा लोग हैं, फंक्शनल ग्रुप ही राजा है, तो उसको कंसीडर जरूर करेंगे। उसमें भी दो कैटेगरी है राजाओं में, एक मम्मी का इलाका, एक पापा का इलाका। जो मम्मी का इलाका है उसका रूल कहता है कि यहां कार्बन जरूर होगा। अच्छा, तो अगर कार्बन है तो कह रहे हैं कि जहां कहीं भी दिखे इसको कार्बन नंबर वन फेंक के मारो। हमेशा Numbering करते वक्त इनको कार्बन नंबर वन कह दो कि भैया तुम कार्बन नंबर वन हो, मम्मी जी खुश हो जाएंगी। क्या हो जाएंगी? मम्मी जी खुश हो जाएंगी। तो यहां कार्बन को हमेशा कार्बन नंबर वन मिलेगा, हमेशा कार्बन नंबर वन मिलेगा इस तरीके से। क्या आपको समझ में आया? यस, ये बात समझ में आ गई। और ये लोग कहते मेरा ज्यादा डिमांड नहीं, पापा चिल है। पापा क्या कह रहे कि भैया मेरे को अगर तुम एक नंबर दे देते हो, देखना ध्यान से, अगर वन देते हो तब भी मैं खुश हूं, नहीं तो कम से कम कोशिश करो कि कोई एक मिनिमम नंबर जरूर मिल जाए। जैसे अगर मान लीजिए Numbering में उसको टू मिल रहा है और वही मिनिमम पॉसिबल नंबर है तो ठीक है, चल जाएगा। तो मिनिमम नंबर जो कि पॉसिबल है वो दे दीजिए। वो कह रहे हैं अगर आप जो है हमें वन दे पाते हैं तो दे दीजिए, अच्छी बात है, मैं ले लूंगा, ये लोग कह रहे हैं। लेकिन अगर वन पॉसिबल नहीं है तो मुझे कोई तकलीफ नहीं है, मुझे वहां पर आप मिनिमम नंबर देने की कोशिश करिए। That's it, कहानी खत्म। बहुत बड़ा समस्या आपका सुलझ चुका है। अभी आप देखेंगे तो आपको लगेगा हाँ सर अच्छा लगा, आनंद की अनुभूति हुई। पढ़िए, ये अंग्रेजी में बस लिखा है, बाकी यहां देखते हैं, देखिएगा।
यहां पर पढ़ लीजिए, ये तो है कि ऑलवेज नंबर वन देंगे। Numbering is done from the side of the chain which gives the lowest number to the functional group. तो जो पांच फंक्शनल ग्रुप हैं SO3H, OH, SH, NH2 और कीटोन, इनके केस में लोवेस्ट पॉसिबल नंबर देने हैं, यहां हमेशा नंबर वन देने। जैसे यहां की अगर मैं बात करूं तो हम कहते हैं देखो ये कार्बन नंबर वन होगा और ये क्या होगा, कार्बन नंबर टू। हमेशा हमारा जो फंक्शनल ग्रुप है उसको कार्बन नंबर वन मिलेगा। लेकिन अगर मैं यहां की बात करूं तो OH वाले, OH जिस कार्बन से जुड़ा है उसको वन देना जरूरी नहीं है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि इसको आप छोड़ दीजिए। तो वो कह रहे हैं ऐसा मत करिए, आप एक काम करिए, आप एक तरफ से करते हुए आइए। वो कह रहे हैं एक तरफ से करते हुए आइए, वन टू थ्री फोर, वो कह रहे हैं ये चल जाएगा। देखिए आपने OH को क्या दिया, मिनिमम नंबर टू जो पॉसिबल था दिया। क्या ऐसा भी पॉसिबल था? क्या ऐसा पॉसिबल था कि मैं यहां से गिन देता वन टू और यहां लिख देता थ्री फोर, तो ये भी तो एक काउंटिंग है। क्या ये एक्सेप्टेबल है? नहीं। तो ब्लू वाला एक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन येलो कलर वाला एक्सेप्टेबल है। क्यों? क्योंकि हमारा जो OH as a functional group है, ये जो OH एक फंक्शनल ग्रुप है, उसको यहां मिनिमम नंबर टू मिल रहा है। यही पॉसिबल मिनिमम नंबर है जो दिलवाना है। इसका मतलब है कि ऊपर वाला जग जाहिर है माना जाएगा, ये नीचे वाला नहीं माना जाएगा, उसको हटा दीजिए। समझ बात आ गई? तो यहां मिनिमम नंबर टू प्रोवाइड हो गया। अच्छा जी, अगला देखेंगे। यहां पर बताइए Numbering किधर से करूं? इधर से वन टू थ्री फोर फाइव। अरे नहीं सर, ये तो एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड किधर रहता है? अरे भैया मम्मी की कैटेगरी का है, मम्मी की कैटेगरी में भैया नंबर वन ही चाहिए। वन टू थ्री फोर फाइव, तो हमेशा यहां वन होगा। यहां देखिए वन होगा। अच्छा जी, यहां देखें, यहां में कैसे गिनते हैं? सी ओ एन एच टू में कार्बन पर वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। तो Numbering अगर आपको आ गई तो नाम तो मैं सिखा दूंगा, डोंट वरी यार। Numbering तो ऐसे सेकंड भर में करो पहले, फिर नाम तो चुटकियों में आएगा, चुटकियों में कुछ भी डर नहीं लगेगा। यहां बताइए कैसे करूं Numbering? वन टू थ्री फोर है ना। अरे नहीं भैया, एन एच टू क्या है? एक फंक्शनल ग्रुप है। एन एच टू एक फंक्शनल ग्रुप है, वो भी किधर का? पापा की कैटेगरी में है। इसलिए Numbering ऐसा करो कि ये जिससे जुड़े हैं, ये जिस कार्बन से जुड़े हैं, उस कार्बन को नंबर वन टू थ्री। यहां तो पॉसिबल था वन देना तो दे दिया, यहां पॉसिबल नहीं है, यहां से शुरुआत नहीं करनी चेन की, चेन की शुरुआत हमेशा किनारे से करनी है। यहां भी हमने किनारे से ही शुरुआत करी है। NH2 को चेन में नहीं ले सकते ना, क्योंकि चेन किसका देखते हैं? कार्बन की चेन देखते हैं। NH2 में तो यार नाइट्रोजन, वो भी एक फंक्शनल ग्रुप वाला पार्ट है, तो इसको हम मेन चेन में थोड़ी ना गिनेंगे जी, तो इसको हम कहेंगे पहला कार्बन, किनारे की तरफ वाला कार्बन। ठीक, आइए अब प्रैक्टिस करते हैं।
अच्छा जी, कुछ और बाकी है क्या? Selection of main chain and numbering देख लेते हैं क्या है ये, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप को पहले प्रेफरेंस देनी, हमेशा फंक्शनल ग्रुप ही राजा है, फंक्शनल ग्रुप ही हमारा राजा है, तो हमेशा पहले दिमाग फंक्शनल ग्रुप पर जाएगा। फंक्शनल ग्रुप के बाद आपको मल्टीपल बॉन्ड देखना है, मल्टीपल बॉन्ड के बाद number of carbon, number of carbon के बाद number of substituent, number of substituent के बाद लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट, और लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट के बाद आता है अल्फाबेटिकल ऑर्डर। कितना आसान है बताइए। अरे यहां तक तो हमने पढ़ लिया था, मल्टीपल बॉन्ड वाला भी पढ़ा दिया, तो यहां तक पढ़ लिया था, एक नई चीज ऐड हुई दैट इज फंक्शनल ग्रुप। अब आपको बताऊं यही चीज फॉलो करनी है, खत्म हुआ, इससे ज्यादा कुछ है ही नहीं, यही है। पहले फंक्शनल ग्रुप को प्रेफरेंस दीजिए, फिर मल्टीपल बॉन्ड को, फिर नंबर ऑफ कार्बन को, फिर नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट को, फिर लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट को, और इसके बाद अल्फाबेटिकल ऑर्डर को। आइए कुछ नोट पॉइंट है, अंग्रेजी पढ़ लीजिए। If first alphabet of the suffix, suffix याद है ना? हाँ सर याद है। Suffix is A E I O U, then E of primary suffix will be dropped. ध्यान रखिएगा, प्राइमरी सफिक्स में कौन आते हैं? प्राइमरी सफिक्स में कौन आते हैं भैया? एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, है ना। वो ये कहना चाह रहे हैं कि अगर, अगर सेकेंडरी सफिक्स में, अगर सेकेंडरी सफिक्स की शुरुआत में ए ई आई ओ यू आता है तो प्राइमरी सफिक्स का जो एन है उसमें से ई हटा देना, ईन में से ई हटा देना, आइन में से भी ई हटा देना। लेकिन ये कब करना? ये तब करना जब सेकेंडरी सफिक्स, ये कौन सा सफिक्स है? सेकेंडरी सफिक्स है ना, सेकेंडरी सफिक्स की शुरुआत में या फर्स्ट अल्फाबेट में ए ई आई ओ यू आता है तो। आगे देखेंगे और समझ में आएगा, ऐसे तो वही अंग्रेजी थोड़ी कम समझ में आती है। लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट जब आप देखें तो पहले दिमाग कहां जाना चाहिए? जब हम Numbering करें तो Numbering किधर से शुरुआत करनी है? शुरुआत में आपको फंक्शनल ग्रुप को प्रेफर करना है, फंक्शनल ग्रुप के बाद मल्टीपल बॉन्ड देखना है और मल्टीपल बॉन्ड के बाद ही सब्स्टिट्यूएंट देखना है। तो जब आप लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट बनाएं तो मिनिमम नंबर दीजिए फंक्शनल ग्रुप को, उसके बाद देखिए मल्टीपल बॉन्ड को मिनिमम नंबर मिला क्या, उसके बाद देखिए सब्स्टिट्यूएंट को मिनिमम नंबर मिला क्या। धीरे धीरे सुनते जाइए, या आगे प्रैक्टिस में और समझ में आएगा। या अंग्रेजी पढ़िए। The senior functional group makes the suffix, है ना, secondary suffix, while other junior functional group are written as prefix in alphabetical order. अब यहां एक नया शब्द आ गया, that is junior functional group. Sir अब तक आप फंक्शनल ग्रुप कहते थे सिर्फ, अब ये जूनियर सीनियर कैसे हो गया? कौन जूनियर होगा कौन सीनियर होगा, ये बात डिसाइड होगी प्रायोरिटी ऑर्डर के हिसाब से। जैसे सी डबल ओ एच सबसे ऊपर है तो वो सीनियर है, किसका?
SO3H का और उसके नीचे आने वाले 11 फंक्शनल ग्रुप का। तो जो ऊपर है आपके प्रायोरिटी ऑर्डर में वो सीनियर है, जो नीचे है वो जूनियर फंक्शनल ग्रुप है। जैसे एग्जांपल के तौर पे ज्यादा अच्छा समझ में आता है, देखिए ये आपको एक मॉलिक्यूल दिया गया, इस मॉलिक्यूल में कौन कौन प्रेजेंट है, आपको दिख रहा है कार्बन, सी डबल बॉन्ड ओ, फिर कार्बन, मतलब ये कीटोन है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि कीटोन और क्या प्रेजेंट है, दूसरा फंक्शनल ग्रुप OH प्रेजेंट है, मतलब एल्कोहल। तो आप बता दीजिए एल्कोहल और कीटोन में ज्यादा प्रायोरिटी ऑर्डर पर कौन है? प्रायोरिटी ऑर्डर पर आगे कौन दिखता है? प्रायोरिटी ऑर्डर, प्रायोरिटी ऑर्डर पर कौन था? अरे सर कीटोन आगे था, देख लीजिएगा जाके, एल्कोहल बाद में आता है, एल्कोहल के जस्ट बाद तो NH2 वगैरह आने शुरू हो जाते हैं ना जी। तो सिंपल बात क्या है, इतनी सी बात है एक लाइन की, कि OH और कीटोन में पहले हमें यह देखना है कौन जूनियर है कौन सीनियर है। पता करने का तरीका क्या है? Priority order. तो पता क्या चला कि भैया हमारा जो ये एल्कोहलवा है ना, ये एल्कोहलवा जो है ये जो है जूनियर फंक्शनल ग्रुप है, ये जूनियर फंक्शनल ग्रुप है। जब दो फंक्शनल ग्रुप कहीं पर आ जाएं, दो या दो से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप आ जाएं, तो उस समय पहचानिए सीनियर कौन है और जूनियर कौन है। तो कीटोन यहां पर क्या है, सीनियर है। अब जो सीनियर है, ध्यान सुनिएगा, जो सीनियर फंक्शनल ग्रुप होता है वही, वही जो है एज अ सफिक्स लिखा जाता है, वही एज अ सेकेंडरी सफिक्स लिखा जाएगा, वही एज अ सेकेंडरी सफिक्स लिखा जाएगा। और जो जूनियर फंक्शनल ग्रुप होता है उसको हम प्रेफिक्स की तरह यूज करेंगे, उसको हम सब्स्टिट्यूएंट मान लेंगे, उसकी इज्जत बहुत कम होने वाली है। तो जो जूनियर फंक्शनल ग्रुप है OH, उसकी इज्जत बाजार में कम हो गई क्योंकि वो जूनियर निकला, तो उसके लिए प्रीफिक्स लिखा जाएगा। तो OH के लिए प्रीफिक्स क्या होता है? हाइड्रोक्सी होता है। तो OH का प्रीफिक्स है हाइड्रोक्सी, इसका मतलब नाम में शुरुआत में हाइड्रोक्सी मिलेगा और नाम में बाद में कीटोन का ओन मिलेगा। लिख करके चेक कर लेते हैं, अदरवाइज तकलीफें शुरू हो जाएंगी, है ना। सुनिएगा सुनिएगा, इसके बहुत प्रैक्टिस करवाऊंगा, एक तो ऐसा नहीं कि इसी करा खत्म करेंगे। आप सुनना, अगर ये सीनियर है तो इनके हिसाब से चलिए, इनको मिनिमम नंबर दीजिए। यहां पर वन पॉसिबल है और ये टू। आपको पता है कि कीटोन जो है पापा के ग्रुप का, उसको मिनिमम नंबर चाहिए, बस वन दोगे खुश रहेगा, नहीं दे पाओगे कोई बात नहीं, कीटोन में तो वन दिया ही नहीं जा सकता। तो यहां से हमने शुरुआत करी तो वन टू और यहां पर थ्री और यहां पर आएगा फोर, तो चार नंबर इस तरीके से मिल गया। अब देखिए फोर पर क्या प्रेजेंट है, OH। अब ध्यान से सुनिएगा, फोर पर OH जो प्रेजेंट है वो जूनियर फंक्शनल ग्रुप है, तो इसके लिए प्रीफिक्स लिखा जाएगा। तो जो जूनियर फंक्शनल ग्रुप है उसके लिए प्रीफिक्स लिखा जाएगा और प्रीफिक्स इसका होता है हाइड्रोक्सी। क्या होता है इसका प्रीफिक्स है हाइड्रोक्सी। थोड़ा हटाना पड़ेगा जी, इसका प्रीफिक्स होता है हाइड्रोक्सी, इसका प्रीफिक्स है हाइड्रोक्सी मेरे भाई। तो हम लिखेंगे नाम कैसे, सुनिएगा, हम लिखेंगे कि कार्बन नंबर चार पर हाइड्रोक्सी प्रेजेंट है, तो लिखते हैं फोर हाइड्रोक्सी। सुनिएगा ध्यान से, अरे प्रीफिक्स कहां लिखा जाता है, नाम के आगे तो लिखा जाता है। तो वर्ड रूट क्या होगा, अरे चार कार्बन की एक चेन है तो वर्ड रूट ब्यूट होगा, तो ब्यूट के आगे हाइड्रोक्सी आ गया। हमने ब्यूट के आगे क्या लगाया, हाइड्रोक्सी लगा दिया। हाइड्रोक्सी क्यों लगाया, क्योंकि हमें प्रीफिक्स के रूप में लगाना था। जी सर समझ में आ रहा है। तो ब्यूट का मतलब चार कार्बन, चारों कार्बन में कहीं आपस में देखिए, चारों कार्बन में कहीं डबल या ट्रिपल है, नहीं है, मतलब हम क्या लिखेंगे, एन लिखेंगे, ब्यूटेन लिखेंगे। तो फोर हाइड्रोक्सी ब्यूटेन लिखेंगे, लिखेंगे क्या, फोर हाइड्रोक्सी ब्यूटेन लिखेंगे। किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या है? सर एक बात बताइए, एक चीज तो छूट गई, कीटोन का ओन तो आया नहीं। जनाब, तो आपको यह तो बताना पड़ेगा कि जो सीनियर फंक्शनल ग्रुप है उसका सफिक्स तो बनाइए। सफिक्स जो है आएगा तो कैसे लिखा जाएगा कि कार्बन नंबर टू पर क्या प्रेजेंट है, ओन प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है, कीटोन प्रेजेंट है, ओन प्रेजेंट है। अब देखिए यही तो बताया जा रहा था, यहां देखिए, देखिए भैया, अगर सेकेंडरी सफिक्स जो लिखा गया ओन, उसकी शुरुआत जो है ए ई आई ओ यू से हो रहा है, जो कि ओ से हो रहा है, तो उसके पहले ई नहीं आना चाहिए, उसके पहले ई नहीं आना चाहिए, तो ये ई हटाना पड़ेगा। That's it. शायद आपको कोई दुख तकलीफ समस्या परेशानी नहीं होगी। अगर आप ये एक एग्जाम्पल समझ गए, मतलब आपको लॉजिक समझ में आ रहा है। आगे जो है इन पर बेस्ड क्या-क्या और चीजें हैं उनको हम प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है, प्रैक्टिस कर लेंगे, डरना कतई नहीं है, ठीक है। आपको देखना है जब दो फंक्शनल ग्रुप है तो जूनियर कौन सीनियर कौन, जो सीनियर है उसका नाम पीछे की तरफ, जो जूनियर है वो उस नाम में आगे की तरफ एज ए प्रीफिक्स यूज किया जाता है। इसमें कोई बहुत बड़े-बड़े रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल बातें हैं ना। आइए अगला देखते हैं, naming of cyclic hydrocarbon. Cyclic hydrocarbon का नाम वही चलना है भैया, पहले फंक्शनल ग्रुप देखना है, फिर मल्टीपल बॉन्ड देखना है, फिर नंबर ऑफ कार्बन देखना है, फिर सब्स्टिट्यूएंट देखना है, फिर लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट देखना है, फिर अल्फाबेटिकल ऑर्डर देखना है। बस लगाना कैसे वो तुम्हें सीखना पड़ता है, ठीक है। देखते हैं, ध्यान सुनिएगा। अब होता क्या है एक्चुअली, जब आप साइक्लिक हाइड्रोकार्बन देखने जाते हो, मतलब साइकिल वाला हाइड्रोकार्बन देखने जाते हो, तो कभी-कभी आपको ऐसा मिलेगा, जैसे मान लीजिए एक, एक साइक्लिक इस तरीके से पार्ट बना हुआ है, चार कार्बन की एक चेन है। अब इस चार कार्बन की एक चेन पर इस तरीके से मान लीजिए दो कार्बन का एक क्या लगा हुआ है, एक ग्रुप लगा हुआ है। अब पूछा जाता है इनका नाम बताइए, तो वहां पर आपको क्या करना है, जो साइक्लिक, ध्यान से सुनिए, जो साइक्लिक वाला पार्ट है और जो ये एसाइक्लिक पार्ट है, ओपन चेन वाला फॉर्म पार्ट है, उनको दोनों को कंपेयर करके ये चेक करना है इसमें से मेन चेन कौन है। तो मेन चेन पहचानना है तो कैसे पहचानेंगे कि साइक्लिक और एसाइक्लिक को देख के पहचानेंगे। ध्यान दीजिएगा, हमें यह पता करना है कि ये ए साइक्लिक पार्ट, ये एसाइक्लिक पार्ट जो होगा वो मेन चेन है। एक मिनट, ये एसाइक्लिक पार्ट मेन चेन है। एसाइक्लिक मतलब ओपन चेन। और ये क्या दिख रहा है आपको, साइकिल कितना दिख रहा है, एक पूरा साइक्लिक फॉर्म। तो ये मैं थोड़ा ऐसे घेर दे रहा हूं, समझ तो जाओगे ना। तो ये क्या है, साइक्लिक पार्ट। आपको इन दोनों में से जज करना है कि बताइए इन दोनों में मेन चेन कौन होगा। तो मेन चेन को ही बताने के लिए यह चीज बताई गई है। अगर ध्यान सुनिएगा, अगर कोई ऐसा है साइक्लिक या एसाइक्लिक में से कोई ऐसा है जहां पर फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है तो वही मेन चेन है। इसका मतलब अगर मान लीजिए इस एसाइक्लिक पार्ट में भले दो कार्बन है, अगर इसी में OH लग जाए तो ये हो जाएगा भैया हमारा मेन चेन। ये क्या होगा, साइड चेन। समझ बात, बात आ गई? यस। अगर मान लीजिए मल्टीपल बॉन्ड प्रेजेंट है, यहां भले दो कार्बन है बाहर की तरफ, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइड चेन, और जहां मल्टीपल बॉन्ड है वो हो जाएगा मेन चेन। ठीक है, तो इस तरीके से हमें कंपेयर करके देखना पड़ता है, कोई दिक्कत की बात नहीं, डरना नहीं है। और अगर ऐसा हो कि ये सारी चीजें सेम हो गई सर, तब साइक्लिक और एसाइक्लिक पार्ट में अगर सारी बातें सेम हो गई, तब उस कंडीशन में हमेशा साइक्लिक वाला ही मेन चेन माना जाएगा, हमेशा साइक्लिक मेन चेन माना जाएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक, अरे भैया बात समझ में आई क्या? आइए देखते हैं, समझाऊंगा, रटना नहीं है। तीन कार्बन की एक चेन है तो गिन लीजिए वन टू थ्री। अब तीन कार्बन के लिए आज तक हमने जीवन में क्या लिखा है बताइए? प्रोप लिखा है क्या सर? प्रोप लिखा है, इसमें क्या इतनी बड़ी बात है, प्रोप लिखा है। यहां कहीं वन टू थ्री कहीं पर आपको डबल या ट्रिपल दिख रहा है? नहीं, तो हम डायरेक्ट लिखेंगे प्रोपेन, है ना। लेकिन आपको पता है कि ये साइक्लिक फॉर्म है तो नाम के आगे क्या लिखेंगे? साइक्लो। क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि साइक्लो क्या है, साइक्लो वन डिग्री प्रीफिक्स है, तो वन डिग्री प्रीफिक्स के साथ लिखेंगे तो नाम बनता है साइक्लोप्रोपेन। ठीक है जी, नाम क्या बनता है? साइक्लोप्रोपेन। अब इसका नाम बताइए, इसका नाम तो साइक्लोप्रोपेन है, बड़ा आसान सा है, इसमें कोनो दिक्कत नहीं है, हम ये बात समझते हैं भैया कि ये साइक्लोप्रोपेन है। इनका बताइए, इनमें हमने देखा तो हमें पता चला, देखो एक दो तीन, यहां पे तीन कार्बन है, यहां पे कितने, एक दो तीन। अब देखो यहां पर एक साइक्लिक पार्ट है, एक एसाइक्लिक पार्ट है। प्रश्न ये है कि साइक्लिक वाला मेन चेन है या ये मेन चेन है। तो देखो भैया जो साइक्लिक पार्ट है, ये मैं बता रहा हूं साइक्लिक पार्ट, साइक्लिक पार्ट में भी तीन कार्बन है, तीन कार्बन है, पहले नंबर ऑफ कार्बन चेक कर लिया। अब ये देखिए ये क्या है, ये एसाइक्लिक पार्ट है, एसाइक्लिक पार्ट में भी तीन कार्बन है। अब क्या करें भैया, दोनों में तीन तीन कार्बन है। ये देखिए एसाइक्लिक पार्ट ऐसा ही तो है, एसाइक्लिक पार्ट ओपन पार्ट जो यहां पे तीन कार्बन, साइक्लिक पार्ट में भी तीन कार्बन है। तो जब दोनों चीजें सिमिलर हो जाएं तो उस समय साइक्लिक पार्ट को ही मेन चेन मानना होगा। मतलब कि ये वाला हिस्सा मेन चेन है, ये वाला, ये क्या है, आपकी बार कैसे लिख दिया जाए जी, थोड़ा सा जगह कम हो गई है तो यहां पे एडजस्ट करना पड़ेगा, हटाता हूं, समझे जी, लिख देता हूं यहां पे बाकायदे नाम लिखेंगे इज्जत से, साइक्लो प्रोपेन, ठीक है। अब यहां ये इसका मतलब हुआ कि ये जो भाई साहब है ना, ये एक्चुअली मेन चेन है। बस आपको पहले ये पता करना है कौन मेन चेन है कौन नहीं, दैट्स इट। ये मेन चेन है। अब ये बात कंफर्म हो गई साइक्लिक वाला मेन चेन है, तो ये क्या होगा, ये अपने आप समझ में आ गया कि ये साइड, साइड चेन है, साइड चेन है। इनकी बाजार में थोड़ी इज्जत कम होगी, और जो लोग साइड चेन बनाते हैं उनसे प्रीफिक्स बनेगा, उनसे क्या बनेगा, उनसे प्रीफिक्स बनेगा। ध्यान दीजिए, इसी में सीख लीजिए, साइड चेन ही प्रीफिक्स बनाएगा। अच्छा जी, तो नाम कैसे लिखें देखना, मेन चेन में कितने कार्बन है सर, तीन कार्बन है। तीन कार्बन के लिए हम लिखेंगे प्रोपेन, लिख देंगे क्या, प्रोपेन कैसे लिख दिया, क्योंकि यहां पर कहीं पर डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, लिख दिया। अब ये जो मेन चेन है वो कैसा, साइक्लिक है, तो हम लिख देंगे साइक्लो, साइक्लोप्रोपेन। क्या लिख देंगे, साइक्लोप्रोपेन। लेकिन क्या इससे काम बन गया? नहीं, अभी हमने इस साइड चेन के बारे में नहीं बताया। तो साइड चेन में कितने कार्बन है, एक दो तीन, तीन कार्बन है। तो तीन carbon as a side chain क्या बनाता है, प्रोपाइल। क्या लिखते हैं हम, प्रोपाइल लिखते हैं। तो लेकिन Numbering करना पड़ेगा तो कहीं से कर लो, लेकिन जहां पे लगा होता है वहां से करते हैं। तो वन टू थ्री, तो हम लिखेंगे वन प्रोपाइल, या डायरेक्ट लिख सकते हो प्रोपाइल, कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि और सब्स्टिट्यूएंट कोई नहीं है। प्रोपाइल चाहे लिखना चाहो तो वन प्रोपाइल लिख लो, लेकिन कोई फायदा नहीं है क्योंकि और कोई है नहीं कि कंफ्यूजन हो रहा है। आप इसको कहीं भी लगा देंगे, वहीं से Numbering शुरुआत हो जाएगी। तो इसका नाम है साई, प्रोपाइल साइक्लोप्रोपेन। प्रोपाइल ये हो जाएगा और ये क्या है, साइक्लोप्रोपेन। पहचानने के तरीके सिखा रहा हूं और प्रैक्टिस कराऊंगा, डरना नहीं है, है ना। ये नहीं कि रटे जा रहे हैं बड़े बड़े सेंटेंस रट रहे हैं कि अरे ये होगा तो वो होगा, नहीं भैया, यहां से देखो, ये देखो, ये साइक्लिक पार्ट, ये है एसाइक्लिक पार्ट। अब बात यह है मेन चेन कौन है, बस इतना बता दो तो मेन चेन कौन है, कहानी खत्म करते हैं। यहां पे साइक्लिक पार्ट में तीन कार्बन है, यहां देखो ये तीन कार्बन है, लेकिन यहां देखो एक दो तीन चार, यहां चार कार्बन है, जहां चार कार्बन है वो मेन चेन है। कहानी कितनी आसान हो गई भैया, जहां चार कार्बन है वहां क्या है, वही तो मेन चेन है भैया। तो ये मेन चेन है और ये अब की बार एज अ साइड चेन आएगा। कैसे लिखा जाएगा उनकी चिंता तुम्हारी नहीं है, पहले अभी क्या पकड़ना है, मेन चेन और साइड चेन। अच्छा, अब जो मेन चेन है उसको देख करके आप नाम लिखने की कोशिश करिए, ठीक है। तो बताइए यहां Numbering करेंगे तो कैसे करेंगे, देखो यहां शुरुआत करेंगे वन टू थ्री फोर, यही चार कार्बन तो है, तो इनकी Numbering हमने इस तरीके से कर दी। तो चार कार्बन के लिए तुरंत दिमाग में ब्यूटेन के अलावा कुछ और आएगा नहीं। हाँ सर ब्यूटेन आ गया, लेकिन देखो कार्बन नंबर वन पर क्या लगा हुआ है, वन पर साइड चेन के रूप में एक साइक्लिक रिंग लगी हुई है, और इस साइक्लिक रिंग के लिए हम साइक्लोप्रोपेन कहते थे, लेकिन अगर cyclopropane as a side chain हो तो साइक्लोप्रोपाइल कहते हैं। क्या कहते हैं, साइक्लोप्रोपाइल, साइक्लोप्रोपाइल कहते हैं। तो हम कहेंगे कि कार्बन नंबर वन पर साइक्लोप्रोपाइल लगा हुआ है किसके, ब्यूटेन के, इसलिए इसका नाम बनता है वन साइक्लोप्रोपाइल ब्यूटेन। देख लीजिए कितना आसान है जी। अरे अब तो नहीं ना कंफ्यूजन में है। आपको क्या करना है, मेन चेन से ये नाम बनाना है, मेन चेन से ये नहीं, और ये कहां से आएंगे, ये भाई साहब आए हैं साइड चेन से। आसान है, है ना जी। ये करिए। यहां पर देखिए, यहां पर तो सर हमें दिख रहा है जहां डबल बॉन्ड होगा, आपने कहा था जहां डबल बॉन्ड होगा उसी को मेन चेन मानना है। तो ये जो रूल मैंने लिखा है वो मेन चेन सिलेक्शन के लिए है, ध्यान रखना। ये किसके लिए, मेन चेन सिलेक्शन एंड, यार हर बार ये बोलता हूं, कोई लिखने की जरूरत नहीं है, main chain selection and numbering के लिए ये लिखा गया है। अब बताइए यहां Numbering कैसे करूं, Numbering हमेशा ऐसा करो जहां पे डबल बॉन्ड को मिनिमम नंबर मिले, तो वन टू, यहां पे कर दीजिए थ्री, वन टू थ्री। तो तीन कार्बन के लिए बताइए क्या लिखा जाए, तीन कार्बन के लिए सर यहां पर आप प्रोप लिख दीजिए, प्रोप लिख दीजिए। कार्बन नंबर वन पर डबल बॉन्ड है तो प्रोप वन इन लिख दीजिए, प्रोप वन इन लिख दीजिए इस तरीके से। अच्छा जी, कार्बन नंबर थ्री पर क्या प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट है जो कि क्या है, एज अ साइड चेन आया है। ये क्या है, एज अ साइड चेन है, और साइड चेन में इसको साइक्लोप्रोपाइल कहते हैं, अभी हमने देखा था। तो ये बन जाता है साइक्लोप्रोपाइल, कौन से नंबर पे, कार्बन नंबर थ्री पर। तो ये है इसका नाम थ्री साइक्लोप्रोपाइल प्रोप वन इन। अब बताइए कौनो कंफ्यूजन हो सकता है किसी के दिमाग में?
पहले शुरुआत में आपने पढ़ा होगा तो रटने में आनंद की अनुभूति नहीं होती है, बहुत तकलीफ होती है। यहां देखिए, यहां देखिए, जहां डबल बॉन्ड है वही हमारा क्या हो जाएगा, वही हमारा मेन चेन है। तो अब की बार एक्चुअली ये मेन चेन है भैया, बस यही पहचानिए कि मेन चेन कौन है, क्योंकि मेन चेन पता चल गया तो काम बन जाएगा। ये कौन है भैया, ये हमारा साइड चेन है। ये क्या है, ये साइड चेन है। क्लियर है, ये मेन चेन है, वो साइड चेन है। तो एक मिनट भैया, नाम लिख लोगे, नाम लिख लेना। क्या लिखोगे, Numbering कर दूं मैं सर, Numbering यहां से करिए। अरे नालायक प्राणी, जहां डबल बॉन्ड होगा वहां से करेंगे। तो देखो कैसे करते हैं, वन। कई लोग सोचते हैं सर यहां वन लिखो यहां टू लिखो, नहीं, हमेशा डबल बॉन्ड के थ्रू जाना होगा। वन तो टू यहां आना चाहिए, थ्री तब यहां आना चाहिए। समझ में आ, आ गई बात? तो कहिए थ्री पर प्रोपाइल ग्रुप लगा है, तो लिखिए, नोट डाउन करिए, थ्री प्रोपाइल, और फिर इसको क्या कहेंगे, cycloprop one ene, cycloprop one ene. तो ये यहां पे नाम बनेगा। चलिए अगर मैं आपसे कहता हूं इसका नाम बताइए क्या होगा। सर कैसी बातें कर रहे हैं, OH एक फंक्शनल ग्रुप है सर, OH एक फंक्शनल ग्रुप है, और हमारा फंक्शनल ग्रुप कहां लगा है, ये देखिए रिंग पर लगा है। अगर फंक्शनल ग्रुप रिंग पर लगा है तो सर यहीं से शुरुआत करिए ना सर, यहां पे वन दे दीजिए, यहां पे टू दे दीजिए, यहां पर थ्री दे दीजिए। आसान है। Numbering हमने इसकी क्योंकि हमें पता चल गया तो यही मेन चेन है, और ये हमारा क्या है, साइड चेन। इस पर साइड चेन हमने क्यों बोला, हमने इसको साइड चेन क्यों बोला, इसलिए बोला क्योंकि यहां पर कोई फंक्शनल ग्रुप वगैरह नहीं है, फंक्शनल ग्रुप वहां पे रिंग में प्रेजेंट है। तो अगर आपसे नाम लिखने को बोला जाए, क्या लिखने को बोला जाए, नाम लिखने को बोला जाए तो कैसे लिखेंगे, देखो पहले इनके लिए लिखो, क्या लिखोगे, लिखोगे साइक्लो, ध्यान दीजिएगा, लिखोगे साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोप्रोपेन, इसका क्या हो गया, साइक्लोप्रोपेन नाम। कार्बन नंबर वन पर क्या है, ऑल, तो हम लिखते हैं साइक्लोप्रोपेन वन ऑल। देखो भैया OH के लिए जो होता है ना सफिक्स, वो ऑल होता है, तो हम इसको लास्ट में लिखते हैं। लेकिन एक चीज देखो, ऑल की शुरुआत O से हो रही है और प्रोपेन में लास्ट में ई है, तो ये ई हटाना पड़ जाएगा। क्या होगा, ये ई हटाना पड़ जाएगा। तो यहां पर ऐसा लिख दीजिए साइक्लोप्रोप, साइक्लोप्रोपेन वन ऑल, इससे इतना लिख दिया, लेकिन अभी हमने ये नहीं लिखा कि दूसरे पर ये ग्रुप प्रेजेंट है। साइड चेन है तीन कार्बन की, तो हम लिखेंगे टू प्रोपाइल। क्या लिखेंगे, टू प्रोपाइल। तो नाम बनता है two propyl cycloprop one ol. I hope आपको समझ में आया हो। सिमिलरली अब आप उसका खुद बताएंगे, सारा चीज हमसे पूछेंगे, काजी मत पूछिए इतना। यहां देखिए अरे सर OH देखिए साइड चेन जिसको कहते थे आज तक दुनिया में, वो अब मेन चेन होगा सर, क्योंकि यहां पर OH एक फंक्शनल ग्रुप है तो Numbering अब की बार बाहर, तो वन टू थ्री, जहां पे फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है वो जो चेन होगी वही मेन चेन होगी। तो अब की बार ए साइक्लिक पार्ट जो है वो मेन चेन का काम करेगा। ठीक है जी, ये लिख लीजिए। हाँ तो क्या बताइएगा, नाम लिख के बताइए तुरंत, कहिए वन पर ये क्या प्रेजेंट है, वन पर साइक्लोप्रोपाइल प्रेजेंट है, इसको क्या कहेंगे, एज अ साइड चेन, ये एज अ साइड चेन है। जहां Numbering करते हैं वो मेन चेन होता है, ये साइड चेन है, तो इसके लिए हम क्या कहेंगे, वन साइक्लोप्रोपाइल, वन साइक्लोप्रोपाइल और तीन कार्बन के लिए हम लिखेंगे propane one ol, that's it. इतना तो आसान है। आइए अगला बताइए, चलिए बताइए, यहां पर ये जो ओपन चेन है ये वाला, ये मेन चेन है या ये मेन चेन है, कैसे पता करेंगे? देखो भाई एक दो तीन, यहां पर तीन कार्बन है, इसमें भी एक दो तीन, तीन कार्बन है। साइक्लिक पार्ट में भी तीन कार्बन है, एसाइक्लिक पार्ट या ओपन चेन में भी तीन कार्बन है। फिर कैसे देखेंगे नंबर ऑफ कार्बन, क्या कोई डबल बॉन्ड है, फंक्शनल ग्रुप है? नहीं है। फिर क्या प्रेजेंट है, सब्स्टिट्यूएंट चेक करो। अगर मैं इसको मेन चेन मानूंगा, अगर मैं इसको मेन चेन मानूंगा तो उसमें देखो एक क्लोरीन भी लगा है और एक साइक्लोप्रोपाइल ग्रुप भी लगा है, मतलब दो सब्स्टिट्यूएंट है। लेकिन अगर मैं इसको मेन चेन मानूंगा तो ये पूरा का पूरा एक सब्स्टिट्यूएंट बन जाएगा। इसका मतलब ज्यादा नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट तब मिलेगा जब मैं इसको मेन चेन मानूंगा। तो Numbering मैं यहां करूंगा वन, यहां पर करूंगा टू और यहां पर कर दूंगा थ्री। तो ये है वन टू थ्री, ये मेन चेन है। अगर ये मेन चेन है तो भैया ये भाई साहब पता ही चल गया होगा क्या है, ये हो गए साइड में, है ना, ये है हमारे साइड चेन वाले लोग, साइड चेन। ये भैया क्लोरीन के लिए क्या लिखते थे, क्लोरो, ये तो है ही है साइड में भाई, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। इसके लिए लिखेंगे क्लोरो, लेकिन इस वाले साइड चेन के लिए अपन क्या लिखेंगे, साइक्लोप्रोपाइल, साइक्लोप्रोपाइल। तो अब देख लीजिए ध्यान से, दो हमारे पास साइड चेन मिले, मतलब दो आपको क्या मिल रहा है, substituent. Side chain as a substituent treat किया जाता है, ठीक है, ये साइड चेन है, ये मेन चेन। समझने में दिक्कत तो नहीं हो रही है? नहीं होना चाहिए वैसे तो। देखना अब लिखोगे कैसे, इनका नाम लिखो। कार्बन नंबर वन पर क्लोरीन है, कार्बन नंबर वन पर साइक्लोप्रोपाइल है। लिखोगे कैसे, साइक्लो को पहले लिखोगे क्लोरो को? सर क्लोरो को पहले लिखिए, क्यों, क्या कोई बता सकता है? कितने लोगों को समझ में आया? देखिए क्लोरो में सी एच है लेकिन साइक्लो में सी वाई है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में वाई बाद में आता है, तो लिखते हैं वन क्लोरो वन Cyclo, one chloro one cyclo propyl, one chloro one cyclopropyl. इससे अभी तक मैंने क्या बताया कि क्लोरीन और ये जो है एज ए सब्स्टिट्यूएंट है। अब इसके बारे में बताइए, ये जो मेन चेन है, तीन कार्बन की मेन चेन के लिए अपन प्रोपेन लिख देते हैं। अब बताइए भैया, इससे आसान का कर दें जी आपके लिए, आसान ही तो बनाया है। अगला देखते हैं, इनमें बताइए, अगर आपने इनको मेन चेन बना तो एक फंक्शन, एक क्या होगा, सब्स्टिट्यूएंट। अगर आपने इनको मेन चेन माना रिंग को, तो देखो काम बन जाएगा। कैसे होगा वो देख लीजिएगा। ये देखिए, ध्यान सुनिएगा, देखना Numbering देखना, देखना वन टू थ्री। अगर मैंने इसको मेन चेन माना तो क्या कहेंगे कि भाई एक क्लोरीन सब्स्टिट्यूएंट है और एक प्रोपाइल ग्रुप ये सब्स्टिट्यूएंट है, दो सब्स्टिट्यूएंट इसके ऊपर लगे हुए हैं। लेकिन अगर तुम इसको मानते हो मेन चेन तो उस पर सिर्फ ये पूरा ये मिला करके एक सब्स्टिट्यूएंट होगा। तो जहां ज्यादा नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट है, रिंग पर ज्यादा सब्स्टिट्यूएंट है, एक क्लोरीन और एक प्रोपाइल, इसलिए इसके हिसाब से चलेंगे। अगर ये मेन चेन है, गिनती इसकी हुई है, तो बताइए इसके लिए क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे साइक्लोप्रोपेन, प्रोपेन। देखो मेन चेन कौन है भैया, रिंग वाला मेन चेन है, तो इसके लिए नाम हो गया साइक्लोप्रोपेन। वन पर क्या लगा, क्लोरीन। अच्छा Numbering में मैंने वन पर क्लोरीन क्यों लिखा, यहां वन क्यों नहीं लिखा भाई, क्योंकि ये इसका नाम आता है प्रोपाइल, ध्यान दीजिएगा, इसका नाम आएगा प्रोपाइल। तो प्रोपाइल को आगे लिखा जाए कि क्लोरो को, मतलब क्लोरो के हिसाब से Numbering हो या प्रोपाइल, सर अल्फाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से Numbering करिए, तो क्लोरो के हिसाब से Numbering करिए, इसलिए यहां पर वन लिखा है, ठीक है। तो लिख लीजिए आप यहां पर one chloro, one chloro, one chloro two propyl, one chloro यहां पर लिखेंगे टू, यहां नीचे लिख देता हूं प्रोपाइल, टू प्रोपाइल, फिर आएगा साइक्लोप्रोपेन, ठीक है। थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, इसको पूरा लिख देते हैं, टू प्रोपाइल साइक्लोप्रोपेन, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसका पूरा नाम बनेगा। ओके, I hope आपको आनंद आया होगा। ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन क्या है, compound having only primary hydrogen atoms. इसमें से कौन सा ऐसा जहां पे सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी हाइड्रोजन है और कुछ है ही नहीं, कौन सा ऐसा है, करके देख लीजिएगा, हमसे मत पूछिए जी। ये क्वेश्चन का जवाब आप दे देंगे क्या? एम्स 2014 वन डिग्री, आपको इनके स्ट्रक्चर्स बनाने हैं और प्राइमरी हाइड्रोजन ढूंढने हैं। मैं कमेंट चेक करूंगा, ध्यान रखना, छोड़ मक्की मत आ जाना कि सर हमको क्या पता, आपको सब बताना चाहिए, हम आप, हमने आपकी जिम्मेदारी ली है, हैं? ऐसा तो नहीं सोच रहे हो तुम बोल भाई, अगला हमें पढ़ना है, यहां से शुरुआत होती है आपके प्रैक्टिस पार्ट की। अब हो चुका जितना सीखना था सीख लिया, अब हम प्रैक्टिस के थ्रू जो सीख चुके हैं, जो जानते हैं, उसको बहुत मजबूत बनाएंगे और बहुत कंक्रीट बनाएंगे। तो आइए सारे फंक्शनल ग्रुप एक एक करके डिस्कस कर डालते हैं। ओके, अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप देखने में कैसा दिखता है भैया? वो है OH, ऐसा रहेगा, ठीक है। इसके बारे में हल्का सा पढ़ भी लिया हमने, कोई बात नहीं। आइए देखते हैं, अगर मैं OH के लिए सफिक्स लिखूं तो हम क्या लिखेंगे? ऑल लिखेंगे, और प्रीफिक्स लिखूंगा तो हाइड्रोक्सी लिखेंगे। क्या लिखेंगे जी? हाइड्रोक्सी लिखेंगे। इन पर चर्चा थोड़ी हो चुकी है, कोई बात नहीं, लेकिन एक बार देखते हैं। जैसे यहां एक ही कार्बन है तो एक कार्बन के लिए अपन मेथ लिखेंगे, बल्कि मीथेन लिखेंगे, ठीक। और इसी पर OH प्रेजेंट है तो मीथेनॉल लिखेंगे। अब यहाँ वन ऑल लिख करके मजाक थोड़ी ना बनाएंगे यार, एक ही कार्बन है, है ना। आइए अगला देखते हैं। अगर मैं यहाँ की बात करूं तो OH एक फंक्शनल ग्रुप है। ये फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से लगा है उसको क्या करना है, हमें Numbering देनी है। तो वन और ये रहेगा टू। तो फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से लगा है उस कार्बन को मिनिमम नंबर प्रोवाइड करिए, क्योंकि OH एक ऐसा है जो पापा की कैटेगरी वाला है, ठीक है जी। अच्छा, तो सर यहां पर इस तरीके से वन आपने लगाया। दो कार्बन की वजह से हम यहां इथेन लिखेंगे। क्या लिखेंगे? इथेन लिखेंगे और ऑल, तो इथेनॉल लिख देंगे। देखो दो ही कार्बन है, आप इथेन वन ऑल लिखेंगे कोई फायदा नहीं है भैया, इथेनॉल से ही वही बात निकलेगी जो इथेन वन ऑल से बात निकलेगी, है ना। देखिए यहां पर, यहां पे बात असर करेगी। देखिए OH है, जहां पे जुड़ा है वहां पे मिनिमम नंबर देने के लिए यहीं पे शुरुआत कर लेते हैं, वन टू थ्री। तो तीन कार्बन के लिए अपन क्या लिखते हैं बोलो? प्रोप लिखते हैं। क्या लिखते हैं? प्रोप, बल्कि प्रोपेन लिख देता हूं। क्यों लिख रहा हूं प्रोपेन? क्योंकि वन टू थ्री कहीं पर आपको डबल ट्रिपल नहीं दिख रहा है, सिर्फ सिंगल बॉन्ड ही दिख रहे हैं। वन पर ऑल है तो प्रोपेन वन ऑल। और आपको पता है क्योंकि सफिक्स की शुरुआत ओ से हो रही है इसलिए यहां पर एन नहीं लिखेंगे, एल्केन नहीं लिखेंगे, प्रोपेन में ई नहीं आएगा लास्ट में, वो ई हटा देंगे, दैट्स इट, इतनी सी बात है। अच्छा, इनमें देखिए, क्या मैं यहां पर कार्बन नंबर वन दे दूं? नहीं सर, आपने तो कहा था OH के कार्बन जिससे जुड़ा है उसको मिनिमम नंबर चाहिए, तो एक किनारे से शुरुआत किया करिए इसमें वन टू थ्री। तो हम लिखेंगे दूसरे पर OH है तो क्या कहेंगे बताइए? तीन कार्बन के लिए अपन क्या लिखते हैं? प्रोप, तो लिख देंगे propane, propane two, propane two ol. क्या? प्रोपेन टू ऑल। तीन कार्बन की एक चेन जहां कार्बन नंबर दो पर एक क्या प्रेजेंट है, ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है। आसान है, बेहद बेहद आसान है। यहां की बात कर लेते हैं। यहां की अगर मैं बात करूं तो कहूंगा मैं यहां पे वन है, यहां पे टू है, यहां पे थ्री है। नाम बोलिए क्या होगा। आप देखिए यहां से कितना ही अंतर है, तो एक बात समझ में आ गई कि दूसरे पर, दूसरे नंबर के कार्बन पर ये क्या प्रेजेंट है, ये मिथाइल प्रेजेंट है। तो कैसे लिखेंगे, लिखेंगे टू मिथाइल, बाकी पूरा नाम यही है, बाकी पूरा नाम यही है। तो दो पर क्या प्रेजेंट है, मिथाइल, तीन कार्बन का एक मेन चेन, तो क्या हो गया प्रोपेन, और दूसरे पर OH, तो क्या होगा पूरा नाम, two methyl propane two ol. कितना आसान है जी, बेहद आसान है, है ना। आइए अल्कोहल में और देखते हैं। तीन कार्बन की एक चेन है, तो यहां क्या होगा, यहां देखो कार्बन कार्बन कार्बन, अब कहीं से Numbering करिए वन टू थ्री, तीन कार्बन की चेन है, उस पर OH OH ग्रुप लगे, तो तीन कार्बन के लिए अपन को क्या लिखना होता है, लिखना होता है जी जनाब प्रोपेन, प्रोपेन लिख दिया। अब देखिए वन टू थ्री तीनों कार्बन पर, तो लिखेंगे प्रोपेन वन टू थ्री, ऐसे लिखेंगे वन टू थ्री। इसके बाद ट्राई, ट्राई मतलब तीन, तीन क्या प्रेजेंट है, ओ एल, ऑल प्रेजेंट है, तो इसको कहते हैं propane one two three triol, propane one two three triol. Simple है भाई, अगर हमें OH ग्रुप दिख रहा है तीन जगह पर तो नाम लिखने के लिए प्रोपेन वन टू थ्री ट्राइऑल लिख सकते हैं। अच्छा ये तो आसान था। आइए ये देखते हैं OH ग्रुप कहां से जुड़ा है भैया, इस कार्बन पे। तो कैसे करना है, इस कार्बन को कार्बन नंबर वन, तो क्या मुझे यहां टू थ्री फोर फाइव लिखना चाहिए? नहीं सर, कैसी गलती कर रहे हैं आप। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो वन फाइव आएगा क्या, सेट ऑफ लोकेंट। लेकिन अगर आप यहां पे वन करके टू यहां लिखते तो आपको वन टू मिलता, वन टू मिलता, तो आपको वन टू प्रेफर करना चाहिए। यस जनाब, तो इसलिए वन फाइव वाला नहीं प्रेफर करेंगे। ध्यान दें, ध्यान देंगे तो सब समझ में आएगा जी। तो वन के बाद देखिए टू यहां पे है, थ्री यहां पे है, फोर यहां पे है, फाइव यहां पे है। पांच कार्बन की एक क्या हो गई, साइक्लिक चेन है जो कि नाम बनाती है। पांच कार्बन की एक साइक्लिक चेन क्या नाम बनाएगी, बोलो साइक्लो, साइक्लोपेंटेन। क्या होगा, साइक्लोपेंटेन, साइक्लोपेंटेन। साइक्लोपेंटेन से पांच कार्बन की एक चेन बन गई। अच्छा अब देखिए साइक्लोपेंटेन के बाद वन पर क्या प्रेजेंट है, OH। हमने वन ऑल लिखना होता है क्या? यस, क्योंकि OH क्या है, एक सेकेंडरी सफिक्स बनाने वाला फंक्शनल ग्रुप है। लेकिन ये सी एच थ्री क्या है, सी एच थ्री तो सब्स्टिट्यूएंट है, तो दूसरे पर C H three means that two methyl, ये क्या होगा, टू मिथाइल। तो नाम बनेगा two methyl cyclopentane one ol. तो इसका ये नामकरण होगा। I hope आपको समझ में आ रहा हो, बड़ा आसान सा है। इसको देखिए यहां पर अब मैं OH को प्रेफर करूं या डबल बॉन्ड को प्रेफर करूं। सर आपने तो बताया था कि फंक्शनल ग्रुप को आप ज्यादा इज्जत दीजिए विद रिस्पेक्ट टू मल्टीपल बॉन्ड, तो Numbering यहां से होगी, तो one two three four five, पांच कार्बन की एक चेन के लिए अब तक जीवन में पेंटेन ही लिखा गया तो वही लिखना चाहिए, है ना। नहीं, कार्बन नंबर थ्री पर डबल बॉन्ड है तो पेंट लिख करके थ्री पर ईन लिखना चाहिए, पेंट थ्री ईन, वन पर ऑल, क्या लिखना है, वन पर ऑल। एक चीज तो समझ में आ गई होगी, क्योंकि यहाँ ऑल में ओ है तो यहाँ लास्ट में ई नहीं आएगा ईन में, ठीक है। तो यहाँ पर नाम बनता है कि पांच कार्बन की चेन है तो पेंट, तीसरे पर डबल बॉन्ड है तो ईन, वन पर ओ एच है तो ये बन जाएगा। आनंद की अनुभूति हुई होगी। यहां देखिए ये सर पीएच क्या होता है, है ना, जानबूझ के मैंने लिखा है ताकि आपको ये चीज पता चल जाए। पीएच मतलब फेनाइल बेंजीन रिंग, एक्चुअली ये यही है। देखिए मैं आपको दिखाता हूं, चाहे पेपर में ये आ जाए तब भी आप यही बनाएंगे। ये देखिए, ये देखो भैया, ये एक ही बात है, है ना। तो इसके लिए बेंजीन एज ए सब्स्टिट्यूएंट क्या होता है, फेनाइल। तो कैसे लिखेंगे, यहां पे भी सेम कहानी है ना। OH को प्रेफरेंस दीजिए क्योंकि फंक्शनल ग्रुप एक दो तीन चार, तो क्या लिखेंगे देखिएगा, दूसरे पर फेनाइल प्रेजेंट है तो लिखेंगे टू फेनाइल। पीएच का मतलब benzene ring as a substituent, तो टू फेनाइल, चार कार्बन की एक चेन के लिए ब्यूट, लेकिन कार्बन नंबर थ्री पर डबल बॉन्ड तो टू ईन, और वन पर क्या होगा, अरे बोल रे बालक, ऑल होगा। सर आसान है, काहे काहे बिना आप जो है इतना सरदर्द ले रहे हैं, हमें सब समझ में आ रहा है। आगे बढ़ जाएं। हाँ, एमाइन के लिए फंक्शनल ग्रुप क्या है, NH2। अगर मैं सफिक्स और इसकी बात करूं तो ये क्या लिखा जाएगा, इसकी बात करूं तो यहां पर तो भैया एमाइन ही लिखा जाएगा, और यहां जो है प्रीफिक्स के लिए एमिनो लिखा जाएगा। अच्छा देखते हैं अब NH3 के लिए पहले मैं जान लीजिए कुछ चीजें सीखेंगे, बाद में नाम पे आते हैं। NH3 को कहते हैं अमोनिया, क्या कहते हैं, अमोनिया, ठीक। और अगर NH3 में से एक हाइड्रोजन हटा करके कोई एल्काइल ग्रुप या कार्बन की चेन लगा दी जाए, देखिए क्या किया, एक हाइड्रोजन हटाया कार्बन की एक चेन लगा दी, तो इसको कहते हैं वन डिग्री एमाइन। क्या कहते हैं, वन डिग्री एमाइन। ध्यान सुनना, क्योंकि कार्बन से, सॉरी नाइट्रोजन से एक कार्बन जुड़ा है, नाइट्रोजन से जब एक कार्बन के थ्रू चेन जुड़ा होता है तो उसको वन डिग्री एमाइन कहते हैं। लेकिन यहां जो नाइट्रोजन है देखिए, उससे एक कार्बन इधर एक कार्बन इधर जुड़ा है, मतलब इस नाइट्रोजन से दो कार्बन जुड़े हैं, तो इसके लिए इसको कहते हैं टू डिग्री एमाइन। क्या कहते हैं इसको, टू डिग्री एमाइन। अगला देखेंगे, यहां नाइट्रोजन पे तीन कार्बन कनेक्टेड है तो इसको कहते हैं थ्री डिग्री एमाइन या टर्सरी एमाइन। तो पहले ये बेसिक इनके नाम आपको आने चाहिए कि क्या बोलते हैं इनको। अभी ये IUPAC नाम नहीं है इनके, मतलब एक तरीके से आप समझिए कि क्लासिफिकेशन है, है ना। अब इनके नाम लिखना शुरू करना है, कैसे लिखना है वो समझिए। जब NH2 group है तब तो एमाइन लिखना ही है, लेकिन Numbering कैसे करेंगे देखो, NH2 group कहाँ जुड़ा हुआ है, इस कार्बन से, तो इसको वन दीजिए, ये टू। ये कौन है हमारा भैया, ये कौन है जी, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप है, FG, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप है। अच्छा, दो कार्बन के लिए हम क्या लिखते हैं बताइए, दो कार्बन के लिए हम लिखेंगे ईथेन, दो कार्बन के लिए हम ईथेन लिखेंगे और वन पर एमाइन है तो हम लिख देंगे इथनामाइन। देख लीजिए मैंने क्या लिखा है, इसको क्या नाम देंगे, इथेन एमाइन, इथनामाइन, एक साथ मिला के बोलिए इथनामाइन बोला जाता है। अच्छा जी, यहां बताइए यहां कैसे करेंगे सर, यहां पर तो नाइट्रोजन पर आपको इस तरीके से दिख रहा है दो कार्बन, तो क्या करिए जो सबसे बड़े कार्बन की चेन है, नाइट्रोजन पर देखिए एक चेन ये है, एक चेन ये, यहां एक कार्बन है, यहां दो कार्बन है, तो जहां दो कार्बन है उसका Numbering करिए वन टू, बड़ी चेन पर Numbering करिए, बड़ी चेन से Numbering के थ्रू जो मिल रहा है वो लिख लीजिए, that is ethane, है ना, ईथेन। और वन पर ही जैसे समझिए कि NH2, वन पर क्या नाइट्रोजन कनेक्टेड है, तो डायरेक्ट यहां एमाइन लिख दीजिए, ठीक। इतने से समझ में आ गया ये इथनामाइन है, लेकिन अभी हमने ये नहीं बताया कि नाइट्रोजन पर मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है। नाइट्रोजन पर ये चीज जो है एज अ सब्स्टिट्यूएंट बताई जाएगी, ये क्या बताया जाएगा, एज अ सब्स्टिट्यूएंट बताया जाएगा। ये भाई साहब जो बड़ी चेन है, है ना, जो लॉन्गर कार्बन चेन है ना, उसको मेन चेन बताया जाएगा, उसको मेन चेन की तरह कंसीडर किया जाएगा और उसी के साथ नाइट्रोजन को भी, ठीक है। तो आप बताइए हम क्या लिखेंगे कि नाइट्रोजन पर मिथाइल, तो ऐसे लिखते हैं, लिखते हैं नाइट्रोजन पर मिथाइल, एन मिथाइल, पढ़िए मेरे साथ क्या लिखा है, नाइट्रोजन पर मिथाइल, एन मिथाइल, और इसको क्या बोलेंगे, इथनामाइन बोलेंगे, that's it, N methyl ethanamine. आसान है ना, आसान है ना, इसको बताइए। अब इनमें देखो तो क्या दिख रहा है, ये तो सब में एक एक कार्बन, तो किसी एक को मेन चेन मानना पड़ेगा। तो इसको मेन चेन मान के हम देखते हैं यहाँ पे कार्बन नंबर वन है, तो एक कार्बन वाले को, इतने एक पार्ट को ध्यान से देखना, एक कार्बन से हमें क्या मिलता है, मेथ। क्या मिलता है भैया, मेथ मिलता है। तो इससे बन जाएगा मीथेन। और ये नाइट्रोजन भी इसी के साथ कंसीडर करिए, क्योंकि हमने क्या बताया कि इतने पार्ट को इस तरीके से मेन चेन मानना है, तो ये हो गया मान लीजिए मेन चेन। तो हम लिखेंगे मिथेना, मिथेनामाइन, मतलब methane and amine, C S three और नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन पर दो सी एस थ्री कनेक्टेड हैं, नाइट्रोजन पर दो सी एस थ्री, तो कैसे लिखते हैं, एन एन, नाइट्रोजन पर दो C S three, N N dimethyl, N N dimethyl, N N dimethyl. अब आप देखें, समझ में आ रहा होगा आपको कि नाइट्रोजन पर दो मिथाइल है तो पढ़ते हैं एन एन डाई मिथाइल, और इतने पार्ट को एक साथ पढ़ करके मेन चेन बना देते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं मिथनामाइन। आई होप आपको आनंद की अनुभूति हुई हो। आइए अगला देखते हैं। अगला एमाइन में प्रैक्टिस और बढ़ानी है, तो यहां पर NH2 एक फंक्शनल ग्रुप है, हमें क्या करना, मिनिमम नंबर देना हो तो वन टू थ्री। आपको पता है NH2 कहां पे आता है, पापा की फैमिली में, है ना, तो इसलिए ऐसा लिखा जाएगा। हम क्या लिखेंगे, एकदम अल्कोहल की तरह लिख दीजिए, ठीक है। टू पर एमाइन आ रहा है, ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, हम तो लिखने वाले हैं भैया propane two amine, propane two amine. अच्छा जी, यहां देख लीजिए, अब डबल बॉन्ड को प्रेफरेंस दें NH2 को। अरे सर कैसी बात कर रहे हैं, NH2 तो सर फंक्शनल ग्रुप होता है ना, तो फंक्शनल ग्रुप को प्रेफरेंस दीजिए। यहां वन लिखिए, यहां टू और यहां पे थ्री। तीन कार्बन की चेन के लिए आज तक हमने जब प्रोप लिखा है अब भी वही लिखेंगे, लेकिन कार्बन नंबर टू पर डबल बॉन्ड है तो लिखेंगे टू पर ईन। क्या लिखेंगे, टू पर ईन लिखेंगे, और इसके बाद वन पर एमाइन लिख देंगे, वन पर एमाइन लिख देंगे। इस तरीके से इसका नाम बन जाएगा प्रोपेन टू इन वन एमाइन। इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या शायद नहीं आ रही होगी, ठीक है। अब यहां देखिए दो NH2 ग्रुप है, देखने में बड़ा भीषण लगेगा लेकिन कुछ नहीं है। एक तरफ गिनिए one two three four five six, छह कार्बन की चेन के लिए आज तक हेक्सेन लिख करके हम लोग खुश प्रसन्न थे, तो अभी भी हेक्सेन लिख देते हैं, तो लिख देंगे हेक्सेन। फिर देखें दो NH2 ग्रुप है, तो अब की बार कैसे लिखेंगे, हेक्सेन वन, हेक्सेन वन और six, hexane one six di amine, hexane one six di amine. दो NH2 ग्रुप है तो उसके लिए डाई एमाइन कहां प्रेजेंट है, कार्बन नंबर वन और सिक्स पर प्रेजेंट है। लेकिन अगर ऐसा होता एक OH और एक NH2, अब बताइए, अब तो दो फंक्शनल ग्रुप हो गए सर, दो फंक्शनल ग्रुप में कोई एक जूनियर कोई एक सीनियर, पता कर लेते हैं। हमें पता है कि प्रायोरिटी ऑर्डर के हिसाब से आप देखेंगे तो OH जो होगा ये आपको सीनियर फंक्शनल ग्रुप नजर आएगा, सीनियर फंक्शनल ग्रुप नजर आएगा, और NH2 सबसे लास्ट में आता है, इसीलिए ये जूनियर फंक्शनल ग्रुप है। और जो जूनियर फंक्शनल ग्रुप है उनसे प्रीफिक्स बनेगा, तो NH2 के लिए प्रीफिक्स क्या होता है, अच्छा पीछे चला गया, एमाइनो होता है या एमिनो होता है, कमीनो मत कह देना भैया, एमिनो। क्या एमिनो, इसके लिए प्रीफिक्स यूज होगा एमिनो। लेकिन यहां क्योंकि ये क्या है भैया प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है या सीनियर फंक्शनल ग्रुप है, तो इसके लिए हम ऑल यूज करेंगे एज अ सफिक्स।
एज अ सफिक्स। और जो ये भाई साहब हैं उनके लिए हम यूज करेंगे प्रीफिक्स। तो इनका प्रीफिक्स क्या होता है? प्रीफिक्स एमिनो होता है। दैट्स इट, इतनी से काम बन गया। आसान था क्या? हाँ सर आसान था। किसकी तरफ से Numbering करें? अरे भैया जो सीनियर है उसके हिसाब से चलिए, one two three four five six. अब देखिए जो प्रीफिक्स की तरह लिखा जाता है वो एज ए सब्स्टिट्यूएंट लिखा जा रहा है, तो कैसे लिखेंगे? सिक्स एमिनो, तुरंत लिखेंगे सिक्स कार्बन पर एमिनो प्रेजेंट है, और क्योंकि वहां पे छह कार्बन है तो हम हेक्सेन लिख देंगे, हेक्सेन लिख देंगे। और हेक्सेन के कार्बन नंबर वन पर OH है तो हेक्सेन वन और लिख देंगे, हेक्सेन वन और लिख देंगे। आई होप आपको कॉन्सेप्ट थोड़ा और क्लियर हुआ होगा। देखिए अब सब समझ में आ रहा होगा क्योंकि प्रैक्टिस चल रही है अब। ठीक है जी, यहां बताइए, चलिए चलिए करने की कोशिश करिए, यहां करने की कोशिश करिए, मैं आपकी थोड़ी हेल्प करूंगा। ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, क्योंकि वैसा सा ही मैंने पढ़ा दिया एक्चुअली। थ्री, तो यहां पर हम कर लेते हैं फोर, यहां पे मैं कर लेता हूं फाइव, यहां पे कर लेता हूं सिक्स, बस लिख लेंगे। NH2 ग्रुप यहां पर कैसा काम करेगा सर? ये तो NH2 ग्रुप जो है, देखो सीनियर फंक्शनल ग्रुप तो ये है, सीनियर फंक्शनल ग्रुप है तो इसका मतलब नाम के लास्ट में ऑल आना चाहिए, नाम के लास्ट में, और नाम के शुरुआत में एमिनो आना चाहिए। क्या आना चाहिए? एमिनो। अभी बताया था NH2 क्या होता है, जूनियर फंक्शनल ग्रुप है विद रिस्पेक्ट टू OH, और चार पर इथाइल है, पांच पर मिथाइल है। दैट्स इट. ढूंढ लीजिएगा कि सारा हमसे ही पूछने वाले हैं, कर लेंगे जनाब, कौनो दिक्कत कौनो परेशानी कौनो समस्या नहीं होनी चाहिए। दो पर एमिनो, चार पर इथाइल, पांच पर मिथाइल, देख लीजिए ये मिथाइल बचा हुआ है, है ना, ये present and hexane one ol means that हमें तो देखने में लग रहा है पहला सही है, बाकी आप बताइएगा। थायोल तो बहुत ज्यादा पूछा भी नहीं जाता, लेकिन ठीक है एक बार देख लेते हैं। एस एच, ठीक है, तो यहां पर क्या होगा, थायोल के लिए लिखा जाता है भैया थायोल ही सफिक्स, और इसका प्रीफिक्स होता है मरकेप्टो, मरकेप्टो, ठीक है जी, अजीब सा ही नाम है, है ना। इसका नाम बताइए क्या होगा, लिखेंगे मेथ, बल्कि लिखेंगे मीथेन, इसके बाद हो जाएगा थायोल, तो मीथेन थायोल, यहां मीथेन थायोल बनेगा, ठीक है। इसी तरीके से यहां पे अगर मैं नामकरण करूं तो OH और SH में OH क्या होता है, पहले आता है, SH बाद में आता है, तो Numbering के हिसाब से वन यहां शुरुआत होगी, दो यहां पे होगा, तीन यहां पे होगा। अब बताइए ये जो है अगर सीनियर फंक्शनल ग्रुप है तो सीनियर फंक्शनल ग्रुप से तो सफिक्स लिखा जाएगा, सफिक्स लिखा जाएगा, दैट विल बी ऑल। और मरकेप्टो लिखा जाएगा इनके लिए प्रीफिक्स, क्योंकि भैया ये सेकेंडरी क्या हो जाएगा, बताओ बताओ बताओ। प्रायोरिटी ऑर्डर में आप देखेंगे OH ऊपर आता है, SH बाद में आता है। इसका मतलब ये हुआ कि SH के लिए हमें प्रीफिक्स यूज करना पड़ेगा, that is, that is what, mercapto. तो यहां पर लिख लेंगे मरकेप्टो, मरकेप्टो, मरकेप्टो यहां पर यूज कर लीजिए। तो क्या कहिए, टू मरकेप्टो, दूसरे पर मरकेप्टो प्रेजेंट है, तो two mercapto propane one ol, two mercapto propane one ol यहां पर आ जाएगा। बात करते हैं कीटोन की, है ना। कीटोन का फंक्शनल ग्रुप देखने में कैसा होता है, ऐसा होता है, सी डबल बॉन्ड ओ और इधर भी एक बॉन्ड होता है, यहां भी एक कार्बन होगा, यहां भी एक कार्बन होगा, तो इसको आर या कोई भी एल्काइल या एराइल ग्रुप जोड़ देते हैं, ठीक है। फिलहाल इतना ही जान लीजिए, है ना। सफिक्स की बात करें तो यहां पर ओन आता है, कीटोन याद करना भी आसान है, कीटोन के लास्ट में क्या आता है, ओन, सफिक्स। प्रीफिक्स जो होता है वो ऑक्सो लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है, वो ऑक्सो लिखा जाता है, ओ एक्स ओ, ऑक्सो, ठीक है जी। आइए देखते हैं, पहला जैसे हमारे सामने लिखा हुआ तो ये वन, ये टू, ये थ्री, तीन कार्बन की एक चेन है। यहां पर भी हमने क्या बताया था, कीटोन भी कहां होता है, पापा वाले ग्रुप में है, तो वहां पे हमें क्या करना है, उसके कार्बन को मिनिमम नंबर प्रोवाइड करना है, दैट्स इट. मिनिमम नंबर यहाँ पे टू प्रोवाइड हो जाएगा। तो तीन कार्बन की चेन के लिए अपन क्या लिखते हैं बोलो, तीन कार्बन के लिए हम लिखेंगे प्रोप, और कार्बन नंबर टू पर क्या प्रेजेंट है, ओन, तो लिख दो आप। अच्छा ए एन तो लिखा ही नहीं भाई, एक चीज गड़बड़ नहीं हो गई क्या, वन डिग्री प्रीफिक्स कहाँ गया भैया, प्रोपेन देन टू ओन। वैसे टू ओन लिखने का कोई फायदा होता नहीं, डायरेक्ट इसको लिखिए प्रोपेनोन, है ना। क्यों, क्योंकि अगर कीटोन है तो वो देखिए बीच वाले कार्बन पे ही होगा, ये किनारे की तरफ नहीं हो सकता, है ना, क्योंकि जहां भी किनारे हुआ उसके बाद कार्बन नहीं आ रहा है, जबकि कीटोन में कार्बन बीच में, उस पर डबल बॉन्ड और इधर भी कार्बन इधर भी कार्बन होना जरूरी है। यहां देख लेते हैं, यहां पे अगर मैं Numbering करूं तो ये कार्बन तो कार्बन नंबर वन है, तो ये कार्बन टू है ना, तो ये हो जाएगा थ्री, ये है फोर, यहां फाइव, यहां सिक्स। छह कार्बन की चेन का साइक्लिक स्वरूप देख करके किसी के दिमाग में साइक्लोहेक्सेन जैसा शब्द तो जरूर आएगा। साइक्लोहेक्सेन आ गया, वन पर क्या प्रेजेंट है, कीटोन, ये कीटोन है और इस कीटोन का कार्बन हमने गिना हुआ है, तो हम लिखते हैं ऐसे cyclohexane one one, cyclohexane one one. अच्छा, और कार्बन नंबर टू पर क्या प्रेजेंट है, सी एच थ्री मतलब मिथाइल, तो लिखते हैं टू मिथाइल क्या लिखते हैं? टू मिथाइल, दूसरे पर मिथाइल, और इतना पार्ट को हम क्या कहते हैं? साइक्लोहेक्सेनोन कहते हैं। दोबारा सुन लीजिए क्या कहते हैं? साइक्लोहेक्सेनोन कहते हैं। ठीक है, तो इतनी बात क्लियर हो गई होगी। अब ये देख लीजिए कृपया एक बार, देखिए यहां पर आप बताइए कि हम कहां शुरुआत करें सर, यहां से कर लीजिए, one two three four five six. अरे भाई फंक्शनल ग्रुप के सामने डबल बॉन्ड की क्या ही औकात। तो छह कार्बन की चेन के लिए कोई भी कहेगा कि हे बालक हेक्सेन लिख करके प्रसन्न रहिए, है ना। क्या हेक्सेन लिखना है? नहीं, क्योंकि डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो पांच पर ईन लिखना होगा, तो हेक्स लिख करके फाइव पर ईन लिखना पड़ेगा। फाइव पर ईन, टू पर क्या प्रेजेंट है? कीटोन, तो क्या लिखते हैं? टू पर ओन प्रेजेंट है, तो टू ओन हो जाएगा। तो hex five ene two one हो जाता है। I hope आपको यहां पे आनंद की अनुभूति होती है। अब बात आती है कार्बोक्सिलिक एसिड की। तो कार्बोक्सिलिक एसिड की अगर मैं बात करूं तो यहां है सी डबल ओ एच, क्या हो जाता है? C double O H group. अच्छा क्या होता है भैया सफिक्स इसका? इसका सफिक्स है ओइक एसिड। क्या होता है? Oic acid. और एक और भी होता है कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या? कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है, ध्यान रखना जो ओइक एसिड है वो कब यूज करना है आपको ये सीखना होता है। और अभी मैं ये बाद में बताऊंगा, ये वाला पार्ट बाद में बताऊंगा कि कार्बोक्सिलिक कब लिखते हैं। ठीक है, वो भी रटना नहीं पड़ेगा, ज्यादा लॉजिक रूल इन सब में फंसना नहीं है। इसको कहते हैं कार्बोक्सी, इनका प्रीफिक्स होता है कार्बोक्सी। आइए देखते हैं, अगर मैं इसकी बात करूं तो यही सबसे छोटा बिरादरी है। यहां पर देखिए एक ही कार्बन है, एक ही कार्बन के लिए हमने क्या लिखना है? मीथेन लिखना है। मीथेन और वन एक ही कार्बन था, ये कार्बन हमने काउंट किया है, गिना है, तो हम कौन सा प्रीफिक्स यूज करेंगे? पहला वाला ओइक, तो हम लिखेंगे मीथेनोइक एसिड। क्या कहते हैं इसको? मिथेनोइक एसिड। तो हो गया मीथेन ओइक एसिड। बस सिंपल बात है। अगली बातचीत करिए, यहां देखिए यहां पे दो कार्बन है और हमने क्या कहा था, जब आपको सी डबल ओ एच दिखे तो ये खुद मम्मी जी ही निकल गई भैया, है ना। तो वन और यहां पे क्या आएगा टू, दो कार्बन के लिए क्या हो जाएगा? इथेन ओइक एसिड। क्या हो जाएगा? इथेनोइक एसिड हो जाएगा। तो यहां पर देखिए ethane oic acid. I hope आपको समझ में आया हो। अगला देखिए, यहां पे देखो दो आपको एसिड दिख रहा है, अगर दो एसिड दिखे तो यहां पर कार्बन नंबर वन दीजिए, यहां पर कार्बन नंबर टू दीजिए, यहां पर कार्बन नंबर थ्री दीजिए, यहां पर कार्बन नंबर फोर दीजिए। अगर चार कार्बन इस तरीके से है, ध्यान से सुनिएगा, चार कार्बन इस तरीके से है और सी डबल ओ एच के कार्बन को इस तरीके से हमने काउंट करना शुरू किया। अब देखो एक बात तो कंफर्म है ना कि एक तरफ से गिनोगे तो वन टू थ्री फोर ऐसा ही गिनोगे। हाँ, अब चार कार्बन के लिए हम क्या लिखेंगे, बोलो मेरे साथ।
चार कार्बन के लिए हम क्या लिखें सर? चार कार्बन के लिए तो हमें आज तक ब्यूट लिखना सिखाया गया, तो हम ब्यूटेन लिखेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए वन टू के बीच में कहीं डबल बॉन्ड नहीं है, टू थ्री के बीच में कहीं डबल बॉन्ड नहीं है, थ्री फोर के बीच में कोई डबल बॉन्ड नहीं, इसलिए हमने ब्यूटेन लिखा। अच्छा, वन और फोर पर क्या प्रेजेंट है भैया? ओइक एसिड प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? Oic acid as a suffix. तो हम लिखेंगे one four dioic acid. One और फोर पर क्या प्रेजेंट है? डाई ओइक एसिड प्रेजेंट है, दो एसिड प्रेजेंट है, दैट इज डाईओइक एसिड। ठीक है, क्या प्रेजेंट है भैया? डाईओइक। तो हम बोलते हैं ब्यूटेन वन फोर डाईओइक एसिड। ठीक है, ध्यान रख पाएंगे। हमें क्या करना है? काउंट करना है, फिर इसके बाद चार कार्बन है वैसा लिख दो, फिर वन और फोर पर बताओ कि ओइक एसिड प्रेजेंट है। कहानी खत्म है। यहां पर आइए, यहां पर थोड़ा लॉजिक बुद्धि लगाइए, क्या होगा बताइए। अभी फेनाइल बता चुका हूं, बुद्धि लगाओगे समझ में आएगा। सी डबल एस से शुरुआत करें, फंक्शनल ग्रुप एक दो तीन चार, चार कार्बन की अगर मेन चेन हुई तो क्या मैं इसके लिए ब्यूटेन लिख सकता हूं क्या? सर लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ब्यूटेन के कार्बन नंबर वन पर ओइक एसिड है तो हम लिख देंगे one oic acid, butanoic acid. ये हो गया ब्यूटेनोइक एसिड, इतना पार्ट। लेकिन अभी देखिए ये जो भाई साहब प्रेजेंट है ये हैं कौन? ये benzene as a substituent phenyl बोला जाता है। क्या बोला जाता है? फेनाइल बोला जाता है। तो कार्बन नंबर चार पर फेनाइल है तो लिख दीजिए फोर फेनाइल, क्या हो जाएगा जी? Four phenyl butane one oic acid, या डायरेक्ट बोल दो ब्यूटेनोइक एसिड। बोलो बात समझ में आ गई है क्या? अरे सर आ चुकी है। अब एक बात देखिए, यहां पर बताइए Numbering कैसे। Numbering का तरीका वही है, तो यहां वन कर लीजिए, यहां दो। फंक्शनल ग्रुप कहां लगा है? साइड चेन में, बाहर की तरफ, रिंग में नहीं लगा है। तो इस समय रिंग जो है मेन चेन नहीं बल्कि मेन चेन ये होगा। दो कार्बन के लिए कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। यहां पर हमें इथेनोइक एसिड लिखने में कोई परहेज नहीं है। ठीक है, दो कार्बन के लिए हमने इथेनोइक लिख दिया। और कार्बन नंबर टू पर ये जो भाई साहब प्रेजेंट, उनका नाम क्या है? वैसे तो इनको साइक्लोहेक्सेन कहते हैं, वैसे तो इनको साइक्लोहेक्सेन कहते हैं, लेकिन जब साइक्लोहेक्सेन एक, ध्यान से सुनिएगा, जब साइक्लोहेक्सेन जो है एक सब्स्टिट्यूएंट के रूप में होगा तो साइक्लोहेक्साइल लिखा जाएगा। साइक्लोहेक्सेन से लास्ट में से हटाइए, क्या लिख दीजिए? वाई एल, तो लिखा जाता है साइक्लोहेक्साइल। तो कार्बन नंबर टू पर क्या प्रेजेंट है? साइक्लोहेक्साइल।
Cyclohexyl, cyclohexyl ethanoic acid. I hope आपको आनंद आया होगा, आप तो दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ये क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन क्या कहता है आपसे, क्वेश्चन अच्छा क्या कह रहा है, three ethyl two hydroxy four methyl hex this vis. अच्छा अरे भैया हेक्स कह रहा मतलब हमें, हमें क्या करना है, हमें भैया सिंपल बात है, छह कार्बन की एक चेन बनानी है। पहले मेन पकड़िए भैया हेक्स, हेक्स मतलब छह कार्बन, एक दो तीन चार पांच छह, बना लिया छह कार्बन। इसके बाद देखिए क्या करना है, हेक्सेन के बाद क्या है, तीन पर, तीन पर क्या है यहां पर प्रेजेंट, डबल बॉन्ड, तीन पर डबल बॉन्ड। मान लीजिए मैं इधर से Numbering करूं तो वन टू थ्री, थ्री पर डबल बॉन्ड, अच्छा पांच पर ट्रिपल बॉन्ड, मतलब ये यहां पे पांच पर ट्रिपल बॉन्ड ऐसे होगा। गिन के देख लीजिए, one two three four five six, यहां तक में कोई दुख तकलीफ समस्या तो होनी ही नहीं चाहिए। हमने पीछे की बात निपटा दी क्या? हाँ, लेकिन लिखा है वाई ओइक एसिड। देखो अब लास्ट में जो ओइक एसिड है उसके लिए नंबर वन लिखना जरूरी तो होता नहीं, इसका मतलब कार्बन नंबर वन पर ओइक एसिड होगा, इसका मतलब कार्बन नंबर वन पर ओइक एसिड होगा। आपको पता ही है कि एसिड में जो सी डबल बॉन्ड ओ है उसको हमेशा कार्बन नंबर वन ही दिया जाता है। तो ये देख लीजिए, ये बात मिल गई पीछे की। अब देखिए फोर पर मिथाइल, फोर पर मिथाइल है तो इसका मतलब एक यहां पर क्या प्रेजेंट है, सी एच थ्री प्रेजेंट है। अच्छा टू पर हाइड्रोक्सी, इसका मतलब यहां ओ एच प्रेजेंट है। टू पर हाइड्रोक्सी, थ्री पर इथाइल, थ्री पर इथाइल का मतलब यहां ऐसे प्रेजेंट है। बस इसी को इसमें चेक कर लीजिएगा कौन सा सही है, ठीक है। आइए अगला देख लेते हैं। एल्डिहाइड की अगर मैं बात करूं तो एल्डिहाइड ग्रुप के लास्ट में सी डबल बॉन्ड ओ और किनारे की तरफ एच आता है। ध्यान दीजिएगा क्या बोला मैंने, इधर एच आता है। कीटोन की तरह यहां पर कार्बन नहीं बल्कि हाइड्रोजन रहेगा, तभी वो क्या कहलाएगा, एल्डिहाइड। देखिए एल्डिहाइड की शुरुआत कैसे है, ए एल से है, तो यहां सफिक्स भी ए एल हो जाता है, यहां का प्रीफिक्स भी ऑक्सो होता है। बस अंतर कीटोन और इसमें यह है कि जब ऑक्सो लास्ट कार्बन पर होता है तो वो क्या होता है, एल्डिहाइड, और बीच वाले कार्बन पर है तो वो कीटोन होता है। इतना सा अंतर है, ठीक है जी, ओके। यहां पर गिनिए, यहां पर कार्बन नंबर वन है, टू है। दो कार्बन के लिए आज तक हमने जब इथेन लिखा तो आज हम क्यों बगावत करेंगे, हम लिखेंगे इथेन वन पर क्या प्रेजेंट है भैया, एल्डिहाइड, तो इथेन वन अल लिख सकते हैं। अदरवाइज यहां पे क्योंकि दो ही कार्बन है तो डायरेक्ट इथेन अल, इथेनल लिखना है, इथेनल, इथेनॉल नहीं। ऑल का मतलब एल्कोहल और अल का मतलब एल्डिहाइड। अच्छा ये तो बड़ा आसान है गुरुदेव। अच्छा एल्डिहाइड में ये जो कार्बन है वहां नंबर वन टू थ्री फोर फाइव। एक बात तय हो जाती है ना कि वन कहां से शुरू होगा, फिर दिक्कत नहीं है। अब पांच कार्बन के लिए आज तक जब हमने पेंटेन लिखा है तो आज हम क्यों बगावत करेंगे, आज भी हम पेंटेन लिखेंगे। पेंटेन लिखने के बाद पता चला तीन पर हमें क्या लिखना है। पेंटेन के बाद सुनिए सुनिए, वन पर क्या प्रेजेंट होगा, एल्डिहाइड, तो उसके लिए अल, तो यहां पर लिख दीजिए अल। वैसे मैं सच बताऊं इसकी गिनती लिखने की जरूरत खास पड़ती नहीं, क्योंकि हमेशा जो आपका एल्डिहाइड होगा वो किनारे की तरफ ही होगा। तो यहां पर पेंटेनल लिख दिया। पेंटेनल से क्या पता चला, इनके बारे में पता चला, लेकिन अभी आपको सी एच थ्री के बारे में बताना और ब्रोमीन के बारे में बताना है। तो फोर ब्रोमो थ्री मिथाइल क्या लिखेंगे, फोर ब्रोमो, फोर ब्रोमो, फिर लिखेंगे three methyl, four bromo three methyl pentanal, ठीक है, लिख लेना ठीक से, फोर ब्रोमो थ्री मिथाइल पेंटेनल। यहां तो आसान है, इनका नाम भी मैं नहीं बताने वाला हूं आपको, वन टू थ्री। अब क्या है ना, अब आपको आगे बहुत एक जैसी चीजें मिलेंगे, है ना, तो आप लिख लीजिएगा इसका। हाँ, ये मैं आपको बता देता हूं। देखिए यहां पे बात आती है कि एल्डिहाइड और कीटोन में नंबरिंग में कहां से शुरुआत करें, यहां से करें या उधर से करके नंबर ले आए। तो चलो अगर यहां पे तो दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कभी कभी ऐसा आए कि प्रेफरेंस ऑर्डर देखना हो तो एल्डिहाइड का प्रेफरेंस ऑर्डर अच्छा होता है, तो हमेशा एल्डिहाइड की तरफ से नंबरिंग करना प्रेफर करिए। तो वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पर फोर, यहाँ पर फाइव आएगा। कोई शक संदेह और समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। अब देखिए लिख के बताता हूं क्या है। अगर पांच कार्बन है तो हम क्या लिखेंगे भैया, बोलो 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 बोलिए, क्या लिखेंगे हम, हम पेंटेन लिखेंगे। देखो भाई हम पेंटेन लिखेंगे, पांच कार्बन के लिए पेंटेन, वन पर एल्डिहाइड है तो पेंटेनल लिखेंगे, लास्ट में ए एल लिखा है मैंने। अच्छा, लेकिन कार्बन नंबर थ्री पर क्या लगा, डबल बॉन्ड ओ, मतलब कीटोन, और कीटोन के लिए हम क्या लगाते हैं, प्रीफिक्स ऑक्सो, तो हम लिखेंगे थ्री ऑक्सो। हम क्या लिखेंगे, थ्री ऑक्सो। मैंने क्या बताया था, ये ऑक्सो किसका है कैसे पता चलता है, अगर बीच का कार्बन, जैसे यहां पर कितने पांच कार्बन है टोटल, अगर पांच कार्बन है तो कोई बीच का नंबर लिखा है साथ में ऑक्सो, मतलब कीटोन का वो क्या लिखा गया है, प्रीफिक्स लिखा गया है। अगर किनारे की तरफ कोई है और उसके लिए ऑक्सो लिखा गया तो वो एल्डिहाइड के लिए लिखा गया। तो यहां बनेगा तीन पर ऑक्सो है, पांच कार्बन है और एल्डिहाइड है, थ्री ऑक्सो पेंटेनल बन जाएगा। प्रेफरेंस ऑर्डर कहेंगे तो इसका प्रेफरेंस ऑर्डर है, तो जिसका प्रेफरेंस ऑर्डर अच्छा होता है वो हमें सफिक्स के लिए लास्ट में अल देता है, और जो जिसका प्रेफरेंस, ये देखिए इसका प्रीफिक्स जो, सॉरी प्रीफिक्स नहीं बोलते, इसका प्रायोरिटी ऑर्डर कमजोर है। प्रायोरिटी में ये ऊपर है, ये बाद में आता है, जो बाद में आता है वो जूनियर फंक्शनल ग्रुप की तरह बिहेव करता है। अगर ये जूनियर फंक्शनल ग्रुप की तरह बिहेव करता है तो इनके लिए हम हमेशा प्रीफिक्स लिखेंगे, इनका हम प्रीफिक्स लिखेंगे और इनसे हम सफिक्स लिखेंगे। यही बात बस बतानी थी, है ना। आइए अगले में देख लेते हैं, ये क्वेश्चन कर ले जाएंगे, सब करवाएंगे हम ही। अच्छा जी, एल्डिहाइड में ये कार्बन नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है। अब आपको क्या समझ में आ रहा है बताइए, सही किया है मैंने या गलत किया है? अरे भैया एल्डिहाइड का प्रेफरेंस ऑर्डर अच्छा है। अगर मैं प्रायोरिटी ऑर्डर की बात करूं, प्रायोरिटी ऑर्डर, प्रायोरिटी ऑर्डर में आपको एल्डिहाइड मिलेगा ऊपर और कीटोन मिलेगा बाद में। तो कीटोन मिलेगा बाद में मतलब कीटोन का, कीटोन वाले पार्ट का तो हम प्रीफिक्स लिखेंगे, इस वाले पार्ट से हम क्या लिखेंगे, प्रीफिक्स, इससे हम क्या लिखेंगे, प्रीफिक्स। ये कीटोन था ना जी, देखिए सी डबल बॉन्ड ओ बीच में है, कीटोन है तो इससे प्रीफिक्स, इससे क्या लिखा जाएगा, यही तो मेन फंक्शनल ग्रुप है, और जो मेन फंक्शनल ग्रुप है वही हमारा सफिक्स बनाता है। तो नाम के लास्ट में अल आएगा, नाम के लास्ट में अल आएगा, तो इसके हिसाब से पहला वाला तो गलत है क्योंकि लास्ट के नाम, नाम के लास्ट में यहाँ ओन आ रहा है। ये थी थोड़ी फालतू बात, है ना, समझ में बात आई क्या? अच्छा, अब छह कार्बन के लिए चलो लिख देता हूं, अदरवाइज बहुत टाइम लग जाता छांटने में। देखिएगा हेक्स हो गया छह कार्बन के लिए, वन पर अल है तो हम लिख देंगे, हम लिख देंगे हेक्स के बाद लिख देंगे कि देखो डबल बॉन्ड कहाँ, चौथे नंबर पर, तो हेक्स फोर इन और इसके बाद वन पर अल लिख दीजिए, या वन अल नहीं लिखेंगे तब भी चल जाएगा, ठीक है। लेकिन दो पर मिथाइल है, क्या पर, दो पर मिथाइल है, थ्री पर ऑक्सो है। अब मिथाइल और ऑक्सो में कौन पहले आएगा? सर हम ये सब कर ले जाएंगे, आप इतनी चिंता हमारा मत करिए, यहाँ भर देंगे, हमें समझ में आता है, बुद्धि है हमारे पास, कर लीजिएगा, मैं आपके भरोसे हूँ, कहीं धोखा दे दो मेरे को। अच्छा, कीटो लिखा हो तो डर मत जाइएगा कि सर कीटो लिखा मेरे में तो ऑक्सो नहीं लिखा, मेरा तो सर दर्द होता है। कई बार कीटो भी यूज किया जाता है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। छांट लीजिएगा, लेकिन देख लीजिएगा, छांट लीजिएगा, छांट लीजिएगा, ठीक है। आइए देखते हैं Special Suffix क्या है। हाँ ये सीखते हैं, ये जरूरी है, इस पर बेस्ड बहुत सारी बातें हम पूरी organic chemistry में करेंगे, पूरे organic chemistry में। ध्यान दीजिए, जब कभी एक रिंग से सटे हुए कार्बन पर C double O H group present हो तो हम क्या कहते हैं, इसके लिए हम एक अलग सा ही Special Suffix यूज करते हैं, और इस समय हम सी डबल ओ एच के लिए यूज करते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। पीछे दिख बताया था आपको मैंने, क्या बोलते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड। ये कब कहते हैं? जब रिंग पर डायरेक्ट लगा हो। जब रिंग पर डायरेक्ट लगा हो तो इन, इनको कहा जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड। तो पता है इसका नाम क्या बनता है? ये हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड। देखो कितना आसान है, ये लिखना बेहद आसान है। ये देखना क्या बोला मैंने, इतने पार्ट को, इतने पार्ट को तो बोल दिया हमने कार्बोक्सिलिक एसिड बिना कुछ ज्यादा सोचे। क्यों? क्योंकि वो रिंग से डायरेक्ट कनेक्टेड है, इस रिंग से कनेक्टेड है, पहला कार्बन ही सी डबल ओ एच था। इतने को क्या बोलते थे आज तक? आज तक हम इसको साइक्लोहेक्सेन बोलते थे, आज भी यही बोलेंगे, बस साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सिलिक एसिड इसका पूरा नाम होगा। अरे दो ही पार्ट है, एक पार्ट ये है और एक पार्ट ये पार्ट कहलाता है साइक्लोहेक्सेन, ये पार्ट हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड, मिला दो। ये तो बड़ा आसान था सर जी, ऐसा ही होता है। सेम कहानी यहां पर बतानी, अगर कहीं पर जैसे यहां पर एसिड लिखा है तो कार्बोक्सिलिक एसिड, अगर कहीं पर सी डबल बॉन्ड ओ और एच मतलब एल्डिहाइड, अगर एल्डिहाइड किसी रिंग से डायरेक्ट लगा हो तो उस समय हम लिखते हैं carb, C A R B, carb लिख दिया, इसके बाद लिखना aldehyde, A L D hyde, carbaldehyde. तो इसका Special Suffix याद करा रहा हूं मैं आपको कि कार्बल्डिहाइड बनता है। तो इसका मतलब हुआ इतने को तो हम क्या कहेंगे, कार्बल्डिहाइड, और इतने को क्या कहते हैं हम, साइक्लोहेक्सेन। तो मैं लिख रहा हूं नाम, इसका तो नाम बनने वाला है साइक्लोहेक्सेन, इतने को क्या कहते हैं भैया, carboxylic acid, cyclohexane carboxylic acid. ये पार्ट है कार्बोक्सिलिक एसिड और ये पार्ट है साइक्लोहेक्सेन। तो मिला करके बोल दीजिए मेरे साथ, क्या बोलेंगे? अरे सर साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सिलिक एसिड बोलेंगे। निस्संदेह बात सच निकल के आई है। यहां देखिए, इसको कहते हैं बेंजीन, इसको कहते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। तो क्या मैं अब डायरेक्ट नहीं लिख सकता बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड? हमेशा ऐसे टाइम पे ऐसा ही लिखना है, ध्यान रखना। अगर किसी रिंग से डायरेक्ट कनेक्टेड है तो उसको कार्बोक्सिलिक एसिड ही बोला जाता है। ये कार्बोक्सिलिक एसिड है और ये हमारा प्यारा बेंजीन है। तो नाम बता दीजिए मिलाकर के, बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड। इसका नाम बताइए, चलिए बताइए बताइए, नोट डाउन कर लीजिए, benzene carb aldehyde, L D benzene carbaldehyde. इसका नाम क्या हो जाएगा, बेंजीन कार्बल्डिहाइड। ये देखिए, ये दो लोग लगे हुए हैं, तो एक में तो बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड बोल दिया, यहां क्या बोलेंगे, ये तो बेंजीन है, इसमें कोई शक नहीं है, तो वो तो हम बेंजीन लिखेंगे।
बेंजीन में डायरेक्ट बेंजीन लिखते हैं। अब देखिए ये वाला कार्बन अगर मैं कार्बन नंबर वन कहूं, यहां टू कहूं, थ्री फोर फाइव सिक्स, तो इससे कोई मतलब नहीं, बस हमें ये बताना है कि ये जो दो कार्बोक्सिलिक एसिड है ये वन टू पोजीशन पर है। बेंजीन की पोजीशंस होती हैं ये इस तरीके से वन टू, तो लिखते हैं बेंजीन के carbon number one carbon number two पर क्या प्रेजेंट है, दो कार्बोक्सिलिक एसिड प्रेजेंट है, क्योंकि बेंजीन से डायरेक्टली जुड़ा है तो यहां पर कार्बोक्सिलिक लिखेंगे। क्या लिखेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड। यहां पर होगा benzene one two di carboxylic acid, दो कार्बोक्सिलिक एसिड यहां पर नजर आ रहा है। क्या आपको यहां तक की बात समझ में आई? कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये बेंजीन और इनकी Numbering करके हमें यह बताना है कि ये जो दो सी डबल एच ग्रुप तुम देख रहे हो, मतलब जो दो डाई कार्बोक्सिलिक एसिड देख रहे हो वो कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू पर प्रेजेंट है। तो इस तरीके से यहां बनेगा benzene one two di carboxylic acid. इसी तरीके से अगला देखें, इनको भी क्या कहेंगे, बेंजीन वन टू डाई कार्बेल्डिहाइड। क्या कहेंगे, बेंजीन वन टू डाई कार्बेल्डिहाइड। लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, बेंजीन वन टू डाई कार्बेल्डिहाइड। अगली बात है एसिड एनहाइड्राइड पर। यह बेहद आसान होता है, लेकिन कई बार बच्चे पता नहीं क्यों इसको कंफ्यूज करके इतना कठिन बनाते हैं कि जिससे उनको पेपर में एक्चुअली दिक्कत आती, गलती करके आते हैं। देखिएगा क्या होता है, एनहाइड्राइड कैसे लिखा जाता है। एनहाइड्राइड लिखा जाता है सी ओ ओ सी ओ, इस ग्रुप को एनहाइड्राइड ग्रुप कहते हैं। ठीक है, समझना इसको लिखते कैसे हैं। एनहाइड्राइड एक्चुअली बनता है दो एसिड के मिलाने से। कैसे बनता है देखिएगा, ये जैसे मैंने लिखा है बेंजीन पर सी डबल ओ एच, तो इसका नाम बताइए क्या है। मैंने इसका आपको नाम बताया था बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड, बताया था क्या? मैंने इसका नाम बताया बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड। ये भी बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये भी बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड है, और जब दो बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड आपस में रिएक्शन करते हैं, तो मैं रिएक्शन नहीं सीखनी, बट थोड़ा जानना क्या है कि यहां से एक हाइड्रोजन और यहां से एक OH, मतलब कि एक वाटर मॉलिक्यूल, एक H और OH क्या होता है, एक वाटर मॉलिक्यूल। जब एक वाटर मॉलिक्यूल निकलता है तो देखिए कैसा बनता है। इसको बनाइए पहले बेंजीन, बेंजीन, इसके बाद क्या है भैया देखिए सी डबल बॉन्ड ओ, अगर H हट गया तो यहां पर एक और क्या हो गया, ऑक्सीजन। देखिए ये हाइड्रोजन मैंने हटा दिया और ये OH भी हटा दिया, तो ये डायरेक्टली किससे कनेक्ट होगा, ये देखिए ये डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, और इधर भी क्या होगा, एक बेंजीन होगा।
इधर भी क्या होगा, एक बेंजीन होगा। देख लीजिए एक बार सकल सूरत देखिए, हमने क्या किया, H और OH ढक दिया, बाकी पार्ट एक साथ जोड़ दिए। तो ये देखिए बीच में क्या बना, C double bond O, O C O, इसका मतलब एनहाइड्राइड बना। अब प्रश्न ये आता है इसका नाम कैसे लिखेंगे, तो कभी भी आपको एसिड एनहाइड्राइड पूछा जाए तो आपको ये पता होना चाहिए वो बना कैसे था। तो आपको पता होगा कि ये बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड से बना था। इतनी बात समझ में आ गई। अब समझिए, बहुत आसान, बहुत आसान कर देता हूं एक लाइन में, एक लाइन में बड़ा आसान। ये जो बीच वाला ऑक्सीजन है दोनों सीओ के बीच में, यहां पर क्या किया करिए, नाम में हर बार ऐसे लाइन बना के देखिए। अगर इधर का पार्ट इधर का पार्ट सेम है, अगर इधर का पार्ट और इधर का पार्ट सेम है, इसका मतलब इसको बनाने के लिए एक जैसे दो मॉलिक्यूल लगे होंगे, एक जैसे दो मॉलिक्यूल लगे होंगे। तो उनका नामकरण करते वक्त एसिड वाला नाम यहां लिख दीजिए। एसिड का नाम क्या है, benzene, benzene carboxylic, benzene carboxylic, benzene carboxylic. यहां तो हम एसिड कहते हैं, लेकिन बस यहां एक नई चीज एनहाइड्राइड जुड़ जाएगी, दैट्स इट। तो इतने पूरे का नाम हो गया बेंजीन कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड। कितना आसान है। इसका मतलब एनहाइड्राइड को निकालने के लिए आपको एसिड पता होना चाहिए, जिसको एसिड आता है उसको एनहाइड्राइड आता है, क्योंकि नाम के लास्ट में सिर्फ ये लिखना है एनहाइड्राइड, दैट्स इट। अगला देखिए, अगला और ज्यादा क्लियर कर देगा मामला आपका। देखिए क्या है, यहां लिखा C H three C double O H. इतने को अभी हमने कुछ सीखा था, इतने को कहते हैं इथेन, इथेनोइक एसिड। इसको भी कहते हैं इथेनोइक एसिड और इसको भी कहते हैं इथेनोइक एसिड। अब जब दोनों आपस में गठबंधन करेंगे तो यहां से वाटर मॉलिक्यूल के निकालने के बाद जो सकल सूरत बनेगी उसका नाम आपसे पूछा जाएगा। पेपर में ये थोड़ी आएगा, पेपर में इधर वाला आएगा, लेकिन आपको सोचना कैसे है वो सिखा रहा हूं कि सी डबल बॉन्ड ओ, बीच में oxygen, C double bond O, C H three. आपको पेपर में ये दिया जाएगा और इसका नाम पूछा जाएगा, तो क्या करिए, जो बीच में ऑक्सीजन है वहां पर ऐसे लाइन बनाइए और देख लीजिए कि क्या इधर वाला पार्ट, इधर वाला पार्ट इधर वाले के सेम है। अगर इधर वाला पार्ट इधर वाले के सेम है, उस समय ये जो पार्ट है वो किस एसिड का पार्ट रहा होगा, सी एच थ्री सी ओ, यहां लिख दीजिए ओ एच और इधर लिख दीजिए एच। देखिए अगर पेपर में डायरेक्ट ये, ये आता है तो क्या करिए, जहां ऑक्सीजन है उसके साइड ऐसे लिखते हैं, देखो ऑक्सीजन के साइड हाइड्रोजन, दूसरे साइड OH, ठीक। तो यहां से पढ़िए C H three C O O H, C H three C O O H और ये ओ और एच सी एच थ्री, इतना पूरा मिलके क्या हो गया, ये भी C H three C double O H. तो इतने को क्या कहते थे, इथेनोइक एसिड। तो यहां लिख दीजिए, सेम चीज लिख दीजिए, ethanoic, N O I C, ethanoic. बस जहां एसिड लिखते थे वहां एनहाइड्राइड लिख दीजिए, एनहाइड्राइड, दैट्स इट। बहुत आसान है भैया, बहुत ही आसान है।
अब देखो ध्यान सुनना, जब दोनों तरफ दोनों तरफ सेम होता है तो बस एक एसिड का नाम यहां लिखना है और एसिड हटा के एनहाइड्राइड चिपकाना है, दैट्स इट, कहानी खत्म। लेकिन अगर, लेकिन अगर ऐसा हुआ कि एक अलग मॉलिक्यूल है, ये देखो दूसरा अलग मॉलिक्यूल है, तो दो अलग एसिड के बीच में से अगर वाटर हटा करके हम एनहाइड्राइड बनाएं और पेपर में हम आपसे वो पूछ लें तो आप कैसे जवाब देंगे, अब वो सुन लीजिए। C double bond O, O C double bond O, डरने की कोई बात नहीं होगी यहाँ पर, बहुत आसान सी बात है, है ना। यहाँ पे क्या है देखिएगा, ये जो बीच में ऑक्सीजन है वहां से हमने जब डॉट लाइन डाल के देखा तो हमें पता चला कि नहीं भैया ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट से अलग है। अगर अलग है तो अब की बार दोनों एसिड के नाम लिखने पड़ेंगे। अच्छा, इनके एसिड का नाम है बेंज, यहां पे देख लीजिए बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड, तो यहां पर आप लिख सकते हैं बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड। कई बार इसी को बेंजोइक एसिड भी बोला जाता है। क्या? बेंजोइक एसिड। ध्यान रखना बेंजोइक एसिड और बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड एक ही बात है, लेकिन IUPAC में ज्यादा सही नाम बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये एज ए कॉमन नाम ज्यादा यूज होता है। ठीक है, तो आप चाहें तो ऐसा लिख दीजिए कि भैया इसका नाम तो बेंजोइक है, तो यहां लिख दीजिए बेंजोइक, बेंजोइक है ना, बेंजोइक एसिड। वैसे आपको लिखना चाहिए बेंजोइक एसिड, लेकिन क्योंकि आप एनहाइड्राइड का नाम लिख रहे हैं इसलिए एसिड नहीं लिख सकते। इसका क्या नाम है, C H three C double O H का नाम क्या था भैया, यहां देखो इथेनोइक, तो लिखेंगे benzoic ethanoic, benzoic ethanoic anhydride. शायद आपको समझ में आ गया मैं क्या कहना चाह रहा हूं, है ना भैया। यहां पे देखा हमने कि बीच में से डिवाइड किया, ये दूसरा एसिड है, ये दूसरा, तो पता करो ये कौन सा एसिड है, पता चला वो बेंजोइक एसिड है। हमने पता किया ये कौन सा एसिड का पार्ट है, तो हमें पता चला ये तो इथेनोइक एसिड है, तो लिखो बेंजोइक इथेनोइक एनहाइड्राइड। क्लियर मामला, बहुत ही आसान। लेकिन ना ये करने में हालत खराब होती, डायरेक्ट कोई इसका नाम पूछ दे पसीने छूट जाते हैं, मैं कह रहा हूं पसीने छूट जाते हैं। तो क्या करिए, जो ये ऑक्सीजन है, जब कभी भी आपको एनहाइड्राइड दिया जाए तो जो ये ऑक्सीजन है उसके बीच में ऐसे ऐसे तोड़, कोई सा देखना ध्यान से क्या करना है, जैसे लिखा सीओ ओ, तो क्या करिए कोई एक बॉन्ड तोड़ दीजिए, इनके बीच में जो ये बॉन्ड बना तोड़ दीजिए, जिधर ऑक्सीजन है उधर हाइड्रोजन लगाइए, जिधर ऑक्सीजन उधर हाइड्रोजन, और कार्बन की तरफ OH लिख दीजिए। बस लिख दीजिए, जैसा कह रहा हूं वैसा लिख दीजिए, कुछ काम होगा उससे, कुछ सीखेंगे हम। एक मिनट भैया, बहुत ज्यादा हो जाएगा जी, ठीक है।
क्या करिए, जो बताया गया वो करिए। क्या करिए, सी डबल बॉन्ड ओ, देखिए इधर ओ एच लिखा तो हमने लिख दिया ओ एच, यहां कनेक्ट कर दिया, ठीक। यहां की बात करें तो सी डबल बॉन्ड ओ, ये जो ऑक्सीजन है उसको हाइड्रोजन से लिख दीजिए। देखो ऑक्सीजन तो है ही है, हाइड्रोजन तो मतलब यहां भी ओ एच, ओ एच। पहले आप इसका नाम लिख लिए तब आप इसका नाम लिख पाएंगे। हमेशा ऐसा सोचना है जब भी एनहाइड्राइड आए तो एनहाइड्राइड में CO और O के बीच का एक बॉन्ड तोड़िए, एक तरफ H और एक तरफ OH लिखिए, और लिखने के बाद जो एसिड बने पहले उसका नाम लिख लीजिए, बिना ज्यादा सोचे लिख लीजिए। इसका नाम मैंने आपको पीछे बताया था benzene, benzene one two, benzene one two dicarboxylic acid, benzene one two dicarboxylic acid. अगर इसका नाम benzene one two dicarboxylic acid है तो कौन इसका नाम नहीं बता पाएगा? अरे सब बता देंगे सर। हम लिख देंगे तुरंत बेंजीन और यहां पर लिखेंगे वन टू, फिर लिखेंगे डाई कार्बोक्सिलिक, जहां एसिड है उसकी जगह पर यहां एनहाइड्राइड लिख देंगे। That's it. कितना आसान हो गया भाई। मैं आपको सच बताऊं, बहुत प्रैक्टिस के बाद भी ये बातें समझ ही नहीं आती बच्चे को, बहुत प्रैक्टिस के बाद भी। तो हमें क्या करना है, सिंपली आपको दिया जाए एनहाइड्राइड, उसको बीच में से CO और O का एक बॉन्ड तोड़ दीजिए, जिधर कार्बन उधर OH, जिधर ऑक्सीजन उधर हाइड्रोजन, दैट्स इट करके एसिड बनाइए, उनका नाम लिखिए, उसमें से एसिड हटाइए, एनहाइड्राइड चिपकाइए, काम खत्म। यहां पे आप कर ले जाएंगे, भरोसा रखूं। इसके एसिड का क्या नाम होगा सर? ये वाला आप कह रहे थे बॉन्ड तोड़ना है, यहां हाइड्रोजन यहां OH, तो इनके एसिड का नाम बनाइए। देखिए ये है साइक्लोहेक्सेन। साइक्लोहेक्सेन पर क्या है भैया, देखो cyclohexane one two dicarboxylic acid, इसका नाम होगा साइक्लोहेक्सेन। लिखना चाहें लिख लीजिए, साइक्लोहेक्सेन लिखिए, साइक्लोहेक्सेन कार्बन नंबर वन, और ये रहा मान लीजिए कार्बन नंबर टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो यहां पर लिखिए cyclohexane one two dicarboxylic acid, तो इसका नाम क्या होगा, साइक्लोहेक्सेन वन टू डाई कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड, क्योंकि ये एनहाइड्राइड और वो एसिड है। यहां देखिए, यहां तो आसान है, यहां तो कोई दिक्कत ही नहीं है। देखना भैया, ये देखो इधर वाला पार्ट इधर वाले के सेम है, तो तुरंत दिमाग में आ गया कि अगर ये ये तो बेंजोइक एसिड का पार्ट है तो इसको लिखिए बेंजोइक एनहाइड्राइड। इसका नाम क्या है, बेंजोइक एनहाइड्राइड। नोट डाउन कर लीजिए, इसका नाम है बेंजोइक एनहाइड्राइड। और इसी तरीके से इसका नाम लिख दीजिए साइक्लो ये तो देखो साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सिलिक एसिड है ना, साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सिलिक एसिड, तो यहां पर लिख दीजिए साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड। इसका नाम है साइक्लोहेक्सेन, नोट डाउन करिए, cyclohexane carboxylic anhydride, cyclohexane carboxylic anhydride. इसका नाम है बेंजोइक एनहाइड्राइड, बेंजोइक एनहाइड्राइड या benzene carboxylic anhydride, benzene carboxylic anhydride या बेंजोइक एनहाइड्राइड एक ही बात है। लिख के सबको समझा दिया है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब बात करते हैं ईस्टर की। ईस्टर कैसा दिखता है? ईस्टर ऐसा दिखता है, C double bond O, O और यहां पर एक आर ग्रुप होगा, और जो ये आर है ये कभी हाइड्रोजन मत करना, क्योंकि अगर हाइड्रोजन कर दोगे तो ये सी डबल ओ एच हो जाएगा, तब तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड हो जाएगा। ठीक है, यहां की अगर मैं बात करूं तो यहां पर हम लिखते हैं ओ एट, क्या लिखते हैं? ओ एट। ठीक है जी, यहां पे क्या लिखते हैं? सफिक्स ओ एट। चलिए देखते हैं कैसे लिखते हैं, इनका नाम कैसे लिखते हैं। देखना, जो चीज ऑक्सीजन से जुड़ी है, जो चीज ऑक्सीजन से जुड़ी है उसको डायरेक्ट नाम पढ़ना है। जैसे यहां पर हम इसको कहेंगे मिथाइल, इसको कहेंगे मिथाइल, और इसके बाद इन पूरे पार्ट को मिला के कहते हैं कि भैया जी देखना एक कार्बन है तो यह एक कार्बन के लिए शब्द यूज होता है मिथेनोएट। तो ये एट कहां लगाना है? ये एट लगाना है जिस तरफ सी डबल बॉन्ड ओ और ऑक्सीजन हो, इतने पार्ट में ओ एट आएगा। तो इसका पूरा नाम बनता है मिथाइल मीथेन नोएट, मिथाइल मिथेनोएट। ठीक है, तो इसका नाम बनेगा मिथाइल मिथेनोएट। सिंपल है बहुत ही। ऑक्सीजन से जो जुड़ा है उसका नाम एल्काइल, और इतने को कहते हैं एल्केनोएट। तो इसका नाम कैसा बनता है यहाँ पे मैं लिख देता हूं। जनरली इसको बोलते हैं alkyl alkanoate, alkyl alkanoate. Alkyl किसको बोलते हैं? जो ऑक्सीजन से इधर जुड़ा है। जैसे यहां पे देखिए ऑक्सीजन से कौन जुड़ा है? ये। तो इतने पार्ट को हम क्या बोलेंगे? इथाइल। इतने के लिए हम क्या लिख देंगे? इथाइल। देखिएगा ध्यान से, इतने के लिए हम लिख देंगे इथाइल, और इस वाले पार्ट के लिए देखिए ना, इस वाले पार्ट में ओ एट लगेगा। तो कितने कार्बन है? दो कार्बन। तो कार्बन नंबर वन यहां दीजिए, टू यहां, ऐसे तो करते हैं, वन टू, दो कार्बन है तो हम लिखेंगे इथेनोएट, इथाइल इथेनोएट। इतने को कहते हैं इथेनोएट, इतने को कहते हैं ऑक्सीजन से जो जुड़ा है इथाइल, तो इथाइल इथेनोएट। अच्छा अगला देख लेते हैं, आप शायद कर ही ले जाएंगे आप। इतने को क्या कहेंगे भैया? इथाइल। तो इसका नाम बनेगा इथाइल और यहां हो जाएगा ये प्रोपेनोएट। तो इथाइल प्रोपेनोएट इसका नाम होगा, इथाइल ये प्रोपेनोट वो, है ना, तो इथाइल प्रोपेनोएट हो जाएगा। आइए अगली बात कर लेते हैं जी।
कर लें, कर लें सर, कर लीजिए, कोई बात नहीं है। यहां देख लीजिए भैया, यहां पे क्या होगा, यहां पे ध्यान देंगे तो आपको समझ में आएगा कि देख मेरे भाई, ये तो वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। ये बात ठीक है क्या? चार कार्बन इस तरीके से गिन दिया। अब जो ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ होता है इतने को तो हम मिथाइल लिखेंगे, इसको तो हम मिथाइल लिखेंगे, और ये, ये नाम में आप लिख लीजिए मिथाइल। और देखिए थ्री पर एक मिथाइल प्रेजेंट है, दो पर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो इसका नाम कृपया आप खुद एक बार बुद्धि लगाएं। लगा लेंगे क्या बोलो? अरे लगा लेंगे क्या बोलो भाई? किसी को समझ में ना आए तो जरूर बता देना भैया, वैसे आप निकाल ले जाएंगे। चार कार्बन है, मुझे दिख गया है कहीं पे ब्यूटेनोएट होगा, कहीं पर ब्यूटो ब्यूटेनोएट होगा। अच्छा एक चीज गड़बड़ी हो गई है, तीन पर शायद क्लोरीन है, हम्म ये क्लोरीन है, एक गड़बड़ी है, दिख गया वो तो अच्छी बात है। नहीं का हो गया जी तुमको, का हो गया? हाँ ये बल्कि इसको भी हटा ही देते हैं, ये पूरा ही हटा देते हैं। यहाँ पे शायद उसमें जो रियल है उसमें इस कार्बन पर क्लोरीन प्रेजेंट है। भैया आ जाओ यार, काहे नाराज हो गए, नाराज ही हो गए थे। हाँ तो यहाँ पर आप क्लोरीन लगा दीजिए। एक्चुअली अब, अब आपको सही नाम मिलेगा, नहीं तो सब खराब ही हो जाता जी। कर ले जाएंगे, अरे कर देंगे सर, कैसी बातें कर रहे हैं, कर देंगे, इसमें क्या बड़ी बात हो गई। तो ये हो जाएगा आपका, ठीक है जी। इसके लिए मिथाइल सबसे आगे लिख दो, इसके बाद बाकी सब चीजें लिख लेना, ठीक। आइए अगला देखते हैं। एमाइड्स में अब तो कुछ है ही नहीं भैया, खत्म है अगले दो तीन चार मिनट पाँच मिनट में। ये है एमाइड, ठीक है। तो इसके लिए हम शब्द क्या यूज करेंगे जी, एमाइड, एमाइड, या हम कहते हैं कार्बेमोइल। इसका होता है प्रीफिक्स कार्बेमोइल, बहुत ज़्यादा यूज तो नहीं होता है ना। Carb, C A R B, carbamoyl, M O I L, यही है, है ना, कार्बेमोइल, एमाइड और कार्बेमोइल। देखना जैसे यहाँ पर एक कार्बन है तो हम क्या कहेंगे, अरे ये तो सर आसान है, ये तो मीथेन लिखने के बाद एमाइड लिखना है क्या इसमें, मिथेनामाइड है ना। लेकिन यहां देखो, यहां आपको समझ में आएगा बुद्धि लगाने वाली बात। ये देखो, ये कौन है, बेंजीन। ये जो है सी ओ एन एच टू, इसके लिए Special Suffix यूज करना पड़ेगा क्योंकि ये किसी रिंग से डायरेक्टली कनेक्टेड है। तो यहां पर लिखा जाता है कार्बोक्सामाइड, कार्बोक्सामाइड, ठीक है। इसके लिए शब्द यूज होता है कार्बोक्सामाइड। ये कौन है, बेंजीन। तो पूरा नाम क्या हो गया, बेंजीन कार्बोक्सना, कार्बोक्सामाइड।
हैं, ये क्या लिख दिया जी, इसका नाम क्या होगा बोलो मेरे साथ, बेंजीन कार्बोक्सामाइड। ये नाम आपको याद रखना पड़ेगा। एमाइड नाम होता है और क्या नाम होता है, कार्बोक्सामाइड, ठीक है। तो अगर किसी रिंग से डायरेक्टली कनेक्टेड है तो कार्बोक्सामाइड, बेंजीन, बेंजीन कार्बोक्सामाइड, बहुत आसान, ठीक है जी। अरे इसका क्या नाम होगा जी, अरे वन एंड टू होगा जी, तो नाम क्या होगा, इथनामाइड, इथनामाइड, है ना, आसान है। नाइट्राइल की अगर मैं बात करूं, सेम कहानी, नाइट्राइल में सी ट्रिपल बॉन्ड एन, है ना, तो ये हो जाएगा। इसको मुझे लगता है कि कोई खास करवाने की जरूरत नहीं है, मैं खाली गिनती गिन दे रहा हूँ, वन टू। ये एक्चुअली सफिक्स प्रीफिक्स आपको, आपको जो शुरुआत में बारह को टेबल बना के बताई थी वहां से कृपया कर लीजिएगा, है ना। इंपॉर्टेंट ये है, बस वो बता देता हूँ। देखो ये चीज, ये चीज अगर रिंग से लगी हुई है तो इसके लिए कार्बोनाइट्राइल बोलते हैं, या है ना, कार्बोनाइट्राइल, इसको क्या कहते हैं, कार्बोनाइट्राइल कहते हैं। तो ये हो गया कार्बोनाइट्राइल, ये है बेंजीन, तो इनका नाम क्या होगा, बेंजीन कार्बोनाइट्राइल, दैट्स इट. आपको एक्चुअली ये जरूर आना चाहिए, ये जरूर आना चाहिए। अब इतना तो ये सीख गए हैं कि आप तुरंत खुद कर देंगे, ठीक है। एसिड हैलाइड ये भी आप कर लेंगे, कुछ है नहीं इसमें, इसमें भी कराने का कोई खास मकसद यहाँ पे पूरा नहीं होगा, एकदम सेम है। हाँ, ईथर नया है, ईथर नया है। ईथर में कैसा होगा, आर डैश ओ आर ऐसा दिखेगा हमें। अगर मैं मान लूं कि ये वाला आर डैश ऐसा है जहां पे number of carbon, number of carbon ज्यादा है, नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है, और तो निश्चित रूप से यहां नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है, यहां क्या होगा, नंबर ऑफ कार्बन कम होगा, ये वाले में नंबर ऑफ कार्बन कम होगा। तो इतने पूरे पार्ट को ऑक्सीजन के साथ, इतने पूरे पार्ट को हम मिला के एल्कॉक्सी कहते हैं। क्या कहते हैं, एल्कॉक्सी, एल्कॉक्सी कहते हैं। और जहां पे नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है वहीं से मेन चेन बनाना है, वहीं से क्या करना है, मेन चेन बनाना, और मेन चेन बना करके उनका वर्ड रूट वगैरह लिखना है। तो इसके आर डैश से बनता है एल्केन, यहां पे एल्केन लिखना है, तो नाम होगा एल्कॉक्सी एल्केन। आसान है, आसान है, देखना कैसे। अभी तो दोनों तरफ एक एक कार्बन है, तो एक कार्बन को मान लीजिए मेन चेन, तो यहां पर गिनती गिन दीजिए, इतने को क्या कहिएगा, इतने को कहिए मिथॉक्सी। देखिए मैंने क्या बोला, जहां पे कार्बन नंबर कम है उसको ऑक्सीजन के साथ मिला करके नाम बना दीजिए, ये हो जाएगा मिथॉक्सी।
मिथॉक्सी है, ये है मीथेन, तो इसका नाम बनता है मिथॉक्सी मीथेन। मिथॉक्सी मीथेन क्या नाम बनता है? क्या नाम बनता है भैया? मिथॉक्सी मीथेन। मुझे नहीं लगता किसी को ना आए जैसा कोई शब्द है यहाँ पे। अगला देखिए, यहां दो कार्बन की चेन है भैया, तो carbon number one, carbon number two. अब ये ओ सी एस थ्री, ये एक्चुअली ना एक सब्स्टिट्यूएंट की तरह काम करता है। जहां कार्बन नंबर कम है उसको ऑक्सीजन के साथ मिलाइए, उसका नाम लिख दीजिए तो हो जाएगा मिथॉक्सी। इतने को क्या कहेंगे? इथेन। तो नाम बन गया है मिथॉक्सी इथेन। इतना है मिथॉक्सी, ये है इथेन, तो नाम बन जाएगा मिथॉक्सी इथेन। इसमें कुछ कठिन जैसा है क्या बताओ? जहां ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन वहीं से गिन करके मेन चेन बनाइए, जहां कम नंबर ऑफ कार्बन ऑक्सीजन के साथ मिलकर के ओ एक्स वाई ऑक्सी लगा दीजिए। यहां पर बताइए क्या होगा? ये तो सर कुछ भी नहीं है। छह कार्बन की चेन को यहां देखिए तो यहां से नाम आता है साइक्लो, साइक्लोहेक्सेन। ये है साइक्लोहेक्सेन, इतना पार्ट साइक्लोहेक्सेन, और ये पार्ट क्या है? दो कार्बन और ऑक्सीजन मिला करके ये है इथॉक्सी। नाम क्या बनेगा बोलो? Ethoxy cyclohexane, ethoxy cyclohexane. बताओ कितना आसान है जी। जहां कम नंबर ऑफ कार्बन ऑक्सीजन के साथ मिलाओ इथॉक्सी, बाकी पार्ट को गिन दीजिए, दैट्स इट. कहां गया जी? हाँ, अब इसका नाम बता सकते हैं क्या आप? सर अरे बता देंगे। देखिए ऑक्सीजन के इधर तीन कार्बन है, इधर तीन कार्बन है, इधर छह कार्बन है, तो जहां छह कार्बन है वो मेन चेन है, वो मेन चेन है, और जो ये कम कार्बन वाला है उसमें क्या करिए, ऑक्सीजन भी मिला दीजिए, ऑक्सीजन भी मिला दीजिए और उसका नाम बना दीजिए इस तरह का। क्या नाम बनेगा देखिए, इसको क्या कहते हैं? साइक्लोप्रोपेन। साइक्लोप्रोपेन में ऑक्सी मिलाओ क्या हो जाएगा? बोलो बोलो बोलो, साइक्लोप्रोपॉक्सी, साइक्लोप्रोपॉक्सी। साइक्लोप्रोपेन ये ऑक्सीजन मिला करके साइक्लोप्रोपॉक्सी, और मेन चेन की अगर मैं बात करूं तो ये क्या है? साइक्लोहेक्सेन। तो नाम बनता है cyclopropoxy cyclohexane, hexane, cyclopropoxy cyclohexane. Clear है मामला? यहां तक में आई होप किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई होगी अभी तक। मिलते हैं आप सभी को किसी और वीडियो के अंदर, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए। कृपया अपना ख्याल रखें और नोट्स बनाएंगे तो आपको आनंद की अनुभूति और ज्यादा होगी। Bye bye, take care, love you all.